जबकि पूरा गांव उजड़ गया है और उस गांव के उजड़े हुए गांव के प्रधान अहंकार और गुमान में जी रहे हैं। ऐसे अहंकार की वजह से कांग्रेस पार्टी से लोग टूट कर जा रहे हैं। तो आपने जो कहा कि बड़ा अनएक्सपेक्टेड था, ये actually as a matter of fact this is very much expected on every front in the Congress party.
और सबसे अहंकारी कौन है इनमें से? सबसे अहंकारी कौन है? सबसे अहंकारी नेता कौन है या नेतागण कौन है?
<laughs> सब हैं, सब हैं, वैसे ही हैं सबके सब, जो जिनका कोई अपना बेस नहीं है, कोई जनाधार नहीं है, जो एक आर्म चेयर पॉलिटिशियन वाली भूमिका में हैं, जो लोग बेसिकली एक बंद कमरे में सिर्फ एक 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 आइडियोलॉजिकल और वैचारिक बात करते रहते हैं, जिनका चुनाव लड़ने और जीतने का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत बुरा है। लोग पलट के मेरे बारे में भी बोलेंगे कि भाई ये भी दो चुनाव हारे, तो मैं भी पलट के पूछता हूँ कि आप कौन से जीत गए। तो एक एक सभी हारे हुए लोग हैं। और चुनाव हारने का मतलब ये नहीं होता कि आपकी मानसिकता हार जाए, आप हारी हुई मानसिकता से नहीं जीत सकते। लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण बात यह है कि पूरे नेतृत्व की मानसिकता हारी हुई है और पूरा नेतृत्व इस समय बहुत डरा हुआ, घबराया हुआ और उत्साह विहीन है। और जो एक ऊर्जा होनी चाहिए, जोश होनी चाहिए, वो नहीं। क्यों क्यों नहीं है सब? क्योंकि आज देश पूरा बदल गया है, देश की सोच बदल गई है। जो नया जनरेशन जो तैयार हुआ है वह बहुत तेजी से आगे निकलना चाहता है, वो पुराने आग्रहों से मुक्ति चाहता है। जो पुराने विचार हैं, जो पुरानी सोच है, उससे वो एकदम बाहर निकल गया है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज भी हमारी पार्टी का नेतृत्व उन लोगों के पास है जो उन पुराने विचारों, जो कुंद हो चुके हैं विचार, जो पूरी तरह से ठूंठ बन गए हैं विचार, ऐसे विचारों के साथ जुड़ करके कांग्रेस को उभारना चाहते हैं या फिर से पुनर्जीवित करना चाहते हैं। ऐसे में कांग्रेस पार्टी पुनर्जीवित होने के बजाय लगातार धीरे धीरे सिकुड़ती चली जा रही है।
आपने कहा
यह दिख रहा है क्योंकि दो इलेक्शन हम हार चुके हैं
आ, आप आपने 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 कांग्रेस पार्टी के अंदर पांच लॉबीज की बात कही।
जी।
आपने कहा lobby number one Sonia Gandhi, lobby number two Rahul Gandhi, lobby number three Priyanka Vadra, lobby number four Mallikarjun Kharge Congress के प्रेसिडेंट, और lobby number five K C Venugopal. ये kc venugopal किस तरह की लॉबी है? ये कौन है? इतने इंपॉर्टेंट कब से बने कांग्रेस पार्टी में?
तो आपने जब उनका ही नाम लेके पूछा तो एक किस्सा बताऊं, टाइम है आपके पास?
आप बताइए ना। जी जी, समय बहुत है।
ये बहुत बड़ा एक आरोप, बहुत बड़ा आरोप भी हो सकता है। क्या हुआ कि लंबे समय तक मुझे घर पर बैठाए रहने के बाद कांग्रेस पार्टी को याद आया कि भाई sanjay nirupam नाम का भी एक हमारे पास नेता है जो मुंबई में, उसको कुछ काम देना चाहिए। तब उन्होंने संगठनात्मक चुनावों के लिए मुझे राजस्थान का प्रभारी बनाया, जिसको हम लोग कांग्रेस के लैंग्वेज में पी आर ओ बोलते हैं।
तो मैं पी आर ओ बन गया और मैं बड़े जोश और उत्साह के साथ राजस्थान में काम करने लगा। वहाँ ऑलरेडी आप जानते हैं गहलोत जी का कैंप और एक सचिन पायलट का कैंप, उनके बीच बड़ी खींचतान थी, लेकिन बहुत मैंने एक स्मूथली वो इलेक्शन कराया और सबको सबका हक दिया, सबको उनका जो पॉलिटिकल स्पेस चाहिए पार्टी में सबको करके दिया और एकदम से स्मूथली काम चल रहा था। तब तक अचानक इन्हीं सज्जन का फ़ोन आता है मेरे पास एक दिन, और वो दिन भी मुझे याद है क्योंकि उस दिन मुझे कोर्ट में अपीयर होना था एक केस के सिलसिले में, वो मैं गिरगांव कोर्ट में गया था उस दिन। तो जब मैं गाड़ी में था तभी उनका फ़ोन आता है कि Mister Nirupam, your work as P R O is done. मैंने कहा नहीं बस ऑलमोस्ट हो गया है, लेकिन एक हफ्ते दस दिन का काम और है क्योंकि जितने पी सी सी डेलीगेट्स हैं उनकी एक ज्वाइंट मीटिंग करनी पड़ेगी और उसके बाद एक हम फैसला करने जा रहे हैं कि एक रेजोल्यूशन पास करके, ये एक प्रक्रिया है कांग्रेस के अंदर। तो बोले नहीं नहीं आज के आज आप रिजाइन कर दीजिए। तो मैंने कहा ऐसा क्यों कर रहे हैं आप? बोले नहीं आज के आज आप रिजाइन कर दीजिए, we are giving you Haryana. तो मतलब हरियाणा गिविंग you मतलब मुझे हरियाणा मेरे को प्लेट में नहीं दे रहे, मुझे हरियाणा का प्रभारी बनाने जा रहे हैं, तो आज के आज रिजाइन कर दो। मैं तब तक कोर्ट पहुंच गया था, मैं कोर्ट में गया, जज साहब के पास अपीयर हुआ, मैं अपना साइलेंट मोड में मोबाइल रख के बैठ गया था जज साहब के सामने और आधे घंटे बाद फिर हुआ। तब तक देखा कि इनके कई मिस्ड कॉल पड़े हुए हैं। मैंने फ़ोन किया तुमने अभी तक किया नहीं रिजाइन? मैंने कहा बॉस मेरे कोर्ट में अपीयरेंस था, तो now I am going to write a letter to Mister Mistry and I will do it and get it done. तो फिर मैंने फटाफट लेटर लिखा कि बॉस ऐसा ऐसा है, हमको मेरा मुझे रिलीव कर दो, और उन्होंने आधे घंटे के अंदर रिलीव किया, मैंने भेज दिया। तो मुझे हरियाणा का प्रभारी बनाने का एक प्रस्ताव था। अब वो प्रस्ताव कभी पूरा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ उसकी एक लंबी कहानी है और मैं उसको उसकी वजह से नाराज हूं ऐसा भी नहीं, लेकिन मैं एक किस्सा बता रहा हूं आपको और उसमें आगे जाकर के आपको इस कहानी में एक बहुत अच्छा अच्छा पंच मिलेगा और जो बहुत अच्छी एक जानकारी आपके साथ शेयर करूंगा। तो ये सब चल रहा था, आज रात को ये अनाउंस करना, वो आज रात आते आते वो रात कई रात निकल गई, कभी अनाउंसमेंट हुआ नहीं। और इस बीच राहुल जी की जो पदयात्रा थी वो इधर अकोला साइड पहुंच रही थी, तो हमको भी वहां जाना था, हम लोग भी वहां गए और महाराष्ट्र से वो निकल रहे थे। तब उसी दरमियान मेरे पास एक हरियाणा के एक बड़े नेता, उनके सुपुत्र का फोन आया कि हमको भी उसमें शामिल होना है, संजय जी मेरा इंतजाम कर दो। मैंने कहा तुम तो बड़े पावरफुल आदमी हो, तुम डायरेक्ट बात कर सकते हो। नहीं नहीं आप कर दीजिए। मैंने कहा ठीक है। और लगातार मेरे कांटेक्ट में था। मैंने कहा अचानक क्यों मेरे कांटेक्ट में आ गया, क्यों मुझे इतना फॉलो अप कर रहा है। फिर हम जब पदयात्रा पे पहुंचे वहां पर तो मेरे साथ चिपका रहा, फिर हम जब सभा में गए तो सभा मेरा चिपका रहा, और वो लगातार मुझे पूछ बोलता रहा आप कर क्या रहे, क्या कर रहे, क्या कर रहे। मैंने कहा ऐसा कुछ, आप हरियाणा का इंचार्ज क्यों नहीं बनते। अब मैं उससे कुछ बात नहीं कर रहा था। आखिरकार उसने मुझे छेड़ते छेड़ते पूछा, तो मैंने कहा कि ऐसी कोई बात चल रही है, बोला अगर कुछ गड़बड़ है तो बताइए, वो वेणुगोपाल मैं हमने हम लोगों ने पूरा मैनेज कर रखा है, हम जो चाहते हैं वो हो जाता है। मैंने कहा क्या होता है, इसका क्या मतलब? आप don't worry, मतलब हम अपने ढंग से करते हैं। मैंने कहा अच्छा साहब आप करते होंगे लेकिन मुझे नहीं मालूम। उसके तीन चार दिन के बाद ये तय होता है कि भाई sanjay nirupam को नहीं बनाया जाएगा, किसी और को बनाएगा जो इस फैमिली के लिए, हरियाणा का जो पावरफुल पॉलिटिकल फैमिली है कांग्रेस का, उसके लिए थोड़ा सा आ, वो है अनुरूप है। तो फिर मैंने उसको जाते जाते बोला था कि देखो राज्य का कौन प्रभारी होगा, राज्य का कौन प्रभारी होगा राज्य का कौन प्रभारी होगा ये राज्य के नेता नहीं तय करते, सेंट्रल लीडरशिप तय करती है।
हाँ बोलिए बोलिए बोलिए, आवाज आ रही है आ रही आ रही है, बोलिए।
बोले नहीं नहीं हम लोग हमारा एक अपना, हाँ बोले राज्य का कौन प्रभारी होगा ये सेंट्रल लीडरशिप तय करती है, राज्य के नेता नहीं तय करते हैं, ये कांग्रेस की परंपरा है। नहीं नहीं हमने पूरा उनको मैनेज कर रखा, हम जो चाहते हैं वो होता है। और एक हफ्ते बाद किसी और का अनाउंसमेंट आता है और जो उनके लिए बड़ा अनुकूल थे। तो अब जिस तो मैंने जो आज बोला है ना कि पांच लॉबिंग चल लॉबी चल रही है, वो पांच लॉबी एक पॉलिटिकल ताकत एग्जर्ट करने के लिए तो काम करते हैं, उसमें लूटपाट भी हो रही है। ये लूटपाट मतलब पूरा पैसा देख तमाशा, पैसा फेंक तमाशा देख चल रहा है। अब मैं किसी का नाम नहीं ले सकता इसलिए क्योंकि क्योंकि इसका कोई सबूत नहीं है, तो ये जो भी जो भी हम कहेंगे वो अपने आप में एक बड़ा निराधार सी बात होगी। लेकिन ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि बहुत सारे पद, बहुत सारी जिम्मे,
नहीं, आप कह रहे हैं मैनेज करने की बात जो आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं वेणुगोपाल जी को मैनेज करने की बात हुई, आप ये पैसों की लेन देन की बात कर रहे हैं क्या?
मैं वही बोल रहा हूं कि अब वो अब वो जिस सज्जन ने मुझे बोला, उसने कहा कि उसने पहले मेरे से इंफॉर्मेशन निकाल ली और उसके बाद ये बोला कि हम उनको हम जो चाहते हैं वो करते हैं क्योंकि हमने उनको मैनेज कर रखा है, और उसके बाद जो प्रभारी बनते हैं वो, और मैं उसके बाद से लगातार आज तक प्रभारी नहीं बन पाया। मतलब उनको मेरी जरूरत नहीं, तो उनको लगा था कि ये आदमी थोड़ा सा एक्टिव रहेगा तो फिर हमारी हमारी राजनीति के लिए एक चैलेंज हो सकता है। मेरा मेरे मेरे मेरी मेरा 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 जो कहना है वो ये है कि सडनली जो सेंट्रल लीडरशिप है ना, वो बहुत एकदम से अपने आप को सरेंडर्ड स्थिति में रख दिया है। ऐसा लगता है कि अपने आप को परोस दिया है, जो चाहिए लेके जाओ। पहले ऐसा नहीं था। यह जो यह जो कांग्रेस पार्टी के शीर्ष नेतृत्व का जो दुबलापन है, जो वीकनेस है, वह कांग्रेस पार्टी को और भी कमजोर कर रहा है, ऐसा मुझे साफ साफ दिख रहा है।
और ये लोग जो जिन्होंने जिन्होंने सराउंड करके रखा है आपके सेंट्रल लीडरशिप को, क्यों करते हैं?
आगे
मतलब उनको उनकी रिलेशनशिप क्या है? क्या चमचागिरी की रिलेशनशिप है? Is it a चमचागिरी वाली रिलेशनशिप है जिसको अंग्रेजी में कहा जाए रिलेशनशिप ऑफ साइकोफेंसी? क्या वो वाली बात है, कुछ और है? क्योंकि ये सवाल बहुत लोग कर रहे हैं मगर sanjay nirupam जी कि ये कौन है, ये रूटलेस वंडर्स, अनइलेक्टेबल्स, जिन्होंने कभी कोई इलेक्शन लड़ा नहीं है, जिस और कई लोगों के बारे में कहा जाता है कि वो म्यूनिसिपल इलेक्शन या अपने हाउसिंग सोसाइटी इलेक्शन भी नहीं लड़ पाएंगे, मगर वो कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व को अपने एक तरह से उन्होंने कब्जे में रखा हुआ है। तो ये क्या सिर्फ is it a relationship of only चमचागिरी और समथिंग एल्स?
मतलब नहीं, चमचागिरी तो है ही, चमचागिरी तो प्राइमरीली कांग्रेस पार्टी में एक एक बहुत बड़ा गुण है, और चूंकि हम कभी चमचागिरी नहीं कर पाए इसलिए वहां का जो एक टॉप जो वो है, जो बॉडी है, उसमें कभी हम स्थापित नहीं हो पाए क्योंकि हमसे ये सब नहीं होता, हम थोड़े स्वाभिमानी टाइप के लोग हैं। लेकिन वहां पर ऐसे ऐसे लोग हैं जिनके लिए सही वर्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं, रूटलेस लोग हैं, और जिनकी लाइफ में एम्बिशन क्या है कि किसी तरह से राज्यसभा पहुंच जाया जाए।
उसी की तपस्या में लगे हुए हैं और उसी की तपस्या पूरी हो जाए उसी काम में लगे हुए हैं। तो ऐसे लोग, अच्छा बहुत सारे लोग इस समय कुछ लॉबी में ऐसे हैं जिनके पास कोई पॉलिटिकल अनुभव नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, जिनका कोई पॉलिटिकल पहचान भी नहीं है, जिनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है, लेकिन अचानक चमचागिरी करके वो हाईकमान बन गए हैं। और ऐसे लोग आपको आदेश देते हैं, ऐसे लोग आपको निर्देश देते हैं, और ऐसे लोग जिनका कोई इलेक्टिव इलेक्टिव मेरिट नहीं है जिनके पास, जिनका जिनको जमीन की कोई समझ नहीं है।
किसकी किसके बारे में बोल रहे हैं आप? आप कैसे कैसे लोग, किन लोग, किन लोग, kc venugopal को छोड़ के कौन है, कैसे लोग हैं ये ये किन की कैसे लोग हैं जो आप, कौन लोग हैं जो आप कह रहे हैं आप स्वाभिमानी व्यक्ति है, आपको अपना स्वाभिमान है क्योंकि आप इलेक्शन लड़ चुके हैं, मगर कौन है ये लोग?
अब <laughs> नहीं ऐसे नहीं, अभी इतने मेरी
आप तो बोल सकते हैं ना खुलकर। अभी
नहीं, ये सब इतने छोटे लोग हैं जो अचानक एक बड़ा लबादा ओढ़ करके बड़े बन गए हैं कि इनका नाम लेना मुझे लगता है कि मैं अपने आप को छोटा कर लूंगा, तो मुझसे नाम मत पूछिए। लेकिन कांग्रेस का एक एक कार्यकर्ता, मैं जो इशारा दे रहा हूं उसको समझ रहा है कि ये कौन से लोग हैं, और ये सब निकम्मे लोग हैं, सिर्फ बोल बच्चन है, बड़ी बड़ी बातें करने वाले लोग हैं, और ये इंटेलेक्चुअल बातें करके थोड़ी सी अंग्रेजी बोल बोल करके अपनी अपना अपना अपने एक राजनीतिक करियर को शेप कर रहे हैं। बाकी इनके पास इनका बैकग्राउंड, इनको इनको दिल्ली रेलवे स्टेशन पे उतार दो तो इनको कोई पहचानेगा नहीं, इनको मुंबई के बीटी स्टेशन पर पहुंचा उतार दो तो कोई पहचान, उनको गांव में कोई नहीं पहचानेगा, उनको दिल्ली में कोई नहीं पहचानेगा। ऐसे लोग आजकल हाईकमान बन गए हैं। ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है। कुछ तो कुछ लोग ऐसे हैं जो आउटडेटेड हो चुके हैं, जो पूरी तरह से वैचारिक तौर पर जिनका कोई कनेक्ट नहीं रह गया है जमीन से, और कुछ
आपने अपनी स्वाभिमान के बारे में बात की है संजय जी, संजय जी एक आपने स्वाभिमान के बारे में बात की है, एक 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 किस्सा एक किस्सा हिमंता बिस्वा शर्मा का था जिसमें कहा गया था कि एक कुत्ते को जिस प्लेट में बिस्किट दिए जा रहे थे वही प्लेट उनको भी ऑफर किया गया था। ऐसी कुछ बात आपने कही अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, you specifically आपने कहा, और आपको मैं कोट कर रहा हूं कि इस तरह की बातें करते हैं, इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करते हैं जो मैं आपके सामने प्रस्तुत नहीं कर सकता। आपने कहा कि आपके बाद आपके साथ the kind of language which has been used is the language you cannot speak in the open about. What was said to you? आपको क्या कहा गया था? आप रिपीट मत कीजिए वर्ड्स को, मगर क्या हुआ था? आपको जो इंसल्टिंग वाली फीलिंग हुई वो क्यों हुई, ये क्या थी, इसके बारे में जितना कह सके आप बताइए।
अब मुझे नहीं लगता कि उन शब्दों का मैं मुझे नहीं लग नहीं मुझे नहीं लगता कि जिन शब्दों का इस्तेमाल मैं सुबह नहीं करना चाह रहा था उन शब्दों का इस्तेमाल अभी शाम को करूंगा, तो वो जाने दो। लेकिन ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि अलग अलग लॉबी में ऐसे ऐसे लोग हैं जो ऐसी भाषा का इस्तेमाल करते हैं और ऐसा व्यवहार करते हैं, ऐसा आचरण पेश करते हैं जो बहुत डिस्गस्टिंग होता है। और मुझे लगता है कि इससे ऐसे लोगों के भरोसे पार्टी को नहीं छोड़ देना चाहिए, वरना जो ये ग्रैंड ओल्ड पार्टी है सिर्फ ये ग्रैंड ओल्ड पार्टी ही रह जाएगी, इसका आने वाले दिनों में कोई भविष्य नहीं रह जाएगा। मैंने बताया था कि कांग्रेस पार्टी कैसी पार्टी है, ये बिहार के चीनी मिल की तरह है। बिहार के चीनी मिल बहुत उनका उनका अतीत बड़ा गौरवपूर्ण था, बड़ी बड़ी इमारतें थी, लेकिन आज वो पूरी तरह से खंडहर हो चुके हैं। उस, उस खंडहर के अंदर पुरानी जंग लगी हुई मशीनें पड़ी हुई हैं और उसमें कोई प्रोडक्शन भी नहीं हो रहा है। तो बिल्कुल उसी तरह की स्थिति है। और अगर ऐसे लोगों के भरोसे कांग्रेस पार्टी को छोड़ दिया जाए तो ये जो ये जो सिख यूनिट है कांग्रेस पार्टी की, वो और भी सिख होती चली जाएगी और उसकी वजह से उसकी वजह से जो बचा कुचा जो एक आधार है वो भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि दो इलेक्शन आप हार चुके हैं, तीसरा इलेक्शन भी हारने वाले हैं।
आज
पता नहीं दो हज़ार उनतीस भी उनतीस तक भी आप कुछ तैयारी कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे।
sanjay nirupam जी, आज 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 के दो बड़े हेडलाइन है, आज के दो बड़े हेडलाइन है कांग्रेस पार्टी को लेकर। आज के दो बड़े हेडलाइन है कांग्रेस पार्टी को लेकर। पहला है कि sanjay nirupam का इस्तीफा या फिर sanjay nirupam का एक्सपेल किया जाना, जैसे ही आप इस खबर को देखें। और दूसरी खबर है कि थोड़ी देर पहले जो मतलब खबर आई है कि रॉबर्ट वाड्रा ने कहा है कि इस पार्टी को मेरी जरूरत है, जहां मैं जाता हूं। रॉबर्ट वाड्रा ने इंटरव्यू दिया है, हर चैनल को इंटरव्यू देना है कि जहां मैं जाता हूं देश की जनता कह रही है हमें रॉबर्ट वाड्रा चाहिए, और लोग कह रहे हैं रॉबर्ट वाड्रा जी आपने इतनी देर क्यों कर दी। ये उनके शब्द है, मेरे नहीं। Why have you waited so long? आप जहां से लड़े, अमेठी से, मुरादाबाद से, आप रिकॉर्ड वोट से जीतेंगे। तो ये दोनों चीजों को एक तरह से सिंबॉलिकली देखा गया है कि the exit of Sanjay Nirupam and the entry of Robert Vadra. आप कैसे देखते हैं इनको? क्या आपको लगता है रॉबर्ट वाड्रा दिशा दे पाएंगे कांग्रेस पार्टी को?
नहीं, मैं मैंने ऑलरेडी पहले से इतने सारे लोग हैं, रॉबर्ट वाड्रा जी जैसे लोग जो पार्टी को दिशाहीन करके बैठे हुए हैं, तो अगर ये आ जाएंगे तो और भी गलत दिशा में ही पार्टी जाएगी। फिर भी अब मैं कांग्रेस पार्टी में नहीं हूं और कांग्रेस पार्टी किसको मौका देती है और किसको चुनाव लड़ाती है और किसकी वजह से पार्टी का फिर से रिवाइवल होगा, ये अब कांग्रेस पार्टी को तय करना है। मैं कुछ नहीं कहूंगा। मैंने पिछले बीस वर्षों में बहुत कुछ देखा है, भोगा है, और मेरा ऐसा मानना है कि अब पार्टी पूरी तरह से एकदम से बीमार हो चुकी है और इससे एकदम बहुत, जिसको बोलते हैं ना, क्रिटिकल डिजीज हो चुका है और इसका अब कोई इलाज नहीं, मुझे मुझे तो कोई इलाज नहीं दिख रहा है जिस पार्टी में।
आप ये ये पांच कैंप के बारे में कहा आपने, sonia gandhi camp, rahul gandhi camp, priyanka vadra camp, ये अलग अलग कैंप क्यों है? ये अलग अलग खेमे हैं क्या? क्या सबकी अपनी अपनी ग्रुप है, अपने अपने लीडर्स है, अपनी अपनी कोटरी है? How does this work?
मैं यही तो कह रहा हूं कि बाहर से दिखने में लगता है कि सब लोग एक हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि सबकी अपनी अपनी कोटरी है, सबका अपना अपना एक कॉकस है, सबकी अपनी अपनी लॉबी है, और इनमें और इनके अंदर एक ऐसा भी नहीं कि सब अपने अपने काम में लगे, सब एक दूसरे को काटने में लगे हैं, एक दूसरे से लड़ने में लगे हुए हैं।
हम्म असलियत क्या है?
और उस चक्कर में कई बार जो एक चुपचाप काम करने वाले लोग हैं, जिनका काम से मतलब है, बाकी किसी ग्रुपबाजी से मतलब नहीं है, ऐसे लोग कई बार शिकार हो जाते हैं। और ऐसे लोग उस इस वजह से बहुत लोगों में इस विषय को लेकर के एक बड़ा असंतोष है, नाराजगी है, उनके अंदर एक तरह का फ्रस्ट्रेशन है, कुंठा है। और इस कुंठा को पहचानने की जो समझ होनी चाहिए वह नेतृत्व में नहीं है। और यही वजह है कि कांग्रेस पार्टी लगातार जमीन पर सिकुड़ती चली जा रही है।
आप कह रहे पावर स्ट्रगल है इनके बीच।
हाँ है ना, बिल्कुल है, वो सामने से दिखता नहीं है, लेकिन एक पावर स्ट्रगल चल रहा है और आगे भी चलेगा।
अच्छा,
आप देखते नहीं है कि अगर कोई कहीं पे किसी पार्टी से ज्वाइन करता है या कुछ है, कोई कोई पॉलिटिकल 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 अगर कोई मान लीजिए कोई कॉन्फ्लिक्ट हो और उसका रिजोल्यूशन होता है तो फटाफट ट्वीट होता है कि फला फला ने एफर्ट किया तो ये रिजॉल्व हो गया, फिर पता चला फला फला ने किया तो दूसरे ने किया तो ये रिजॉल्व हो गया।
किस चीज की पावर स्ट्रगल? हाँ
तो ये एक तरह से एक दूसरे की पोजीशनिंग करवाने के लिए, अपनी अपनी पोजीशनिंग करवाने का एक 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 एफर्ट चलता रहता है।
जी,
वो क्या है, वो अपने आप में इंगित करता है कि एक प्रकार का पावर स्ट्रगल चल रहा है। हाँ, दिखाने के लिए एक दूसरे के साथ चलते हैं और चलना भी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अंदर अंदर बहुत कुछ, बहुत सारा रॉट है अंदर।
हाँ ये बात है। उत्तर प्रदेश में जब rahul gandhi अपने बस यात्रा को लेकर आए तब अखिलेश did not join, उसके बाद अलायंस भी नहीं हुई थी। फिर खबर लीक की गई कि priyanka vadra ने अखिलेश से बात की है, priyanka vadra ने मामला को सुलझा दिया है, rahul gandhi इंग्लैंड चले गए, priyanka vadra ने सब कुछ सुलझा दिया। इसी इसी तरह की खबर तो आ रही है। तो आप कह रहे हैं there are two groups, there is a Priyanka Vadra group and there is a Rahul Gandhi group and then there is a old timers group of Sonia Gandhi. But who is more powerful?
और भी ग्रुप हैं, मैं तो I am telling you there are five groups, there are five groups and they are working against each other.
Who is calling the shots?
They are working against each other's uh, मतलब basically, and they are working to basically one upmanship चल रहा है, जिसको बोलते हैं ना अंग्रेजी में one upmanship, one upmanship चल रहा है आपस में सबका, और उसमें पार्टी का बड़ा नुकसान हो रहा है।
But like that,
पता नहीं लीडरशिप इसको रिकॉग्नाइज कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, अभी तक तो नहीं किया जो मुझे दिख रहा है।
कल मुझे अजीब लगा प्रेस कॉन्फ्रेंस जब हो रही थी, when you were when there was the talk कि where नाना पटोले ने कहा we will take disciplinary action against Sanjay Nirupam, तो एक तरह से थोड़ा सा सन्नाटा था रिपोर्टर्स में कि disciplinary action against Sanjay Nirupam. Then one reporter asked a question कि will you give him a warning letter? बोलते हैं नहीं, one shot, one shot action, कुछ ऐसा कहा था।
नाना पटोले ने आपके बारे में कहा वन शॉट एक्शन किया जाएगा, तो clearly there are people within the Congress party who wanted you out.
ये भी जो है,
ये नहीं कि कोई वार्निंग थी, कोई सस्पेंशन था।
ये भी जो ये भी ये भी जो इंटर जो एक एक जो एक जो एक जो एक जो लॉबीज की इंटर लॉबीज राइवलरी है ना, उसी का नतीजा है भाई। दरअसल मैंने कहा क्या, मैंने सिर्फ ये कहा कि शिवसेना के साथ कांग्रेस पार्टी जिस प्रकार से समझौता कर रही है, सीटों की शेयरिंग कर रही है, यह कांग्रेस पार्टी के हित के खिलाफ है। इससे मुंबई में कांग्रेस पार्टी हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी और कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में इसको लेकर एक रोष है, नाराजगी है। यह कांग्रेस के हित में दिया हुआ एक बयान था। दूसरा बयान यह था कि भाई बगैर पूरे एम वी ए के सभी पार्टनर्स को ऑन बोर्ड लिए और बगैर सबके साथ सबके साथ सहमति बनाए शिवसेना ने एम वी ए के कैंडिडेट के तौर पर एक खिचड़ी चोर को हमारे सामने पेश कर दिया, जो कि यहाँ के पूर्व सांसद के सुपुत्र हैं और उनके ऊपर ई डी का केस चल रहा है।
आपने खिचड़ी चोर क्यों कहा? नहीं नहीं, आपने ये वर्ड खिचड़ी चोर, खिचड़ी चोर, खिचड़ी चोर, या आपने क्यों कहा? आप जर्नलिस्ट रह चुके हैं, आपको पता है ये व्यंग नहीं है। ये आपने, आप पर आरोप है कि आपने डेलिबरेटली ये वर्ड पचास बार, सौ बार, दिन में हजार बार यूज करके दूसरों को भड़काने की कोशिश की, एम वी ए के साथ जो रिलेशनशिप थी वो खराब करने की कोशिश की। आपने खिचड़ी चोर, खिचड़ी चोर क्यों कह रहे थे? कांग्रेस पार्टी के लोग कह रहे हैं कि sanjay nirupam को क्या जरूरत थी सब जगह जाके खिचड़ी चोर, खिचड़ी चोर कहे।
बड़ा अच्छा सवाल है आपका और इस सवाल बड़ा अच्छा सवाल है, मैं इसका जवाब देता हूं आपको। क्या होता है, पहले खिचड़ी था, खिचड़ी स्कैम है क्या? जब कोविड था पूरे देश में तो मुंबई की महानगर पालिका ने तय किया कि यहाँ के जो माइग्रेंट लेबर्स हैं और जो झोपड़पट्टियों में और चालों में रहने वाले जो गरीब लोग हैं, उनके सामने भोजन का संकट पैदा हो गया है, तो ऐसे सभी लोगों को फ्री में भोजन दिया जाए। ये एक बहुत अच्छा उपक्रम था, इसका मैं इसका मैं मतलब इसकी तारीफ करना चाहूँगा। और तो महानगर पालिका ने कहा कि अब ये तत्काल कैसे दिया जाए, तो उनने बगैर टेंडरिंग प्रोसेस को फॉलो किए अपने पसंद के जो सप्लायर्स थे उन सप्लायर्स के जरिए उनने खिचड़ी सप्लाई करने का, इन गरीब लोगों के लिए खिचड़ी सप्लाई करने का प्रोजेक्ट बनाया। और फिर ये जो अलग अलग शिवसेना के नेता थे उन्होंने अपने अपने सप्लायरों को इस पूरे स्कीम में डाल दिया और ये डील के साथ कि भाई हमको कमीशन देना। तो कमीशन खाना कोई नई बात है देश की राजनीति में, ऐसा नहीं है, वर्षों से लोग कमीशन खाते रहे हैं। लेकिन आपका सवाल है कि मैंने खिचड़ी चोर क्यों बोला। उन्होंने ऐसे सब जो छानबीन हुई तो पाया गया कि ऐसे कई सप्लायर थे जिनसे इन लोगों के रिश्ते थे। उन सप्लायर्स को बोला गया था कि तीन सौ ग्राम खिचड़ी देंगे, लेकिन उस डिब्बे में सौ ग्राम ही खिचड़ी थी।
मतलब दो सौ ग्राम खिचड़ी जो गरीब के नाम पे लिखी हुई थी उसकी चोरी कर ली, और जिन लोगों ने चोरी की, जिन पे ये आरोप है, उन लोगों से दलाली खाने वाला ये उम्मीदवार है। इसलिए मैंने कहा ये खिचड़ी चोर है। तो खिचड़ी की दलाली करना एक आरोप है और खिचड़ी चोरी करना, गरीब के लिए मुफ्त का जो खाना था उसको चुरा लेना, तीन सौ ग्राम के नाम पे सिर्फ सौ ग्राम खिचड़ी देना, दो सौ ग्राम खिचड़ी चुरा लेना, यह अपने आप में बहुत ही बड़ा अपराध है, अक्षम्य अपराध है। और इस अपराध के खिलाफ मैं अपनी आवाज बुलंद कर रहा था। और अगर अगर कांग्रेस पार्टी या शिवसेना शिवसेना जो भ्रष्टाचार के मुद्दे पर हाई मोरल ग्राउंड्स लेती है और हमेशा भ्रष्टाचार के मुद्दे पे अपने आप को लोगों के सामने रखती है, तो उनको सोचना पड़ेगा कि ऐसे करप्ट, ऐसे स्कैमस्टर और ई डी के प्रोब के तहत जीने वाले खिचड़ी चोर को उम्मीदवार नहीं बनाया जाना चाहिए था, वरना वो कहें कि भ्रष्टाचार हमारे लिए मुद्दा नहीं है, मैं स्वीकार कर लूंगा, फिर आपने सही निर्णय लिया क्योंकि भ्रष्टाचार आपका मुद्दा नहीं है।
संजय जी
तो आपने जो मैंने जो खिचड़ी चोर बोला उसके पीछे एक लॉजिक था।
संजय जी संजय जी ये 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 इनकी एम वी ए की अलायंस चलेगी क्या? ये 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 एम वी ए की अलायंस चलेगी क्या इनकी? उद्धव उद्धव सेना, शरद पवार, कांग्रेस पार्टी, ये कितनी दूर चलेगी, आपको क्या लगता है?
आपको लगता है आपको लगता है आपको लगता है
क्योंकि आपने जो सिचुएशन डिस्क्राइब की है ना, ये बहुत, हाँ बोलिए,
आपको लगता है कि अलायंस चल रहा है? अलायंस तो चल ही नहीं रहा है भाई। बंगाल में ऑलरेडी सब कुछ बिखर गया है।
जवाब दूं मैं मैं जवाब दूं मैं मैं जवाब दूं?
अब दिल्ली में हालत यह है, दिल्ली में हालत यह है
मुझे तो मुझे तो आपको पता है मैं व्यक्तिगत तौर से मेरे क्या मेरे क्या राय है उद्धव ठाकरे के बारे में, मगर मैं आपसे पूछ रहा हूं कि जो सिचुएशन आप डिस्क्राइब कर रहे हैं कि ऊपर ऊपर से सब कुछ ठीक लग रहा है, ये दिल्ली बॉम्बे में आके करोड़ों स्पेंड करके बड़ी बड़ी रैली करते हैं, फारूक अब्दुल्ला आते हैं, आपके नेता आते हैं, कहते हैं हम देश को हम अलग तरह की राजनीति दिखाएंगे, दिशा दिखाएंगे, मगर अंदर ही अंदर इतनी तनाव है। जो आप कह रहे हैं कांग्रेस पार्टी के अंदर इतने खेमे हैं, ये तो लोगों को पता नहीं है। तो people want to know inside story. Sanjay ji, अंदर की खबर क्या है, सिचुएशन क्या है, ये इंडिया अलायंस एम वी ए के अंदर एक्चुअल सिचुएशन क्या है?
अभी इन,
प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात नहीं कर रहा, असलियत क्या है?
ठीक है, बहुत ज्यादा अर्नब बहुत ज्यादा अब इनसाइड स्टोरी रह, रह नहीं गया है, सब कुछ बाहर आ गया है भाई। शिवसेना यूनिलेटरली अपनी लिस्ट अनाउंस करती है तो मैं तो विरोध करता हूं क्योंकि मेरी सीट उन्होंने छीन ली और पार्टी के लोगों ने जो सीट शेयरिंग में हिस्सा लेते वो बचा नहीं पाए। बाद में जो लोग सीट शेयरिंग में पार्टिसिपेट कर रहे थे उन लोगों ने भी विरोध किया, तो बहुत कुछ अब इनसाइड स्टोरी नहीं है, सब कुछ सामने आ चुका है। दूसरी बात, जो जितनी मीटिंगें हुई हैं, मेरे ख्याल से कल रात की भी एक मीटिंग थी, उस मीटिंग में भी सांगली और भिवंडी के लिए कांग्रेस का आग्रह था, लेकिन आज मैंने सुना शाम को कि भिवंडी के लिए राष्ट्रवादी कांग्रेस ने अपना कैंडिडेट अनाउंस कर दिया। यानी किसी प्रकार की आपस में सहमति नहीं है, एक दूसरे के के जो इंटरेस्ट हैं, एक दूसरे के जो पॉलिटिकल वो है पॉलिटिकल जो अपने जरूरतें हैं उसका कोई सम्मान नहीं है। और जब किसी गठबंधन में कई पार्टियों के बीच इस प्रकार का रिश्ता होता है तो वो गठबंधन समझ लीजिए कि ऑलरेडी मर चुका है, बस दिखावे के लिए कागज पे उस गठबंधन को रखा जाता है। तो अर्नब भाई, मैं ये कहना चाह रहा था कि अब दूसरे चैनल के लिए टाइम हो गया है, अगर आप अनुमति दे तो मैं यहां खत्म करता हूं, फिर कभी मिलेंगे।
बस एक एक सवाल और, एक सवाल और, एक सबसे बड़ा सवाल, सबसे बड़ा सवाल, ये सवाल तो आपको इसका जवाब देना ही पड़ेगा जाने से पहले।
जी जी
संजय जी, संजय जी आप तो लड़ रहे हैं, आप तो लड़ रहे हैं और आपको कई सालों से जानता हूं, you are a fighter. बहुत डिसएग्रीमेंट्स आपकी और मेरी हुई हैं, होंगी भी, but you are a fighter, I acknowledge that. My question to you is, Sanjay ji, are you going to join B J P? Are you going to join Eknath Shinde? Are you going to join N D A? Or are you going to fight as independent supported by someone? इस पर क्लैरिटी बहुत जरूरी है। When can we have clarity on that?
अच्छा, ऐसा है कि सबसे पहले नौ तारीख से पहले का जो वक्त है ये हमारे यहाँ खरमास का महीना बोलते हैं, तो ये अच्छा पीरियड नहीं है। तो अभी आने वाले चार पांच दिनों तक तो इस प्रकार का कोई फैसला नहीं होगा। नौ के बाद जब नवरात्रा शुरू होगी, मैं खुद नवरात्रि का उपवास रखता हूं वर्षों से, उस दरमियान हम एक फैसला करेंगे। और अभी तक सच पूछिए तो कोई फैसला नहीं किया है। जब हम फैसला करेंगे तो निश्चित तौर पर आप सबके सामने आकर इसकी बहुत खुशी खुशी घोषणा करेंगे। लेकिन आज is at this point of time no decision has been taken as far as joining any party is concerned.
Okay, you're keeping your options open. Sanjay Nirupam, thank you very much. बहुत बहुत धन्यवाद. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.
You started your career as a diplomat with one of our Gujarati P M, that is Mister Morarji Desai. Your political career started again with another Gujarati P M, sir. So,
तो मैंने कहा ना, मेरे भाग्य में लिखा है।
why did you accept it, sir?
Why did you accept it? जब मोदी जी कुछ कहते हैं, you think there is any other answer? Modi ji नहीं होते तो ऑफर नहीं आता, पर अगर मोदी जी नहीं होते तो मुझे पता नहीं कि एक्सेप्टेंस होता या नहीं।
You started your career as a diplomat with one of our Gujarati P M, that is Mister Morarji Desai. And your political career started again with another Gujarati P M, sir. So,
तो मैंने कहा ना, मेरे भाग्य में लिखा है।
<laughs> sir, we are, we are very anxious to know, how did P M approach you? What was the communication? If you can just share with us. And most importantly, why did you accept it, sir?
भाई, um, last question I can answer. You asked why did you accept it? जब मोदी जी कुछ कहते हैं, you think there is any other answer? But नहीं, आई मैं इतना ही कहता हूँ, देखिए मेरे परिवार में कोई भी आज तक पॉलिटिक्स में नहीं है। अभी भी पाँच साल बाद बाकी लोग पूछते हैं कि भाई तुम कैसे चले गए वहाँ, और थोड़ा माने उनके यहाँ थोड़ा कुछ आश्चर्य है, थोड़ा इसके बारे में कुछ घर में भी कभी कभी चर्चा होती है। आ, मैं जो है पहली बार आ, मेरा उनके साथ मोदी जी के साथ डीलिंग जो है, मैं आ, चीन में राजदूत था उस समय, वो मुख्यमंत्री थे तो उनका वहाँ आना हुआ, तो ये पहला मीटिंग उस समय था। उसके बाद जब तक वो प्रधानमंत्री बने, मैं कभी उनके बाद उसके कहीं मीटिंग नहीं हुई थी। आ, फिर आ, मैं तब तक मैं अमेरिका में राज राजदूत बन चुका था, तो जब वो प्रधानमंत्री बने तो मैं दिल्ली आया वापस, उनके साथ हमारी मुलाकात हुई जून में। आ, और फिर वो अमेरिका में उनका विजिट, वो दौरा आप जानते हैं बहुत फेमस था, वो मेडिसन स्क्वायर में उनका भाषण था वहाँ। आ, और आ, अगले साल आ, उन्होंने मैं विदेश विदेश सचिव चुना गया, तो मैंने तीन साल वो जिम्मेदारी निभाई। तो
After mass leaders out of the Congress, Robert Vadra says will contest Lok Sabha elections from Amethi. In Bengal, P M Modi slams Mamata Banerjee over the Sandeshkhali crime and opposing the C A A. After being expelled, Sanjay Nirupam calls Congress collapse party chants Jai Shri Ram. Big setback for the Congress. Third high-profile exit from Congress in two days as Gaurav Vallabh joins the B J P. Indy sexist slurs continue. Now the T M C M L A hurls sexist jibe at the B J P M P Locket Chatterjee. And Smriti Irani campaigns for the B J P candidate R. Surendran in Wayanad, says, why does Rahul Gandhi need P F I support?
Viewers, we're live and breaking up Shivangi Shukla, getting you the latest coming in this evening. And in this show, in this show, viewers, will get you top updates on what is happening before the Lok Sabha elections. And the big headline story that came in today is that Robert Vadra has said that the people of Amethi want him to contest Uh, against the sitting M P Smriti Irani. That's a big update coming on Republic T V, viewers. Robert Vadra has given a statement. He has said a couple of things. He said that he also wants to contest the elections. He wants to become an M P and he wants to answer Smriti Irani by becoming an M P. Let's go ahead, viewers, and play out the entire statement of Robert Vadra, where he is saying that he's all ready and he is all fired up to contest in Amethi, from Amethi, as the Lok Sabha candidate from the Congress.
There you can see uh, Robert Vadra who was there. Sir, just one response from you, sir. Uh, sir,
police के पहले तो अमेठी के लोगों को और रायबरेली के लोगों को ज़रूर देखूं चाहूँगा कि कोई भी उनको रिप्रेजेंट करे, जो भी वहाँ का सांसद हो वो उनकी प्रगति की बात करें, उनकी अच्छाई की बात करें और सुरक्षा की बात करें और भेदभाव की राजनीति ना करें, क्योंकि जो वहाँ की अभी सांसद हैं उनसे वो अमेठी के लोग बहुत परेशान हैं और अमेठी में उनको लगा है कि गलती हुई, क्योंकि उनका मेरे ख्याल से ज़्यादा वहाँ आना जाना नहीं है, वहाँ कुछ प्रगति के बारे में नहीं सोच रहे हैं, बस वो ये देख रहे हैं कि गांधी परिवार के ऊपर कैसे कुछ बेबुनियाद कोई सवाल उठाएं, इल्ज़ाम लगाएं और बस शोर शराबा करें और अपनी पोजीशन का गलत इस्तेमाल करें। तो मैं देखता हूँ कि ज़्यादातर वो उसी में लगे हुए हैं और क्योंकि बरसों से गांधी परिवार ने अमेठी, रायबरेली, सुल्तानपुर, जगदीशपुर, उन सारे एरिया में मेहनत से काम किया, लोगों के लिए वहाँ बहुत ही प्रगति हुई। और मैं फिर से कहूँगा कि जब अमेठी के लोगों को लग रहा है कि उन्होंने गलती की कि स्मृति जी को जताया और राहुल को वहाँ से जो भी है कि कोई और कंस्टिट्यूएंसी ढूंढनी पड़ी या जो भी है, पर मुझे लग रहा है कि वो चाहते हैं कि गांधी परिवार का कोई भी सदस्य वापस आए, वहाँ वो भारी बहुमत से जिताएंगे। यहाँ तक कि वो मेरे से भी प्रेरणा करते हैं और आशा करते हैं कि मैं वहाँ अपना पहला कदम अगर राजनीति में रखता हूँ और सांसद बनने की सोचता हूँ तो मैं अमेठी को ही रिप्रेजेंट करूं, क्योंकि मैंने निन्यानवे से अपनी जो प्रचार प्रियंका के साथ शुरू किया वो अमेठी में ही था और वो उस समय की तो राजनीति और पॉलिटिक्स बहुत अलग थी, क्योंकि वहाँ संजय सिंह थे और वहाँ का दहशत फैलाई हुई थी और हम लोग रात भर संवेदनशील एरियाज में होते थे और वहाँ पोस्टर लगाए और बस्ते बांटे और अपने कार्यकर्ता के साथ दिन भर रात भर मेहनत की, उनको हौसला और भरोसा दिलाया कि हम लोग हैं और वो डटे रहें अपने जो भी उनकी एरिया है, कंस्टिट्यूएंसी जो उनका बूथ है उसके ऊपर पूरा डटे रहें। तो उनको पता है कि हमने कितनी मेहनत की और कितना भाईचारा और प्रेम था और अभी भी है। और वहाँ के लोग जिनके साथ मैंने काम किया, मेहनत की, वो अभी से अभी भी मेरे घर के बाहर, दफ्तर के बाहर, सोशल मीडिया के द्वारा वो मेरे से मैसेज भेजते हैं। मेरे जन्मदिन पर वो केक काटते हैं और लोगों को कोई कुछ ना कुछ लंगर वगैरह या सेवा करते हैं, क्योंकि उनको पता है वही चीज़ मुझे पसंद है, क्योंकि देश भर में लोग देखते हैं कि मैं लोगों के बीच में रहता हूँ और विकलांग लोगों को और अंधे बच्चों के साथ जितनी मेहनत मैं कर सकता हूँ और जो भी चैरिटी में पूरे समय अपना निकालता हूँ और मेरा धार्मिक दौरा होता है अब, तो वो लोग भी ज़रूर मेरा जन्मदिन और अलग अलग त्यौहार मेरे नाम से बनाते हैं और कुछ ना कुछ वहाँ के लोगों को बांटते हैं।
And viewers, on the other hand, the Congress national spokesperson Gaurav Vallabh have joined the B J P, and this happened just hours after quitting the Congress, calling it directionless. Now, former Bihar Congress President Anil Sharma also joined the B J P in the presence of, the, of its National General Secretary Vinod Tawde in Delhi. Listen in to what they had to say a short while back.
Don't know which lobby and who are dominating, and I don't want to comment also. Once I had exited, I, I don't, I am a professional guy. Once I had exited a, a, a ideology, I don't want to make a abusive comments on anyone. So, but I can tell you that right now Congress is directionless. They don't know what to do. They are altogether in a wrong direction. Whether it is the silent acceptance of Sanatan Virodh, whether it is refusal to attend the Pran Pratishtha of Bhagwan Shri Ram, whether it is morning to evening Morning seven to late night twelve o'clock abusing wealth creators. That is not the, the I, I, I should say that is not expected from any political party. Forget about Congress or X or Y, any other regional party. So, as I told you, there are some things which is unpardonable, unnegotiable, where there will be no dilution in those things. And for me, that is number one is the Desh, Rashtra. राष्ट्र निर्माण में कोई व्यक्ति अगर अपना योगदान कर रहा है, उसका सुबह से शाम गालियां देने से राष्ट्र आपको माफ नहीं करेगा। Second point, the धर्म, the सनातन। सुबह से शाम सनातन धर्म को गालियां देते हैं लोग और आप मौन स्वीकृति देते हो, not acceptable.
Mister Vallabh, but today, uh, yesterday Sanjay Nirupam also said that there are there's a G S O which is working dominantly, and that is the reason why leaders are leaving
I don't know that you, as I told you, that Mister Nirupam had told you, I had written a letter.
their lobby.
I had written a letter. I doesn't want to make any comment over and above this letter. I don't want to make any comment because I had worked with them, and now abusing them is, is not something my sanskar or my parents had not taught me that thing, unfortunately.
But what led you led you leave the Congress party? Because you were attacking conglomerates, corporates, you know, from past one year.
As I told you, I was questioning the policies. I was not questioning a particular corporate or particular group. मैं नीतियों पर अपने सवाल पूछता था और आपने अगर मेरी कभी प्रेस वार्ता देखी हो तो मैं उस नीति पे क्रिटिसिज्म करने के बाद एक सकारात्मक सुझाव भी देता था that this is a this is something which is expected from a opposition party, constructive criticism, which is not happening unfortunately in the Congress party right now.
One last question. Congress is also alleging that you denied meeting Missus Sonia Gandhi several times in past one or two months.
Who?
Was it true?
Who?
The Congress leaders are.
See, they, I, you want me to comment on them, which I will never do.
But did you deny meeting Sonia Gandhi? Was that, was the rift and problem?
I, I don't want to comment anything. I, this is not good, na? You and me had worked together for five years, seven years, and now I am making unnecessary comments on you. Your ideology and my ideology is not matching. We should take our roots. But now after taking roots, I will saying you are good or bad. That is not my sanskar. Sorry.
Bharatiya Janata party को मैं महसूस करता हूं कि सचमुच समाज के हर वर्ग को साथ लेकर देश को मजबूत करने का नजरिया भारतीय जनता पार्टी के पास है। भारतीय जनता पार्टी अगर सनातन का समर्थन करती है तो मैं या उस कह नहीं पाया, मैं स्पष्ट कहता हूं कि इस दुनिया में सिर्फ सनातन धर्म मानने वाले लोग ही धर्मनिरपेक्ष हैं वही है सर्वधर्म समभाव में विश्वास रखने वाले। बाकी तमाम धर्म के लोगों का नजरिया तंग है और वो सिर्फ अपने अपने धर्म की बात करते हैं। भारत सनातन धर्म हमको सिखाता है कि विश्व का कल्याण हो और विश्व में तमाम जातियां, तमाम धर्म के लोग रहते हैं, जिसको फॉलो करती है भारतीय जनता पार्टी, मानवता की बात करती है, इसलिए मैंने भारतीय जनता पार्टी का साथ दिया।
कांग्रेस के नेता चाहे rahul gandhi हो, मल्लिकार्जुन kharge हो या इंडी गठबंधन के जो तमाम लोग हैं, सनातन पर लगातार टिप्पणी टिप्पणी।
इसलिए तो मैंने कहा है, मैंने कहा कि ये दुर्भाग्य है कि कांग्रेस जैसी ऐतिहासिक पार्टी, उसका जो नेतृत्व, वर्तमान नेतृत्व है वह भी कॉमनल है और उसके पहले जो नेतृत्व सोनिया जी का था वह भी कॉमनल था। क्योंकि कॉमनलिज्म का मतलब यही है कि अपने धर्म को वो सराहता हो और दूसरे धर्म को घृणा करता हो, तो ये दोनों से स्पष्ट हुआ है। निश्चित रूप से सनातन पर ये लोग खतरा करना चाहते हैं और देश को कमजोर करना चाहते हैं।
आप एक बात बात कर रहे हैं कि इटली ये लोग भेज देते हैं, राम मंदिर में भेजते नहीं।
यस, मैंने कहा मैंने कहा कि यही तो यही तो sonia gandhi का कम्युनलिज्म है कि एक तरफ इटली में जब होता है मदर टेरेसा का सेंटहुड का कार्यक्रम, तो उसमें क्रिश्चियन रिप्रेजेंटेटिव भेजती हैं और राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण आता है तो उसको ठुकराती हैं। यही उनका कम्युनलिज्म है।
And viewers, uh, the Prime Minister was in West Bengal today, where he held a rally, and there he has slammed the opposition for spreading rumors about the C A A. Let's go ahead and play out the important statements that Prime Minister Modi had made earlier today.
Bengal के विकास के लिए यहां B J P का मजबूत होना बहुत जरूरी है। B J P ही है जो यहां माताओं बहनों पर होने वाले अत्याचार को रोक सकती है। पूरे बंगाल ने, पूरे देश ने देखा है कि कैसे टी एम सी सरकार ने संदेश खाली के गुनहगारों को बचाने के लिए पूरी ताकत लगा दी। संदेश खाली की महिलाओं के साथ जो हुआ वो टी एम सी के अत्याचार की पराकाष्ठा थी। अब बी जे पी ने संकल्प लिया है कि वो संदेश खाली के दोषियों को सजा दिलवा कर ही रहेगा। उन्हें जिंदगी जेल में ही काटनी पड़ेगी।
बंगाल के विकास के लिए यहां बीजेपी का मजबूत होना बहुत जरूरी है। बीजेपी ही है जो यहां माताओं बहनों पर होने वाले अत्याचार को रोक सकती है। यहां पश्चिम बंगाल के गांव-गांव में लाखों बहनें सहायता समूहों से जुड़ी है। अब मोदी ने तीन करोड़ बहनों को, मेरी माताएं बहनें सुनिए, मोदी ने गारंटी दी है। इन्होंने राजवंशी, नामशूद्र और मतुआ साथियों की कभी परवाह नहीं की, लेकिन आज जब बीजेपी सरकार सीएए लेकर आई है तो ये अफवाहें फैला रहे हैं। मां भारती पर आस्था रखने वाले हर परिवार को नागरिकता देना ये मोदी की गारंटी है।
News much more coming up. Prime Minister hits back at uh, Mamata as she tries to fear monger on the C A A, says opposition making desperate attempts.
Hindu धर्म में शक्ति शब्द होता है। हम शक्ति से लड़ रहे हैं, एक शक्ति से लड़ रहे हैं।
इंडी अलायंस ने अपना घोषणा पत्र शक्ति को खत्म करने के लिए किया है। मैं इस चुनौती को स्वीकार करता हूं और मैं इन शक्ति स्वरूपा माताओं बहनों की रक्षा के लिए जान की बाजी लगा दूंगा।
After Ashok Chavan, Milind Deora, now Sanjay Nirupam has joined the list of loyalists exiting the Congress. All of them have one thing to say.
हमने तय किया था कि शिंदे साहब के नेतृत्व में मैं पार्टी छोड़कर उनका साथ देना चाहता हूं। मेरी जो राजनीति है, नकारात्मक राजनीति में मैं विश्वास नहीं करता हूं। मेरा जो विचारधारा है, मुंबई, महाराष्ट्र, देश की जनता के लिए काम करना।
जो केंद्रीय नेतृत्व जिसको आप कहते हैं, उनका अपने राज्यों के लीडरों के साथ कोई कम्युनिकेशन ही नहीं है। जो लोग कुछ पोस्ट पे बैठे हुए लोग हैं, उनके अलावा उनके हिसाब से कोई कांग्रेस का नेता है ही नहीं।
The Congress has dropped Sanjay Nirupam from the star campaigners list over alleged anti-party stand.
उनका पूरी तरह से फेलियर है ये। आज मुंबई में छह में से पांच के पांच सीट शिवसेना लेके निकल जा रही है और हमको एक भिखारी की तरह एक सीट दी जा रही है, तो यह कांग्रेस का अपमान है।
Days after Nirupam's ultimatum, Maharashtra Congress chief has proposed High Command to expel its loyalists.
उनका स्टार प्रचारक में नाम आया था, वो हमने कैंसिल किया है। और जिस तरह से उनके वक्तव्य आ रहे हैं, वो किसी की सुपारी लिए जैसे वक्तव्य कर रहे हैं और इसलिए उनके ऊपर शिस्त भंग की कार्रवाई की जाएंगी। आज उनके ऊपर कार्रवाई आज या कल में हो जाएगी।
क्या पार्टी से निकाला जाएगा? पार्टी नोटिस दिया जाएगा पहले?
कार्रवाई होंगी, कोई नोटिस नहीं है, on the spot.
Nirupam was quick to take cash.
Viewers, welcome back. We are live and breaking. Mamata has fear-mongered on C A A just ahead of Lok Sabha polls. Now, while addressing a rally in Cooch Behar, she accused the B J P of peddling lies on the C A A. She added that as soon as the people submit name for registration, they will be declared Bangladeshi. Well, let's go ahead and play out that statement.
ভোটের আগে ক্যা ক্যা করে চিল্লাচ্ছে, মনে রাখবেন, ক্যাটা হচ্ছে মাথা মাছের আর লেজাটা হচ্ছে এনআরসি। এখন কি বলছে? পুরোহিত লিখে দিলেই হবে, কোন আইনে আছে? মিথ্যে কথা বলার আর মানুষকে বঞ্চিত করার একটা লিমিট থাকা উচিত। পুরোহিতরা পুজো করেন, পুরোহিত কি করে জানবেন? তার বাবা মা বাংলাদেশে, তাদের জন্ম সার্টিফিকেট নিয়ে আসতে হবে। আর যখনই আপনি নাম লেখালেন, সঙ্গে সঙ্গে আপনি বাংলাদেশি হয়ে গেলেন। অর্থাৎ আপনি লক্ষ্মীর ভান্ডার পাবেন না, আপনি কন্যাশ্রী পাবেন না, আপনি ভোট দিতে পারবেন না, আপনার নাগরিক অধিকার থাকবে না, আপনার সরকারি অধিকার থাকবে না। এটা ভালো না খারাপ নিজেরা বুঝে নিন।
Much more coming up on the other side. Big setback for Congress. Third high-profile exit from Congress in two days as Gaurav Vallabh joins the B J P.
Amity has been ranked India's number one private university for the eleventh year by India Today, a testimony to Amity's world-class education whilst imbibing values and sanskars in students.
Indie alliance वाले लोग बार बार जानबूझकर हिंदू धर्म का अपमान करते हैं। इनका हर बयान बहुत सोचा समझा हुआ होता है।
Arunachal China का हिस्सा है, वो कभी था ना कभी रहेगा।
मैं आपके घर का नाम बदल दूं तो मेरा घर बन जाएगा क्या?
अरुणाचल इंडिया का पार्ट है और हमेशा रहेगा।
अरुणाचल प्रदेश भारत का स्टेट है, पहले भी था, अभी भी है, आगे भी रहेगा।
हम इंडियन है और इंडियन ही रहेंगे।
चाइना से हम बातचीत करते हैं। आज भी चाइना ने अरुणाचल के तीस जगहों के नाम बदल दिए। सात साल में ये चौथी घटना है। खुद भारतीय जो एक्टिविस्ट है, पर्यावरण एक्टिविस्ट सोनम, उन्होंने भी बोला कि लद्दाख के कई इलाकों पे चीन कब्जा कर रहा है। ये दोनों राज्य, जो दोनों जगहों को लेकर आपकी क्या कहना है?
मैं देखिए, ऐसा है, अगर कोई मैं आपके घर का नाम बदल दूं तो मेरा घर बन जाएगा क्या? अरुणाचल प्रदेश भारत का स्टेट है।
भारत माता की, भारत माता की। ये पहला ऐसा चुनाव है जिसमें सारे भ्रष्टाचारी मिलकर भ्रष्टाचार पर कार्रवाई रोकने के लिए रैली कर रहे हैं। डी एम के और Congress two sides of the same coin है। डी एम के और कांग्रेस का मतलब है बिग करप्शन। डी एम के और कांग्रेस का मतलब है वन फैमिली रूल।
देश के अंदर आ, कुछ प्रवृत्तियां चलती रहती हैं देश विरुद्ध, वो कुछ देश उनको आसरा खुलेआम देते हैं। कनाडा, पाकिस्तान की तो मैं बात ही नहीं करूंगा, लेकिन कनाडा
चलिए, हमारी चिंता कनाडा के साथ ये है, उन्होंने ऐसे ऐसे विचारधाराओं और ताकतों को जगह दी है और इनको आप अपने राजनीति में शामिल करोगे तो ये आपका भी बहुत भारी नुकसान होगा।
कुछ ऐसा भी है कि हम लोगों के विरुद्ध, यानी कि देश के अंदर आ, कुछ प्रवृत्तियां चलती रहती हैं देश विरुद्ध, वो कुछ देश उनको आसरा खुलेआम देते हैं। आ, कनाडा, पाकिस्तान की तो मैं बात ही नहीं करूंगा, लेकिन कनाडा और यू के अभी काफी हद तक उसमें सुधार आया है, लेकिन फिर भी एक्टिविटीज हमारे देश के विरुद्ध वहाँ काफी कुछ हैं।
चलिए,
तो हमको आप डील तो कर ही रहे हैं, लेकिन थोड़ा हमें थोड़ा लाइट दें उसमें कि किस तरह से उनको आप डील करते हैं।
नहीं, जो आप कह रहे हैं वो आप ठीक ही कह रहे हैं कि क्योंकि आपने उदाहरण कनाडा का लिया। हमारी चिंता कनाडा के साथ ये है कि उनके अपने राजनीति में उन्होंने ऐसे ऐसे विचारधाराओं और ताकतों को जगह दी है जो हमारे खिलाफ तो हैं, पर हम उनको कहते हैं कि भाई आपके लिए भी ये काम नहीं आएंगे कि आप अगर ऐसे लोगों को बसने दोगे और इनको आप अपने राजनीति में शामिल करोगे तो ये आपका भी बहुत।
Sanjay Nirupam tells it all in an interview with Arnab, says grand old party paying the price of power tussle between Rahul and Priyanka camps. Robert Vadra enters electoral fray, announces candidacy from Amethi, says people desperate to have me. Congress battles mass exodus as three top leaders quit party in a span of forty-eight hours, but Vadra steps in now. Hema Malini and Locket Chatterjee face sexist slurs at the hands of indie leaders after Kangana Ranaut. Prime Minister hits back at Mamata as she tries to fearmonger on C A A, says opposition making desperate attempts. The battle for Wayanad intensifies, left ups the ante, launches Congress has failed in the attack. <coughs> Good evening and welcome, friends, to this uh, Thursday, seven p m biggest story tonight. Remember, friends, the biggest story today, as the news cycle panned out, is the self-destruction mode that the Congress party has really gone full throttle on, full paddle on. In the morning, we saw Gaurav Vallabh switching from the Congress to the B J P. Remember, Gaurav Vallabh is someone who's seen or was seen as a think tanker within the Congress party on economic issues. He was someone who was uh, the poll in charge of Mallikarjun Kharge in the Congress party's president's elections. He was someone who was very vocal on economic issues, critiquing the B J P government led by Prime Minister Modi. Today, he has moved out of the Congress, gone to the B J P and says that he was very unhappy at the manner in which the Congress party disowned its own policies on liberalization, polarization and globalization. As if this was not enough, we had Sanjay Nirupam coming out And taking on the Congress leadership for the bankruptcy of leadership, in fact. And then the icing on the cake, Robert Vadra has announced that he is going to contest from Amethi. Is this the best answer Congress can give in twenty twenty-four to the juggernaut of Narendra Modi? And amid all this self-destruct reports on the Congress party that came in through the day, we had the Congress party rocked by allegations of inappropriate conduct and appeasement politics by their own ally in Kerala. The C P I and the C P I M saying that the Congress, in the roadshow of Rahul Gandhi during the filing of nomination papers yesterday, did not use its own party's flags because they did not want I U M L, one of their allies, to use its. The reason is I U M L has a green flag which resembles that of Pakistan, and the Congress party thought that this might boomerang. Let's look at the ground report on what's happened in Kerala. Then I come back on the other side with a live as well from our reporter in Thiruvananthapuram.
Rahul Gandhi's big rally goes to file nomination in Wayanad. A visually stark contrast from the recent Bharat Jodo Nyay Yatra. Even allies I U M L and S D P I, while present at the rally, failed to register presence. A contrast to Rahul's previous rallies. This amidst a row over the radical S D P I backing Rahul in Wayanad.
मित्रों, एक और बेंगलुरु में धमाके हो रहे हैं और दूसरी ओर अभी अभी मुझे खबर मिली कि कर्नाटक में एसडीपीआई को एसडीपीआई ने कांग्रेस को समर्थन दिया है।
The question that arises is, why is it that the two parties are not waving their flags at this important poll event? Bureau Report, Republic T V.
All right, uh, imagine the scale of the tragedy that uh, the left, the communist parties are in fact accusing Rahul Gandhi of appeasement politics, or the Congress party or of, of appeasement politics. Joining me, Ashwin, uh, live from Thiruvananthapuram. Ashwin, uh, I mean, uh, do you look at the irony that uh, the Chief Minister of Kerala, Pinarayi Vijayan, holds a mirror to the Congress party on appeasement politics and not the B J P, in fact, to begin with? The B J P, of course, picked it up. But uh, what is, what is going to be the consequence of this on the ground in Kerala? You think that this might help the B J P in any manner? Please uh, unravel for us the political implications of this uh, decision of the Congress party, or a measure taken by the Congress party of avoiding I U M L green flags, and for doing so, appeasing the I U M L by not using their own flags as well.
Uh, well, Abhishek, uh, one thing which is constant with the left and the Congress in the state of Kerala is their ability to appease, uh, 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 appease the minority. Uh, and for a very long time, in fact, the Cong- the left has been trying to woo the I U M L into their fold. Now, what the, essentially this, uh, when this, uh, for the first time, when Congress, instead of using, uh, uh, the flag of I N C as well as of the ally, which we have seen several times, uh, in fact, even in the recent past, when they took, they took that out and instead used placards which has got the image of Rahul Gandhi and, uh, the I N C logo. What essentially happened is that the left has also come in to say that, you know, you see how, uh, I U M L is being insulted, uh, in within the ally itself. So there is a, uh, although we say there's an Indie alliance, in fact, what we see is that, um, uh, it's a complete mockery of the alliance itself, where the left is trying every bit, uh, to, to take, uh, I U M L into their fold. That is number one aspect, Abhishek. The second aspect is that the Congress leader, one, Ramesh Chennithala himself came forward to say that from now on, that's a new strategy that has been adopted by not using the flag, and that's a new election strategy. And that is what the Congress stance is all about, saying that there is no need for a flag for that matter. However, what is interesting is the fact that the I U M L has kept quiet. In fact, I did speak to some of the I U M L on the ground, some of the workers. What they are saying, they are saying that they don't, they are trying to hush it up. They don't want to create any more uh, fissures within the India alliance. And even the I U M L is quite confused. Some of the leaders of the district leadership in I U M L is quite confused about what stance to take over this matter.
Okay.
But what they are trying to say on, on, on uh, say is that this is all fair and fine. But we know that is not the truth. Abhishek. But we know that is not the truth. Abhishek.
All right. Thank you so much, uh, Ashwin, uh, for those uh, details. Uh, but uh, we stay with the story.
Earlier in the day, my colleague Shawan Sen spoke to Rahul Gandhi's uh, rival in Wayanad, Annie Raja of the Communist Party of India. She is someone who has been uh, associated with the Con- Communist Party for long. And remember, in Delhi, the Communist Party happens to be an ally of the Congress in the larger India alliance. But there in Wayanad, the Communists are contesting against Congress and Congress against Communists, something which was made an issue of the Communists by the Communist Party by saying that if Congress wants to fight the B J P, they should leave Kerala and Rahul Gandhi should not be contesting from Wayanad. Let's listen into what Annie Raja, the rival of Rahul Gandhi in Wayanad, told Shawan Sen.
We have a very special guest uh, joining us, C P I candidate from Wayanad, Miz Annie Raja is uh, joining us. Miz Raja has got a political experience of forty-five years and over. An interesting turn is now taking place in the Wayanad constituency as she is pitted against uh, Congress candidate Rahul Gandhi. Miz Annie Raja, thank you very much for speaking to Republic T V. Let me straight away begin by asking you, are you in alliance with the Congress party or not?
Here in Kerala, the contest is between U, uh, uh, C P I M-led Left Democratic Front and Congress-led uh, United Democratic Front. The contest is between L D F and U D F. So there is no question of uh, alliance with the Congress uh, uh, as far as uh, my candidature or my party or my left front is concerned.
But Miz Raja, there are at least two constituencies, Thiruvananthapuram and the constituency from where you are contesting. You have uh, fielded candidates from your party pitted against the Congress. Many would essentially wonder that how exactly are you saying that the C P I is part of the India bloc? If you're fighting against the Congress, how are you part of the India bloc?
Actually, you should uh, know that uh, in Kerala there are twenty parliamentary constituencies, and all the twenty parliamentary constituencies, the candidates of Left Democratic Front, that is L D F, is contesting against uh, Congress-led U D F. It is not only Wayanad or in Trivandrum. So this is number one. Number two, well before the schedule, announcement of the schedule of the, uh, the, the upcoming election, the Left Front L D F has announced its uh, candidate, candidates for all the twenty constituencies, and uh, we as candidates, we have started our work much, much before the announcement of the election. So after that, very late only the Congress-led U D F has announced its candidates, and unfortunately it is because it, uh, Mister Rahul Gandhi. Last time also he came here, he defeated uh, uh, our candidate, the Left Front candidate here in Wayanad. So it was Rahul Gandhi who came and uh, he is fighting against the left front here. And the left front, you are saying that the parties in left front, whether it is C P I or C P I M, we are all part of the India Alliance at the national level. And alliance means adjustments.
So,
Congress should have been thought of all these things. Congress actually has given a weapon in the hands of B J P and the Prime Minister to beat us, to attack us, and the all responsibility, complete responsibility lies with the Congress national leadership, and uh, Mister Rahul Gandhi cannot escape from his uh, responsibility.
but Miz Raja, but Miz Raja, same allegations can be leveled against you by the Congress party that you are playing into the hands of the Bharatiya Janata Party by fighting the Congress in the state of Kerala. Same goes for Mamata Banerjee in the state of West Bengal, where they're fighting against the Congress party. So effectively, aren't you playing into the hands of the Bharatiya Janata Party? Always we thought that your enemy number one was the B J P, but it turns out that your enemy number one is not B J P, but the Congress.
No, no, no. Look, uh, you should understand the political uh, uh, equations in Kerala. At the very beginning of India Alliance formation, this uh, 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 the, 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 uh, uh, in Kerala, uh, the political alliance is uh, alliance about uh, in Kerala's political alliance, that is uh, Left Democratic Front and uh, U D F. This uh, uh, equation is there for such a long time, and at the very beginning of the formation of India Alliance, these issues were very thoroughly discussed in that all those meetings, and all the parties have agreed to continue this equation in Kerala and uh, for fight the election as Left Front as well as U D F. So this is an agreed, uh, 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 agreed uh, position, and based on that we are contesting here.
So are you suggesting,
And again,
Miz Raja, are you suggesting that the Congress has backstabbed the left front? Because you are suggesting that there was an agreement reached upon by which the Congress would not, would not have entered the front in Kerala, and in the state of West Bengal, perhaps they wouldn't have gone against the Trinamool Congress. Are you and the Trinamool Congress essentially suggesting that it is the Congress which has failed the seat sharing?
no, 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 again, again, now I will speak for my party and my Left Front. I don't know what is happening in uh, West Bengal, and I won't speak for uh, uh, Mamata Banerjee and her party. What you are, uh, whether you are uh, uh, refusing to understand the political, uh, eco uh, political situation in Kerala or the political electoral adjustments in Kerala, what I am trying to say, All the states, no, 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 just listen to me.
Ma'am, Miz Raja, I'm very well aware.
In all the seats in Kerala, all twenty seats, the fight is between uh, uh, Left Front and uh, the U D F, which is uh, uh, led by Congress. So there is no question of one particular. Here what is happening? In spite of uh, declaring the candidature of Left Front and uh, in spite of repair, the starting their campaign, electoral campaign, Congress has again, once again, uh, put uh, Ra- Mister Rahul Gandhi as their candidate to, to fight against uh, the uh, left parties here. So it is for the Congress to tell the country and the people which is their bigger or larger enemy, biggest enemy in this election. Is it for Rahul Gandhi? For Rahul Gandhi is concerned, it is just to win an election or a seat, simply a seat, or to defeat or fight and defeat the fascist forces which are uh, uh, trying to uh, throw our uh, constitution even into the dustbin, and which is your larger enemy.
So do you believe, so do you believe, your party, does it believe that uh, the Congress has betrayed India bloc?
I must say that uh, Congress, uh, uh, Congress is not, uh, I, I am, I am uh, afraid to, or I believe that uh, Congress is not serious about the current political situation in this country and the, and the challenges uh, uh, thrown by the fascist forces. Congress is not serious about that. They want some people to be get simply get elected and uh, they should be there in the parliament. For that, to get in, get elected from a, any one seat, Rahul Gandhi could have contested from Telangana, he could have contested from uh, Tamil Nadu, he could have contested from uh, uh, Karnataka. All these places, we are in alliance with the Congress. So he could have very well contested uh, from there. Here, uh, in spite of agreeing to contest in, with, uh, in, in, uh, in the present uh, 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 formations, Rahul Gandhi came as a, he is a national leader, he is as a leader of the National India Alliance, but he came and fighting against the left front. So it is for the Congress. I, I, if uh, Congress is betraying the India Alliance, all that Congress needs to answer, and he, they will have to give an explanation. They owe, uh, the people uh, need to hear from the, uh, from the Congress on this. It is not for us to explain. It is for the, uh, the Congress, it is for Rahul Gandhi, and they should and he should explain why, what is the politics of Congress, uh, which uh, this election uh, uh, they are fighting, with which they are fighting.
Miss, Miss Raja, with my limited understanding, the very fact that someone mm-hmm. with your political stature has been fielded against Rahul Gandhi only goes on to indicate that uh, the left front was extremely serious in defeating the Congress, at least in Kerala. Was there a moment that where your party or the left front had actually reached out to the Congress saying that you need to back off, but the Congress communicated that they are not going to back off, they are going to fight you? Was there any communication between the Congress, with the Congress party asking them to withdraw?
No, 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 no. In, in, on many, many occasions, the left front leaders, why only left front leaders? Even many of the uh, Muslim leaders, very reputed intellectuals, this is what I understand. I saw one letter also, uh, uh, requested uh, Mister Rahul Gandhi not to contest from Wayanad because the, the, the uh, current political situation demands more people to fight against uh, fa this fascist uh, government at center. Then we need more people in, in the inside parliament who can fight uh, and uh, uh, who can defeat the uh, fascist forces together. That is what even left leaders, many of the leaders, uh, many a time has uh, sent messages openly, uh, sent messages to the, conveyed the fact that Rahul Gandhi should not contest. He has a, a, a democracy, he can contest from anywhere in this country. That is not the question. But as a leader of the uh, India Alliance and as the national leader of the Congress, uh, if he contests from uh, Kerala, that will give a, a wrong message to the people, and that will be used as a weapon by the B J P, R S S and the Sangh Parivar.
Was he,
That is why we, well in advance, well in advance, all our leaders uh, openly uh, conveyed this to the Congress and Rahul Gandhi.
is it, is it, one final question that I want to ask you, Miz Annie Raja, is that there was a development that took place in Wayanad yesterday. After the nomination was filed by Rahul Gandhi, there was a roadshow that was carried out. And it turns out here in the national capital that we are given to understand that the Congress was not using their own flag because there was a request that came in from the I U M L. Congress had told the I U M L that do not use your flag because it could be misrepresented as the Pakistani flag. Many are now going to make that allegation that is this some sort of an appeasement politics that is being carried out, at least in Wayanad, by the Congress and by the I U M L.
That is the impression uh, sending out by the Congress by not holding their own flag and as well as their partner uh, uh, parties, the Muslim League and other parties' flags yesterday while he uh, or uh, he was uh, uh, going to file the nomination and in that roadshow. Last, last election, what happened? Muslim League, all these people had their own flags. And Muslim League, of course, their flag is in uh, green color. And uh, the uh, Sangh Parivar organizations accused uh, or, or they uh, uh, send out a false narration saying that uh, uh, the Congress is uh, uh, supported by, the, by Pakistan. That is why all the green flags. So instead of fighting out and, uh, and safeguarding the right of that political party, Muslim League, to hold their flag, and uh, at, uh, instead of uh, uh, surrendering to the fascist attacks, they simply asked them also not to use their flag, and the Congress decided not to hold their flag. So this is, if uh, uh, the, what is the message party is trying to, the, uh, the Congress party, which is leading the U D F in Kerala, what sort of a message they are sending out? It is, if uh, people say that they are surrendering before the fascist forces, you, uh, you cannot, uh, uh, you cannot say that, oh, people are saying such false thing. If people doubt like that, you cannot accuse the people who doubt uh, like that. So this is what Congress uh, should think. Congress should understand the, the extent or the, the speed with which the fascist forces are moving towards making this country as a, as a, a Hitlerian state and a Hindutva, Brahminical Hindutva Rashtra.
Do you believe that Congress is capable of running an alliance right now, taking the India bloc together? Are they capable?
No, they, they, they are there. They are a pan-India party, and uh, I, I don't doubt their capability or anything. But their politics sometimes, they, uh, uh, they show the weakness of uh, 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 their uh, uh, weakness is expressed uh, in such a, uh, such manifested in such a uh, uh, such way that, that like uh, uh, avoiding their holding their flag, they are uh, refusing to hold their flag, or uh, not allowing the other partner or parties uh, not to hold their flag. So these are all uh, occasions to assert our uh, our constitutional right and our democratic right. This is our democratic right and it is our party's flag. We will hold it. Any attack comes from any fascist forces, we will fight it out. That should be the attitude, and Congress failed to show that fighting spirit against uh, fascist forces yesterday. It is unfortunate.
Thank you very much, Miz Annie Raja, for joining us on This Is Exclusive. Uh, Annie Raja, candidate of uh, the C P I from Wayanad constituency, hitting out at the Congress uh, party Clearly sending out the message that it is the Congress party which should have acted in a much more responsible manner. Thank you very much.
Amity has been ranked India's number one private university for the eleventh year by India Today, a testimony to Amity's world-class education, whilst imbibing values and sanskars in students.
Congress को जब से कर्नाटका में मौका मिला है तो इन्होंने कर्नाटका को अपना A T M बना दिया है।
We're under Valkesh. We're under Valkesh.
Pakistan और बांग्लादेश से जो शरणार्थी आए हैं, कांग्रेस इन लोगों को नागरिकता देने का विरोध कर रही है। कांग्रेस कितना भी घोर विरोध करे, इन लोगों के पास मोदी की गारंटी है।
Welcome back, ladies and gentlemen. Time now for the nation's sharpest opinion. Rahul Gandhi has got headline-worthy support. He has managed to have the support of the S D P I in Kerala. Do you know who the S D P I is? The political wing of the P F I. His own ally, the left, is fighting him. Now, ladies and gentlemen, when the P F I was banned by the Modi government, I had said and I maintain that the S D P I should also be banned. The whole world knows the links between the S D P I and the P F I, that the S D P I is an extension of the now banned Popular Front of India, the radical fanatic, fanatic terrorist organization. And I had said then and I maintain today that we cannot be giving legitimacy to the S D P I. They should not be allowed to take part in the elections. It's like saying that the Lashkar-e-Toiba is a terrorist group, but Hafiz Saeed's J U D is a philanthropic group. But ladies and gentlemen, the S D P I's record in Kerala with regard to alleged attacks on political workers, on allegedly spreading ground hate against its ideological opponents, is very well documented. Then why does a man who claims to be running a Mohabbat ki dukaan need the support of the S D P I? Can't Rahul Gandhi win one Wayanad seat on his own without the involvement and tacit support and backing of groups like the S D P I? Will you vote for the Congress party after this anywhere in the country? Would you not ask yourself, is this the party that is taking the support of the S D P I in Kerala? Are these the same people who brought the house down on Sadhvi Pragya's candidature in two thousand nineteen? The dangerous trend of taking support from the S D P I, taking support of those who linked to organizations banned for being a national security threat, deserves an answer from the Congress party. It is not an issue going away. We won't let it go away.
Hindu धर्म में शक्ति शब्द होता है। हम शक्ति से लड़ रहे हैं, एक शक्ति से लड़ रहे हैं।
इंडी अलायंस ने अपना घोषणा पत्र शक्ति को खत्म करने के लिए किया है। मैं इस चुनौती को स्वीकार करता हूं और मैं इन शक्ति स्वरूपा माताओं बहनों की रक्षा के लिए जान की बाजी लगा दूंगा।
Arunachal China का हिस्सा है, वो कभी था ना कभी रहेगा।
मैं आपके घर का नाम बदल दूं तो मेरा घर बन जाएगा क्या?
अरुणाचल इंडिया का पार्ट है और हमेशा रहेगा।
Good evening. You're watching Superfast fifty at half past seven. I'm Suesha Sawant, beginning with the first story. During his public rally in Bihar's Jamui, Prime Minister Narendra Modi launched a scathing attack at the opposition, saying Congress and R J D have tarnished the name of the country in the world during their government. He further said that B J P and N D A only have one goal, and that is to build a prosperous Bihar and a developed India. Prime Minister Modi slammed T M C government for protecting the accused in Sandeshkhali case and said that only B J P can stop atrocities against women in West Bengal. He added that B J P had resolved to ensure punishment of the accused in Sandeshkhali incident.
Bengal के विकास के लिए यहां B J P का मजबूत होना बहुत जरूरी है। B J P ही है जो यहां माताओं बहनों पर होने वाले अत्याचार को रोक सकती है। पूरे बंगाल ने, पूरे देश ने देखा है कि कैसे T M C सरकार ने संदेश खाली के गुनहगारों को बचाने के लिए पूरी ताकत लगा दी। संदेश खाली की महिलाओं के साथ जो हुआ वो T M C के अत्याचार की पराकाष्ठा थी।
कौन है ये, कौन टीपी चला? And while Prime Minister Modi said that for decades the Congress gave the slogan of Garibi Hatao, but it is the B J P government that has alleviated twenty-five crore people from poverty in the last ten years. He further said that this has been possible because B J P's niyat is right. Prime Minister Modi hit out at T M C government over its refusal to implement central schemes in West Bengal. He said that B J P wants to establish a medical college in every district of the country, but T M C government is not allowing it.
Days after his posters emerged in Amethi in Uttar Pradesh, Robert Vadra hinted at his political entry. He said that the final decision will be taken by the party leadership, but he is ready to contest if he is fielded and has already started his campaign. He said that even people in Amethi expect him to make his electoral debut. Robert Vadra said that he wants Priyanka Gandhi Vadra to become an M P. He added that if Priyanka wants, she can contest from Raebareli. Robert Vadra hit out at B J P for misusing central agencies against the opposition. He accused the B J P of freezing Congress party's accounts and said that this is not the way to govern the nation. In an exclusive interview with Republic, former Congress leader Sanjay Nirupam hit out at the Congress party. He said that Robert Vadra's entry into politics will spiral the Congress down further. Former Congress leader Sanjay Nirupam also said that there are several internal lobbies in the Congress party and each of them has their own coterie. He said that there is a big power struggle within the Congress party and there is no unit, unity internally. B J P Lok Sabha candidate from Mandi, Kangana Ranaut, said that voting for Kangana Ranaut means voting for Prime Minister Modi. She also said that we have to get over the foreign mindset that was set by previous governments and support Modi. Congress leader Randeep Surjewala stoked a massive controversy after he had made a sexist remark against Hema Malini. His misogynistic comments came day after Congress leader, actually several days after Congress leader Supriya Shrinate had passed derogatory statements against Kangana Ranaut. On Randeep Surjewala's statements against her, B J P M P Hema Malini said that Congress only targets popular faces because targeting the unpopular ones do not do them any good. She added that opposition must learn to respect women from Prime Minister Narendra Modi. B J P M P Sudhanshu Trivedi condemned Randeep Surjewala and called it a new law to disrespect and demean the dignity of women in Indian politics by the Congress party. He said that it is the mindset of the Congress party that they keep saying ill about women. B J P leader Shaina N C called Congress an anti-women party. She said that Congress is a male misogynistic dynastic party which uh, does not empathize with the changing roles and changing avenues of women in India, and added that Congress is, a, is way behind time and women of the country will vote against it.
N C W denounced the remarks made by Randeep Surjewala against Hema Malini, calling the remarks misogynistic and outrageous. N C W Chief Rekha Sharma wrote to the Election Commission of India urging immediate action against Surjewala. Former Congress leader Gaurav Vallabh joined B J P in the presence of B J P General Secretary Vinod Tawde today. This comes after he tendered his resignation from the Congress party. After joining B J P, Gaurav Vallabh slammed the Congress party and called it directionless. He said that he was neither able to raise anti-Sanatan slogans nor abuse the wealth creators of the country while in Congress. After he was expelled by Congress yesterday, Sanjay Nirupam called Congress a scattered party and said that the leaders of the party called the party's ideology directionless. Former Chief Minister B S Yediyurappa confidently said that H D Kumaraswamy will win the Mandya Lok Sabha seat with a big margin and defeat Congress's star Chandru. He further said that N D A will win all the twenty-eight Lok Sabha constituencies in Karnataka. Rouse Avenue Court reserved an order on interim bail of B R S leader K. Kavitha for Monday. She has sought interim bail on the grounds that her son has exams. She is in judicial custody for her alleged role in the Liquorgate scam. Her regular bail application will be heard on the twentieth of April. While addressing the public meeting in Dehradun, B J P National President J P Nadda said the definition of politics has changed and now no person can win by doing politics of caste, separatism or appeasement. He added that only politics of development will now work. Karnataka Deputy Chief Minister D K Shivakumar said that Congress party will create history by winning more seats from Karnataka. He sounded confident and added that Congress will beat the N D A in the upcoming polls. Union Minister Smriti Irani said that Rahul Gandhi is taking support from P F I's political leadership and added that Gandhi has falsified his oath to the Indian Constitution when he took support from political leadership of P F I for elections. Congress leader Pappu Yadav is all set to contest from Purnia in Bihar. This comes after he announced his decision to file his candidature as an independent candidate. The move could stir up trouble in the Indie bloc in the state as Congress and R J D recently clinched a seat-sharing deal as part of the former set-aside Purnia for the latter.
Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal's wife Sunita Kejriwal issued a video statement on behalf of him for the M L As of Delhi. Arvind Kejriwal had urged all the M L As to visit their areas every day and discuss people's problems and sort them out. Congress Parliamentary Party Chairperson Sonia Gandhi took oath as Rajya Sabha M P today. She was elected from Rajasthan. This is Sonia Gandhi's first stint in the upper house. thirteen other members were sworn in along with her. A A P M P Sanjay Singh, along with his wife and party workers, visited Rajghat to pay tribute to Mahatma Gandhi. Singh was released from Tihar jail on bail yesterday after six months in the Delhi excise policy case. Samajwadi Party leader Sunita Verma filed her nomination from Meerut Lok Sabha seat in Uttar Pradesh today. She will contest against B J P's Arun Govil in the parliamentary seat. The Rouse Avenue Court reserved an order on uh, for, for framing of charges in sexual harassment case against B J P M P Brij Bhushan Sharan Singh for the eighteenth of April. The case was lodged after women wrestlers filed a complaint against him. N C P S C P M P Supriya Sule, along with leaders of M B A from Pune, held a protest in front of M S E B office in Pune against the state government for hike in electricity tariff. A six point three magnitude earthquake hit Japan a day after Japan was rattled by another earthquake. There were no immediate reports of damage or injuries after the earthquake, whose epicenter had a depth of forty kilometers and which was also felt in Tokyo. Taiwan's emergency services continued its search and rescue operation at the scene of a partially collapsed building at the epicenter of earthquake zone in Hualien City. Meanwhile, at least nine people have been killed and dozens of others stranded in the natural disaster. Spanish Prime Minister Pedro Sanchez called out his Israeli counterpart, saying that the statements made by Netanyahu following the killing of seven aid workers were insufficient. Spain has sought more clarification on the incident, which Israel has described as misfire in Rafah. Australian Prime Minister Anthony Albanese has demanded accountability from Israel on killing of an Australian aid worker in the recent airstrike in Gaza. Albanese slammed Israel for its actions, saying that Netanyahu and his government were contradicting their own stance that they would protect lives in Gaza.
U S State Department has urged Israel to conduct a swift investigation and provide more protection for aid workers delivering food in Gaza. The victims in the recent alleged misfire include a U S Canada dual citizen and citizens of Australia, Poland and the United Kingdom. U N Special Representative for Children and Armed Conflict has raised an alarm that children across the world living in conflict zones are being denied humanitarian assistance and their rights are being violated. She said that a survey in twenty twenty-four itself shows an exponential growth in such cases, which displays a blatant disregard for international laws. The Peruvian Congress endorsed the presidential cabinet to support President Dina Boluarte to remain in office. This comes as Boluarte faced an impeachment motion after Attorney General's office announced an investigation for illegal enrichment. European Council President Charles Michel is on a visit to Romania to meet several European leaders to discuss the bloc's strategic agenda for the next five years. Also saying that discussions would be crucial in providing a strategic steer for the twenty-seven nation E U bloc. Italy's parliament rejected a no-confidence motion against Minister Matteo Salvini. Salvini, a deputy premier and transport minister in the current Giorgia Meloni coalition government, faced heavy criticism by opposition parties for his alleged pro-Russian sympathies. The Ecuadorian army reported that officers on patrol clashed with a group of illegal miners in Amazonian region, killing one individual and detaining six others. Officials reported to have seized ammunition and makeshift rifles as well as excavators. French President Emmanuel Macron dismissed Russian Defense Minister Sergei Shoigu's uh, remarks suggesting Ukraine and France were involved in last month's deadly Moscow concert hall attack as ridiculous. Hungary's foreign minister said that his country would oppose any NATO proposal which would lead to an escalation in conflict between Ukraine and Russia. He said that Hungary will avoid direct conflict between NATO and Russia in the period to come. U S Secretary of State Antony Blinken met with Ukrainian Foreign Minister in Brussels on the sidelines of a NATO summit where members were discussing Ukraine's potential accession to the alliance. Blinken told reporters that support for Ukraine remains rock solid.
Just two days after being sworn in as Senegal's new president, Faye attended an Independence Day ceremony. His victory came at the last minute after an unsuccessful attempt from former President Macky Sall to delay presidential elections in February. Polish President and Prime Minister called on Israel to pay compensation to the family of a Polish aid worker who was killed in Gaza as a matter of responsibility and decency. They also demanded from Israel detailed explanations of what happened and why. Veteran filmmaker Subhash Ghai has confirmed that K G F actor Yash will be a part of the Ramayana film that also stars Ranbir Kapoor. Sunny Deol is also set to play a part in the film, projecting the role of Lord Hanuman. The famous action and sci-fi franchise Matrix is returning with its fifth sequel three years after the fourth film hit the th- theaters. Confirming the news, Warner Brothers said that this film will not star Lana and Lily as directors. Christopher Durang, the renowned playwright celebrated for his wit and comedic genius, died at the age of seventy-five. Durang was known as one of the most prominent figures in American theatre in the nineteen eighties and nineties. His legacy as a playwright, lyricist and educator remains immeasurable. Hard rock quartet Kiss have sold their catalog, brand name and I P to Swedish company Pophouse Entertainment Group. The deal is estimated to be over three hundred million dollars. Fans can expect a biopic, a documentary on Kiss in near future.
Amity has been ranked India's number one private university for the eleventh year by India Today, a testimony to Amity's world-class education whilst imbibing values and sanskars in students.
The Aam Aadmi Party has tried to make the visual of its M P, Sanjay Singh, coming out of jail look like an exoneration on Liquorgate. It is not. It is not an exoneration on Liquorgate. Liquorgate is a very serious scam. There are serious cases against a lot of top A A P leaders, including Kejriwal and Manish Sisodia and a lot of other A A P leaders. And the Supreme Court has itself acknowledged that Liquorgate, the liquor scam has happened, that the scam is a truth. But having said that, and our producers can run the visuals of Sanjay Singh coming out of jail. And my direct question tonight is this, and the B J P needs to think about it.
Are these the visuals the B J P needs at this stage? Till fifteen, twenty days back, there was no talk of A A P. The talk was only about how, especially after the Ram Mandir inauguration, the B J P would sweep the elections. Personally, I think the B J P will sweep the elections, no doubt about it. But in an otherwise issueless election, willy-nilly, the A A P has become an issue at a time where Arvind Kejriwal was seen to have failed in his national ambitions. When the A A P lost state after state after state, it was not doing well politically. When the governance in Punjab was not good, the recent public conversations on Arvind Kejriwal are more than should have been from a B J P perspective. Viewers, politics is about setting the narrative. The narrative has been with the B J P. Now this, in recent days, B J P versus A A P, A A P versus B J P, B J P versus A A P, A A P versus B J P. Narrative is not good for the B J P. At this stage, the B J P, in my view, is spending too much time confronting the A A P on a daily basis, because the A A P is a party effectively limited to two states and not even one Lok Sabha M P in Parliament. The arrest of Kejriwal has catapulted the A A P into pole position as far as national conversation is concerned after the B J P. Tonight, therefore, we need to look at this. And therefore, tactically and strategically, I have a pure A A P versus B J P debate on top tonight. Whether or not the A A P leaders get convinced, the fact of the matter is, this is an election. This is an election which has been, is today, and till the date of the last round of polling, this election is a Modi referendum election. It's about Modi three point zero. It's about Modi being Prime Minister for the third time. It's about the direction this country has to take in the run-up to Viksit Bharat twenty forty-seven. In that backdrop, and given the fact that there aren't any other big issues in this election so far at least, we don't know in the future, have the E D's actions on Liquorgate really benefited the B J P? Have they really benefited the B J P?
D M के और कांग्रेस।
बंगाल के विकास के लिए यहां बीजेपी का मजबूत होना बहुत जरूरी है। बीजेपी ही है जो यहां माताओं बहनों पर होने वाले अत्याचार को रोक सकती है। पूरे बंगाल ने, पूरे देश ने देखा है कि कैसे टीएमसी सरकार ने संदेश खाली के गुनहगारों को बचाने के लिए पूरी ताकत लगा दी। संदेश खाली की महिलाओं के साथ जो हुआ वो टीएमसी के अत्याचार की पराकाष्ठा थी। अब बीजेपी ने संकल्प लिया है कि वो संदेश खाली के दोषियों को सजा दिलवा कर ही रहेगा। उन्हें जिंदगी जेल में ही काटनी पड़ेगी। बंगाल के विकास के लिए यहां बीजेपी का मजबूत होना बहुत जरूरी है। बीजेपी ही है जो यहां माताओं बहनों पर होने वाले अत्याचार को रोक सकती है। यहां पश्चिम बंगाल के गांव-गांव में लाखों बहनें सहायता समूहों से जुड़ी है। अब मोदी ने तीन करोड़ बहनों को, मेरी माताएं बहनें सुनिए, मोदी ने गारंटी दी है। इन्होंने राजवंशी, नामशूद्र और मतुआ साथियों की कभी परवाह नहीं की, लेकिन आज जब बीजेपी सरकार सीएए लेकर आई है तो ये अफवाहें फैला रहे हैं। मां भारती पर आस्था रखने वाले हर परिवार को नागरिकता देना ये मोदी की गारंटी है।
टीएमसी, कांग्रेस और लेफ्ट की राजनीति ही झूठ पर भ्रम फैलाना और अपप्रचार पर टिकी हुई है। इंडी गठबंधन अपने आप में झूठ और भ्रम का प्रत्यक्ष उदाहरण है। यहां टीएमसी, लेफ्ट और कांग्रेस वाले आपस में लड़ाई करते दिखते हैं, लेकिन दिल्ली में सारे एक साथ रहते हैं।
देश के अंदर आ, कुछ प्रवृत्तियां चलती रहती हैं देश विरुद्ध, वो कुछ देश उनको आसरा खुलेआम देते हैं। कनाडा, पाकिस्तान की तो मैं बात ही नहीं करूंगा, लेकिन कनाडा
चलिए, हमारी चिंता कनाडा के साथ ये है, उन्होंने ऐसे ऐसे विचारधाराओं और ताकतों को जगह दी है और इनको आप अपने राजनीति में शामिल करोगे तो ये आपका भी बहुत भारी नुकसान होगा।
कुछ ऐसा भी है कि हम लोगों के विरुद्ध यानी कि देश के अंदर आ, कुछ प्रवृत्तियां चलती रहती हैं देश विरुद्ध, वो कुछ देश उनको आसरा खुलेआम देते हैं। आ, कनाडा, पाकिस्तान की तो मैं बात ही नहीं करूंगा, लेकिन कनाडा और यूके अभी काफी हद तक उसमें सुधार आया है, लेकिन फिर भी एक्टिविटीज हमारे देश के विरुद्ध वहां काफी कुछ हैं।
चलिए,
तो हमको आप डील तो कर ही रहे हैं, लेकिन थोड़ा हमें थोड़ा लाइट दें उसमें कि किस तरह से उनको आप डील करते हैं।
नहीं, जो आप कह रहे हैं वो आप ठीक ही कह रहे हैं कि क्योंकि आपने उदाहरण कनाडा का लिया। हमारी चिंता कनाडा के साथ ये है कि उनके अपने राजनीति में उन्होंने ऐसे ऐसे विचारधाराओं और ताकतों को जगह दी है जो हमारे खिलाफ तो हैं, पर हम उनको कहते हैं कि भाई आपके लिए भी ये काम नहीं आएंगे कि आप अगर ऐसे लोगों को बसने दोगे और इनको आप अपने राजनीति में शामिल करोगे तो ये आपका भी बहुत भारी नुकसान होगा। क्योंकि जो जो जिनको माने मैं कहूँगा जो एक्सट्रीमिस्ट सोच के लोग हैं, जो जो कभी कभी आतंकवाद की भी प्रशंसा करते, वो आप ही बताइए डेमोक्रेटिक सोसाइटी में किसी भी डेमोक्रेट, मैं मैं खाली कनाडा की बात नहीं कर रहा, कि एक बार आपने ऐसे लोगों को माने जगह दे दी और वो कहीं ना कहीं आपके पॉलिटिक्स में उन्होंने अपना स्पेस बना लिया, उसका तो दुरुपयोग जरूर करेंगे वो लोग। और जैसे मैंने कहा, जब एक बार स्पेस दे दिया, फिर वो बोलने लग गए, फिर बातें आगे बढ़ गई, फिर उस रिश्तों पे तो उसका प्रभाव पड़ ही होता है।
Sanjay Nirupam, long-time congressman, quitting the Congress party, he says. Congress party says it has expelled Sanjay Nirupam, but the most unusual thing is that it was most unexpected. Many people you can think of leaving the Congress party, but when you talk about Sanjay Nirupam, who has been the head and the face of the Congress party in Mumbai for many, many years, almost decades, quitting the Congress party, it is a monumental piece of news. ये बहुत बड़ी खबर है. Sanjay Nirupam, now former Congress leader, is with us live. Sanjay Nirupam ji, namaskar. Can you hear me?
Namaskar. Yes, I can hear you.
Sanjay Nirupam ji, pe- people still cannot believe. लोगों को अभी भी विश्वास नहीं हो रहा है कि आपने कांग्रेस पार्टी पार्टी छोड़ी है. लास्ट मिनट तक it was seen to be a threat, it was seen to be a misunderstanding. What has brought it to this situation?
देखिए, कांग्रेस पार्टी का जो नेतृत्व है दिल्ली से लेके मुंबई तक, वो पूरी तरह से दिशाहीन हो गया है, जमीन से डिस्कनेक्ट हो गया है। जो उनके पास अच्छे, योग्य, मेरिटोरियस और प्रतिभाशाली, मेहनती, संघर्षशील नेतृत्व है राज्यों में अलग अलग जगहों पे, उसकी बहुत पूछ या मान सम्मान या इज्जत अब नहीं रह गई है। उनकी बातों की कोई सुनवाई नहीं रह गई। उनके बारे में कोई आगे क्या फ्यूचर प्लान हो सकता है, उनके लिए कोई पॉलिटिकल स्पेस हो सकता है, नहीं हो सकता, इस बारे में कोई चिंता करने वाला नहीं है। इसलिए धीरे धीरे मैं ही नहीं, बहुत सारे लोग कांग्रेस पार्टी से कन्नी कटाने लगे हैं। कांग्रेस पार्टी कुछ लोगों को, जैसे मेरे जैसे लोगों को निकाल भी रही है, कुछ कुछ लोग कांग्रेस पार्टी से खुद निकल भी रहे हैं। लेकिन आने वाले दिनों में ऐसा रह जाएगा कि दो चार पांच लोग ही कांग्रेस पार्टी में रह जाएंगे और बाकी सब धीरे धीरे निकल जाएंगे, क्योंकि कांग्रेस पार्टी का अब बहुत ज्यादा उज्जवल भविष्य दिखता नहीं है और कांग्रेस पार्टी में रहने वाले लोगों का भी इसी वजह से अब कोई भविष्य दिख रहा है या होने वाला है ऐसा लगता नहीं है। तो एक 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 पार्टी जो ठीक है, देश की आज़ादी में बहुत बड़ी भूमिका जिसने निभाई थी वो पार्टी, और जिसने आज़ादी के बाद जब देश आज़ाद हुआ तो एक आधुनिक भारत के निर्माण में जिसने अपनी बड़ी भूमिका निभाई। लेकिन आज धीरे धीरे जो नेतृत्व कांग्रेस के उस पर है, कांग्रेस के शिखर पर बैठा हुआ है, वह नेतृत्व इतना आउटडेटेड हो गया है, उतना इतना ज़मीन से डिस्कनेक्टेड हो गया है और इतना ज़्यादा अहंकार में है। और अहंकार भी तब जबकि पूरा गांव उजड़ गया है और उस गांव के उजड़े हुए गांव के प्रधान अहंकार और गुमान में जी रहे हैं। ऐसे अहंकार की वजह से कांग्रेस पार्टी से लोग टूट कर जा रहे हैं। तो आपने जो कहा कि बड़ा अनएक्सपेक्टेड था, ये actually as a matter of fact this is very much expected on every front in the Congress party.
और सबसे अहंकारी कौन है इनमें से? सबसे अहंकारी कौन है? सबसे अहंकारी नेता कौन है या नेतागण कौन है?
<laughs> सब हैं, सब हैं, वैसे ही हैं सबके सब, जो जिनका कोई अपना बेस नहीं है, कोई जनाधार नहीं है, जो एक आर्म चेयर पॉलिटिशियन वाली भूमिका में हैं, जो लोग बेसिकली एक बंद कमरे में सिर्फ एक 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 आइडियोलॉजिकल और वैचारिक बात करते रहते हैं, जिनका चुनाव लड़ने और जीतने का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत बुरा है। लोग पलट के मेरे बारे में भी बोलेंगे कि भाई ये भी दो चुनाव हारे, तो मैं भी पलट के पूछता हूँ कि आप कौन से जीत गए। तो एक एक सभी हारे हुए लोग हैं। और चुनाव हारने का मतलब ये नहीं होता कि आपकी मानसिकता हार जाए, आप हारी हुई मानसिकता से नहीं जीत सकते। लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण बात यह है कि पूरे नेतृत्व की मानसिकता हारी हुई है और पूरा नेतृत्व इस समय बहुत डरा हुआ, घबराया हुआ और उत्साह विहीन है। और जो एक ऊर्जा होनी चाहिए, जोश होनी चाहिए, वो नहीं। क्यों क्यों नहीं है सब? क्योंकि आज देश पूरा बदल गया है, देश की सोच बदल गई है। जो नया जनरेशन जो तैयार हुआ है वह बहुत तेजी से आगे निकलना चाहता है, वो पुराने आग्रहों से मुक्ति चाहता है। जो पुराने विचार हैं, जो पुरानी सोच है, उससे वो एकदम बाहर निकल गया है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज भी हमारी पार्टी का नेतृत्व तो उन लोगों के पास है जो उन पुराने विचारों, जो कुंद हो चुके हैं विचार, जो पूरी तरह से ठूंठ बन गए हैं विचार, ऐसे विचारों के साथ जुड़ करके कांग्रेस को उभारना चाहते हैं या फिर से पुनर्जीवित करना चाहते हैं। ऐसे में कांग्रेस पार्टी पुनर्जीवित होने के बजाय लगातार धीरे धीरे सिकुड़ती चली जा रही है।
आपने कहा
यह दिख रहा है क्योंकि दो इलेक्शन हम हार चुके हैं।
आ, आप आपने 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 कांग्रेस पार्टी के अंदर पांच लॉबीज की बात कही।
जी
आपने कहा lobby number one Sonia Gandhi, lobby number two Rahul Gandhi, lobby number three Priyanka Vadra, lobby number four Mallikarjun Kharge Congress के प्रेसिडेंट, और lobby number five K C Venugopal. ये kc venugopal किस तरह की लॉबी है? ये कौन है? इतने इंपॉर्टेंट कब से बने कांग्रेस पार्टी में?
तो आपने जब उनका ही नाम लेके पूछा तो एक किस्सा बताऊं, टाइम है आपके पास?
आप बताइए ना। जी जी, समय बहुत है।
ये बहुत बड़ा एक आरोप, बहुत बड़ा आरोप भी हो सकता है। क्या हुआ कि लंबे समय तक मुझे घर पर बैठाए रहने के बाद कांग्रेस पार्टी को याद आया कि भाई sanjay nirupam नाम का भी एक हमारे पास नेता है जो मुंबई में, उसको कुछ काम देना चाहिए। तब उन्होंने संगठनात्मक चुनावों के लिए मुझे राजस्थान का प्रभारी बनाया, जिसको हम लोग कांग्रेस के लैंग्वेज में पी आर ओ बोलते हैं। तो मैं पी आर ओ बन गया और मैं बड़े जोश और उत्साह के साथ राजस्थान में काम करने लगा। वहाँ ऑलरेडी आप जानते हैं गहलोत जी का कैंप और एक सचिन पायलट का कैंप, उनके बीच बड़ी खींचतान थी। लेकिन बहुत मैंने एक स्मूथली वो इलेक्शन कराया और सबको सबका हक दिया, सबको उनका जो पॉलिटिकल स्पेस चाहिए पार्टी में सबको करके दिया और एकदम से स्मूथली काम चल रहा था। तब तक अचानक इन्हीं सज्जन का फोन आता है मेरे पास एक दिन, और वो दिन भी मुझे याद है क्योंकि उस दिन मुझे कोर्ट में अपीयर होना था एक केस के सिलसिले में। वो मैं गिरगांव कोर्ट में गया था उस दिन। तो जब मैं गाड़ी में था तभी उनका फ़ोन आता है कि Mister Nirupam, your work as P R O is done. मैंने कहा नहीं बस ऑलमोस्ट हो गया है, लेकिन एक हफ्ते दस दिन का काम और है क्योंकि जितने पी सी सी डेलीगेट्स हैं उनकी एक ज्वाइंट मीटिंग करनी पड़ेगी और उसके बाद एक हम फैसला करने जा रहे हैं कि एक रेजोल्यूशन पास करके, ये एक प्रक्रिया है कांग्रेस के अंदर। तो बोले नहीं नहीं आज के आज आप रिजाइन कर दीजिए। तो मैंने कहा ऐसा क्यों कर रहे हैं आप? बोले नहीं आज के आज आप रिजाइन कर दीजिए, we are giving you Haryana. तो मतलब हरियाणा गिविंग you मतलब मुझे हरियाणा मेरे को प्लेट में नहीं दे रहे, मुझे हरियाणा का प्रभारी बनाने जा रहे हैं, तो आज के आज रिजाइन कर दो। मैं तब तक कोर्ट पहुंच गया था, मैं कोर्ट में गया, जज साहब के पास अपीयर हुआ, मैं अपना साइलेंट मोड में मोबाइल रख के बैठ गया था जज साहब के सामने और आधे घंटे बाद फिर हुआ। तब तक देखा कि इनके कई मिस्ड कॉल पड़े हुए हैं। मैंने फोन किया कि तुमने अभी तक किया नहीं रिजाइन? मैंने कहा बॉस मेरे कोर्ट में अपीयरेंस था, तो now I am going to write a letter to Mister Mistry and I will do it and get it done. तो फिर मैंने फटाफट लेटर लिखा कि बॉस ऐसा ऐसा है, हमको मेरा मुझे रिलीव कर दो, और उन्होंने आधे घंटे के अंदर रिलीव किया, मैंने भेज दिया। तो मुझे हरियाणा का प्रभारी बनाने का एक प्रस्ताव था। अब वो प्रस्ताव कभी पूरा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ उसकी एक लंबी कहानी है और मैं उसको उसकी वजह से नाराज हूं ऐसा भी नहीं, लेकिन मैं एक किस्सा बता रहा हूं आपको और उसमें आगे जाकर के आपको इस कहानी में एक बहुत अच्छा अच्छा पंच मिलेगा और जो बहुत अच्छी एक जानकारी आपके साथ शेयर करूंगा। तो ये सब चल रहा था, आज रात को ये अनाउंस करना, वो आज रात आते आते वो रात कई रात निकल गई, कभी अनाउंसमेंट हुआ नहीं। और इस बीच राहुल जी की जो पदयात्रा थी वो इधर अकोला साइड पहुंच रही थी, तो हमको भी वहां जाना था, हम लोग भी वहां गए और महाराष्ट्र से वो निकल रहे थे। तब उसी दरमियान मेरे पास एक हरियाणा के एक बड़े नेता, उनके सुपुत्र का फोन आया कि हमको भी उसमें शामिल होना है, संजय जी मेरा इंतजाम कर दो। मैंने कहा तुम तो बड़े पावरफुल आदमी हो, तुम डायरेक्ट बात कर सकते हो। नहीं नहीं आप कर दीजिए। मैंने कहा ठीक है। और लगातार मेरे कांटेक्ट में था। मैंने कहा अचानक क्यों मेरे कांटेक्ट में आ गया, क्यों मुझे इतना फॉलो अप कर रहा है। फिर हम जब पदयात्रा पे पहुंचे वहां पर तो मेरे साथ चिपका रहा, फिर हम जब सभा में गए तो सभा मेरा चिपका रहा, और वो लगातार मुझे पूछ बोलता रहा आप कर क्या रहे, क्या कर रहे, क्या कर रहे। मैंने कहा ऐसा कुछ, आप हरियाणा का इंचार्ज क्यों नहीं बनते?
अब मैं उससे कुछ बात नहीं कर रहा था। आखिरकार उसने मुझे छेड़ते छेड़ते पूछा, तो मैंने कहा कि ऐसी कोई बात चल रही है, बोला अगर कुछ गड़बड़ है तो बताइए, वो वेणुगोपाल को मैं हमने हम लोगों ने पूरा मैनेज कर रखा है, हम जो चाहते हैं वो हो जाता है। मैंने कहा क्या होता है, इसका क्या मतलब? बोला आप don't worry, मतलब हम अपने ढंग से करते हैं। मैंने कहा अच्छा साहब आप करते होंगे, लेकिन मुझे नहीं मालूम। उसके तीन चार दिन के बाद ये तय होता है कि भाई sanjay nirupam को नहीं बनाया जाएगा, किसी और को बनाएगा जो इस फैमिली के लिए, हरियाणा का जो पावरफुल पॉलिटिकल फैमिली है कांग्रेस का, उसके लिए थोड़ा सा आ, वो है अनुरूप है। तो फिर मैंने उसको जाते जाते बोला था कि देखो, बोला राज्य का कौन प्रभारी होगा ये सेंट्रल लीडरशिप तय करती है, राज्य के नेता नहीं तय करते हैं, ये कांग्रेस की परंपरा है। नहीं नहीं, हमने पूरा उनको मैनेज कर रखा, हम जो चाहते हैं वो होता है। और एक हफ्ते बाद किसी और का अनाउंसमेंट आता है और जो उनके लिए बड़ा अनुकूल थे। तो अब जिस तो मैंने जो आज बोला है ना कि पांच लॉबिंग चल लॉबी चल रही है, वो पांच लॉबी एक पॉलिटिकल ताकत एग्जर्ट करने के लिए तो काम करते हैं, उसमें लूटपाट भी हो रही है। ये लूटपाट मतलब पूरा पैसा देख तमाशा, पैसा फेंक तमाशा देख चल रहा है। अब मैं किसी का नाम नहीं ले सकता इसलिए क्योंकि क्योंकि इसका कोई सबूत नहीं है। तो ये जो भी जो भी हम कहेंगे वो अपने आप में एक बड़ा निराधार सी बात होगी, लेकिन ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि बहुत सारे पद, बहुत सारी जिम्मे,
नहीं, आप कह रहे हैं मैनेज करने की बात जो आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं वेणुगोपाल जी को मैनेज करने की बात हुई, आप ये पैसों की लेन देन की बात कर रहे हैं क्या?
मैं वही बोल रहा हूं कि अब वो अब वो जिस सज्जन ने मुझे बोला, उसने कहा कि उसने पहले मेरे से इंफॉर्मेशन निकाल ली और उसके बाद ये बोला कि हम उनको हम जो चाहते हैं वो करते हैं क्योंकि हमने उनको मैनेज कर रखा है, और उसके बाद जो प्रभारी बनते हैं वो, और मैं उसके बाद से लगातार आज तक प्रभारी नहीं बन पाया। मतलब उनको मेरी जरूरत नहीं, तो उनको लगा था कि ये आदमी थोड़ा सा एक्टिव रहेगा तो फिर हमारी हमारी राजनीति के लिए एक चैलेंज हो सकता है। मेरा मेरे मेरे मेरी मेरा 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 जो कहना है वो ये है कि सडनली जो सेंट्रल लीडरशिप है ना, वो बहुत एकदम से अपने आप को सरेंडर्ड स्थिति में रख दिया है। ऐसा लगता है कि अपने आप को परोस दिया है, जो चाहिए लेके जाओ। पहले ऐसा नहीं था। यह जो यह जो कांग्रेस पार्टी के शीर्ष नेतृत्व का जो दुबलापन है, जो वीकनेस है, वह कांग्रेस पार्टी को और भी कमजोर कर रहा है, ऐसा मुझे साफ साफ दिख रहा है।
और ये लोग जो जिन्होंने जिन्होंने सराउंड करके रखा है आपके सेंट्रल लीडरशिप को, क्यों करते हैं?
आगे
मतलब उनको उनकी रिलेशनशिप क्या है? क्या चमचागिरी की रिलेशनशिप है? Is it a चमचागिरी वाली रिलेशनशिप है जिसको अंग्रेजी में कहा जाए रिलेशनशिप ऑफ साइकोफेंसी? क्या वो वाली बात है, कुछ और है? क्योंकि ये सवाल बहुत लोग कर रहे हैं मगर sanjay nirupam जी कि ये कौन है, ये रूटलेस वंडर्स, अनइलेक्टेबल्स, जिन्होंने कभी कोई इलेक्शन लड़ा नहीं है, जिस और कई लोगों के बारे में कहा जाता है कि वो म्यूनिसिपल इलेक्शन या अपने हाउसिंग सोसाइटी इलेक्शन भी नहीं लड़ पाएंगे, मगर वो कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व को अपने एक तरह से उन्होंने कब्जे में रखा हुआ है। तो ये क्या सिर्फ is it a relationship of only चमचागिरी और समथिंग एल्स?
मतलब नहीं, चमचागिरी तो है ही। चमचागिरी तो प्राइमरीली कांग्रेस पार्टी में एक एक बहुत बड़ा गुण है, और चूंकि हम कभी चमचागिरी नहीं कर पाए इसलिए वहां का जो एक टॉप जो वो है, जो बॉडी है, उसमें कभी हम स्थापित नहीं हो पाए, क्योंकि हमसे ये सब नहीं होता, हम थोड़े स्वाभिमानी टाइप के लोग हैं। लेकिन वहां पर ऐसे ऐसे लोग हैं जिनके लिए सही वर्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं, रूटलेस लोग हैं, और जिनकी लाइफ में एम्बिशन क्या है कि किसी तरह से राज्यसभा पहुंच जाया जाए, उसी की तपस्या में लगे हुए हैं और उसी की तपस्या पूरी हो जाए उसी काम में लगे हुए हैं। तो ऐसे लोग, अच्छा बहुत सारे लोग इस समय कुछ लॉबी में ऐसे हैं जिनके पास कोई पॉलिटिकल अनुभव नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, जिनका कोई पॉलिटिकल पहचान भी नहीं है, जिनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं, लेकिन अचानक चमचागिरी करके वो हाईकमान बन गए हैं। और ऐसे लोग आपको आदेश देते हैं, ऐसे लोग आपको निर्देश देते हैं, और ऐसे लोग जिनका कोई इलेक्टिव इलेक्टिव मेरिट नहीं है जिनके पास, जिनका कोई जिनको जमीन की कोई समझ नहीं है।
किसकी किसके बारे में बोल रहे हैं आप? आप कैसे कैसे लोग, किन लोग, किन लोग kc venugopal को छोड़ के कौन है, कैसे लोग हैं ये ये किन की कैसे लोग हैं जो आप, कौन लोग हैं जो आप कह रहे हैं आप स्वाभिमानी व्यक्ति है, आपको अपना स्वाभिमान है क्योंकि आप इलेक्शन लड़ चुके हैं, मगर कौन है ये लोग?
अब <laughs> नहीं ऐसे नहीं, अब इतने मेरी
आप तो बोल सकते हैं ना खुलकर। अभी
नहीं, ये सब इतने छोटे लोग हैं जो अचानक एक बड़ा लबादा ओढ़ करके बड़े बन गए हैं कि इनका नाम लेना मुझे लगता है कि मैं अपने आप को छोटा कर लूंगा, तो मुझसे नाम मत पूछिए। लेकिन कांग्रेस का एक एक कार्यकर्ता, मैं जो इशारा दे रहा हूं उसको समझ रहा है कि ये कौन से लोग हैं, और ये सब निकम्मे लोग हैं, सिर्फ बोल बच्चन है, बड़ी बड़ी बातें करने वाले लोग हैं, और ये इंटेलेक्चुअल बातें करके थोड़ी सी अंग्रेजी बोल बोल करके अपनी अपना अपना अपने एक राजनीतिक करियर को शेप कर रहे हैं। बाकी इनके पास इनका बैकग्राउंड, इनको इनको दिल्ली रेलवे स्टेशन पे उतार दो तो इनको कोई पहचानेगा नहीं, इनको मुंबई के बीटी स्टेशन पर पहुंचा उतार दो तो कोई पहचान, उनको गांव में कोई नहीं पहचानेगा, उनको दिल्ली में कोई नहीं पहचानेगा। ऐसे लोग आजकल हाईकमान बन गए हैं। ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है। कुछ तो कुछ लोग ऐसे हैं जो आउटडेटेड हो चुके हैं, जो पूरी तरह से वैचारिक तौर पर जिनका कोई कनेक्ट नहीं रह गया है जमीन से, और कुछ
आपने अपने स्वाभिमान के बारे में बात की है संजय जी, संजय जी एक आपने स्वाभिमान के बारे में बात की है, एक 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 किस्सा एक किस्सा हिमंता बिस्वा शर्मा का था जिसमें कहा गया था कि एक कुत्ते को जिस प्लेट में बिस्किट दिए जा रहे थे वही प्लेट उनको भी ऑफर किया गया था। ऐसी कुछ बात आपने कही अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, you specifically आपने कहा, और आपको मैं कोट कर रहा हूं कि इस तरह की बातें करते हैं, इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करते हैं जो मैं आपके सामने प्रस्तुत नहीं कर सकता। आपने कहा कि आपके बाद आपके साथ the kind of language which has been used is the language you cannot speak in the open about. What was said to you? आपको क्या कहा गया था? आप रिपीट मत कीजिए वर्ड्स को, मगर क्या हुआ था? आपको जो इंसल्टिंग वाली फीलिंग हुई वो क्यों हुई, ये क्या थी, इसके बारे में जितना कह सके आप बताइए।
अब मुझे नहीं लगता कि उन शब्दों का मैं मुझे नहीं लग नहीं, मुझे नहीं लगता कि जिन शब्दों का इस्तेमाल मैं सुबह नहीं करना चाह रहा था उन शब्दों का इस्तेमाल अभी शाम को करूंगा, तो वो जाने दो। लेकिन ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि अलग अलग लॉबी में ऐसे ऐसे लोग हैं जो ऐसी भाषा का इस्तेमाल करते हैं और ऐसा व्यवहार करते हैं, ऐसा आचरण पेश करते हैं जो बहुत डिस्गस्टिंग होता है। और मुझे लगता है कि इससे ऐसे लोगों के भरोसे पार्टी को नहीं छोड़ देना चाहिए, वरना जो ये ग्रैंड ओल्ड पार्टी है, सिर्फ ये ग्रैंड ओल्ड पार्टी ही रह जाएगी, इसका आने वाले दिनों में कोई भविष्य नहीं रह जाएगा। मैंने बताया था कि कांग्रेस पार्टी कैसी पार्टी है, ये बिहार के चीनी मिल की तरह है। बिहार के चीनी मिल बहुत उनका उनका अतीत बड़ा गौरवपूर्ण था, बड़ी बड़ी इमारतें थी, लेकिन आज वो पूरी तरह से खंडहर हो चुके हैं। उस, उस खंडहर के अंदर पुरानी जंग लगी हुई मशीनें पड़ी हुई हैं और उसमें कोई प्रोडक्शन भी नहीं हो रहा है। तो बिल्कुल उसी तरह की स्थिति है। और अगर ऐसे लोगों के भरोसे कांग्रेस पार्टी को छोड़ दिया जाए तो ये जो ये जो सिख यूनिट है कांग्रेस पार्टी की, वो और भी सिख होती चली जाएगी और उसकी वजह से उसकी वजह से जो बचा कुचा जो एक आधार है वो भी खत्म हो जाएगा।
आज
क्योंकि दो इलेक्शन आप हार चुके हैं, तीसरा इलेक्शन भी हारने वाले हैं, पता नहीं दो हज़ार उनतीस भी उनतीस तक भी आप कुछ तैयारी कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे।
sanjay nirupam जी, आज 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 के दो बड़े हेडलाइन है, आज के दो बड़े हेडलाइन है कांग्रेस पार्टी को लेकर, आज के दो बड़े हेडलाइन है कांग्रेस पार्टी को लेकर। पहला है कि sanjay nirupam का इस्तीफा या फिर sanjay nirupam का एक्सपेल किया जाना, जैसे ही आप इस खबर को देखें। और दूसरी खबर है कि थोड़ी देर पहले जो मतलब खबर आई है कि रॉबर्ट वाड्रा ने कहा है कि इस पार्टी को मेरी जरूरत है, जहां मैं जाता हूं। रॉबर्ट वाड्रा ने इंटरव्यू दिया है, हर चैनल को इंटरव्यू देना है कि जहां मैं जाता हूं देश की जनता कह रही है हमें रॉबर्ट वाड्रा चाहिए, और लोग कह रहे हैं रॉबर्ट वाड्रा जी आपने इतनी देर क्यों कर दी। ये उनके शब्द है, मेरे नहीं। Why have you waited so long? आप जहां से लड़े, अमेठी से, मुरादाबाद से, आप रिकॉर्ड वोट से जीतेंगे। तो ये दोनों चीजों को एक तरह से सिंबॉलिकली देखा गया है कि the exit of Sanjay Nirupam and the entry of Robert Vadra. आप कैसे देखते हैं इनको? क्या आपको लगता है रॉबर्ट वाड्रा दिशा दे पाएंगे कांग्रेस पार्टी को?
नहीं, मैं मैंने ऑलरेडी पहले से इतने सारे लोग हैं, रॉबर्ट वाड्रा जी जैसे लोग जो पार्टी को दिशाहीन करके बैठे हुए हैं, तो अगर ये आ जाएंगे तो और भी गलत दिशा में ही पार्टी जाएगी। फिर भी अब मैं कांग्रेस पार्टी में नहीं हूं और कांग्रेस पार्टी किसको मौका देती है और किसको चुनाव लड़ाती है और किसकी वजह से पार्टी का फिर से रिवाइवल होगा, ये अब कांग्रेस पार्टी को तय करना है, मैं कुछ नहीं कहूंगा। मैंने पिछले बीस वर्षों में बहुत कुछ देखा है, भोगा है और मेरा ऐसा मानना है कि अब पार्टी पूरी तरह से एकदम से बीमार हो चुकी है और इससे एकदम बहुत, जिसको बोलते हैं ना, क्रिटिकल डिजीज हो चुका है और इसका अब कोई इलाज नहीं, मुझे मुझे तो कोई इलाज नहीं दिख रहा है जिस पार्टी में।
आप ये ये पांच कैंप के बारे में कहा आपने, sonia Gandhi camp, Rahul Gandhi camp, Priyanka Vadra camp, ये अलग अलग कैंप क्यों है? ये अलग अलग खेमे हैं क्या? क्या सबकी अपनी अपनी ग्रुप है, अपने अपने लीडर्स है, अपनी अपनी कोटरी है? How does this work?
मैं यही तो कह रहा हूं कि बाहर से दिखने में लगता है कि सब लोग एक हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि सबकी अपनी अपनी कोटरी है, सबका अपना अपना एक कॉकस है, सबकी अपनी अपनी लॉबी है, और इनमें और इनके अंदर एक ऐसा भी नहीं कि सब अपने अपने काम में लगे, सब एक दूसरे को काटने में लगे हैं, एक दूसरे से लड़ने में लगे हुए हैं।
हम्म असलियत क्या है?
और उस चक्कर में कई बार जो एक चुपचाप काम करने वाले लोग हैं, जिनका काम से मतलब है, बाकी किसी ग्रुपबाजी से मतलब नहीं है, ऐसे लोग कई बार शिकार हो जाते हैं। और ऐसे लोग उस इस वजह से बहुत लोगों में इस विषय को लेकर के एक बड़ा असंतोष है, नाराजगी है, उनके अंदर एक तरह का फ्रस्ट्रेशन है, कुंठा है। और इस कुंठा को पहचानने की जो समझ होनी चाहिए वह नेतृत्व में नहीं है। और यही वजह है कि कांग्रेस पार्टी लगातार जमीन पर सिकुड़ती चली जा रही है।
आप कह रहे पावर स्ट्रगल है इनके बीच।
हाँ है ना, बिल्कुल है, वो सामने से दिखता नहीं है, लेकिन एक पावर स्ट्रगल चल रहा है और आगे भी चलेगा।
अच्छा,
आप देखते नहीं है कि अगर कोई कहीं पे किसी पार्टी से ज्वाइन करता है या कुछ है, कोई कोई पॉलिटिकल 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 अगर कोई मान लीजिए कोई कॉन्फ्लिक्ट हो और उसका रिजोल्यूशन होता है तो फटाफट ट्वीट होता है कि फला फला ने एफर्ट किया तो ये रिजॉल्व हो गया, फिर पता चला फला फला ने किया तो दूसरे ने किया तो ये रिजॉल्व हो गया।
किस चीज की पावर स्ट्रगल? हाँ
तो ये एक तरह से एक दूसरे की पोजीशनिंग करवाने के लिए, अपनी अपनी पोजीशनिंग करवाने का एक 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 एफर्ट चलता रहता है।
जी,
वो क्या है, वो अपने आप में इंगित करता है कि एक प्रकार का पावर स्ट्रगल चल रहा है। हाँ, दिखाने के लिए एक दूसरे के साथ चलते हैं और चलना भी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अंदर अंदर बहुत कुछ, बहुत सारा रॉट है अंदर।
हाँ ये बात है। उत्तर प्रदेश में जब rahul gandhi अपने बस यात्रा को लेकर आए तब अखिलेश did not join. उसके बाद अलायंस भी नहीं हुई थी। फिर खबर लीक की गई कि priyanka vadra ने अखिलेश से बात की है, priyanka vadra ने मामला को सुलझा दिया है, rahul gandhi इंग्लैंड चले गए, priyanka vadra ने सब कुछ सुलझा दिया। इसी इसी तरह की खबर तो आ रही है। तो आप कह रहे हैं there are two groups, there is a Priyanka Vadra group and there is a Rahul Gandhi group and then there is a old timers group of Sonia Gandhi. But who is more powerful?
और भी ग्रुप हैं, मैं तो I am telling you there are five groups, there are five groups and they are working against each other.
Who is calling the shot?
They are working against each other's uh, मतलब basically, and they are working to basically one upmanship चल रहा है, जिसको बोलते हैं ना अंग्रेजी में one upmanship, one upmanship चल रहा है आपस में सबका, और उसमें पार्टी का बड़ा नुकसान हो रहा है।
But like that,
पता नहीं लीडरशिप इसको रिकॉग्नाइज कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, अभी तक तो नहीं किया जो मुझे दिख रहा है।
कल मुझे अजीब लगा प्रेस कॉन्फ्रेंस जब हो रही थी, when you were when there was the talk कि where Nana Patole ने कहा we will take disciplinary action against Sanjay Nirupam, तो एक तरह से थोड़ा सा सन्नाटा था रिपोर्टर्स में कि disciplinary action against Sanjay Nirupam. Then one reporter asked a question कि will you give him a warning letter? बोलते हैं नहीं, one shot, one shot action, कुछ ऐसा कहा था। नाना पटोले ने आपके बारे में कहा वन शॉट एक्शन किया जाएगा। तो clearly there are people within the Congress party who wanted you out.
ये भी जो है,
ये नहीं कि कोई वार्निंग थी, कोई सस्पेंशन था।
ये भी जो ये भी ये भी जो इंटर जो एक एक जो एक जो एक जो एक जो लॉबीज की इंटर लॉबीज राइवलरी है ना, उसी का नतीजा है भाई। दरअसल मैंने कहा क्या, मैंने सिर्फ ये कहा कि शिवसेना के साथ कांग्रेस पार्टी जिस प्रकार से समझौता कर रही है, सीटों की शेयरिंग कर रही है, यह कांग्रेस पार्टी के हित के खिलाफ है। इससे मुंबई में कांग्रेस पार्टी हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी और कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में इसको लेकर एक रोष है, नाराजगी है। यह कांग्रेस के हित में दिया हुआ एक बयान था। दूसरा बयान यह था कि भाई बगैर पूरे एम वी ए के सभी पार्टनर्स को ऑन बोर्ड लिए और बगैर सबके साथ सबके साथ सहमति बनाए शिवसेना ने एम वी ए के कैंडिडेट के तौर पर एक खिचड़ी चोर को हमारे सामने पेश कर दिया, जो कि यहाँ के पूर्व सांसद के सुपुत्र हैं और उनके ऊपर ई डी का केस चल रहा है।
आपने खिचड़ी चोर क्यों कहा? नहीं नहीं, आपने ये वर्ड खिचड़ी चोर, खिचड़ी चोर, खिचड़ी चोर, ये आपने क्यों कहा? आप जर्नलिस्ट रह चुके हैं, आपको पता है ये व्यंग नहीं है, ये आपने, आप पर आरोप है कि आपने डेलिबरेटली ये वर्ड पचास बार, सौ बार, दिन में हजार बार यूज करके दूसरों को भड़काने की कोशिश की, एम वी ए के साथ जो रिलेशनशिप थी वो खराब करने की कोशिश की। आपने खिचड़ी चोर खिचड़ी चोर क्यों कह रहे थे? कांग्रेस पार्टी के लोग कह रहे हैं कि sanjay nirupam को क्या जरूरत थी सब जगह जाके खिचड़ी चोर खिचड़ी चोर कहे।
बड़ा अच्छा सवाल है आपका, और इस सवाल बड़ा अच्छा सवाल है, मैं इसका जवाब देता हूं आपको। क्या होता है, पहले खिचड़ी था, खिचड़ी स्कैम है क्या? जब कोविड था पूरे देश में तो मुंबई की महानगर पालिका ने तय किया कि यहाँ के जो माइग्रेंट लेबर्स हैं और जो झोपड़पट्टियों में और चालों में रहने वाले जो गरीब लोग हैं, उनके सामने भोजन का संकट पैदा हो गया है, तो ऐसे सभी लोगों को फ्री में भोजन दिया जाए। ये एक बहुत अच्छा उपक्रम था, इसका मैं इसका मैं मतलब इसकी तारीफ करना चाहूँगा। और तो महानगर पालिका ने कहा कि अब ये तत्काल कैसे दिया जाए, तो उनने बगैर टेंडरिंग प्रोसेस को फॉलो किए अपने पसंद के जो सप्लायर्स थे उन सप्लायर्स के जरिए उनने खिचड़ी सप्लाई करने का, इन गरीब लोगों के लिए खिचड़ी सप्लाई करने का प्रोजेक्ट बनाया। और फिर ये जो अलग अलग शिवसेना के नेता थे उन्होंने अपने अपने सप्लायरों को इस पूरे स्कीम में डाल दिया और ये डील के साथ कि भाई हमको कमीशन देना। तो कमीशन खाना कोई नई बात है देश की राजनीति में, ऐसा नहीं है, वर्षों से लोग कमीशन खाते रहे हैं। लेकिन आपका सवाल है कि मैंने खिचड़ी चोर क्यों बोला। उन्होंने ऐसे सब जो छानबीन हुई तो पाया गया कि ऐसे कई सप्लायर थे जिनसे इन लोगों के रिश्ते थे। उन सप्लायर्स को बोला गया था कि तीन सौ ग्राम खिचड़ी देंगे, लेकिन उस डिब्बे में सौ ग्राम ही खिचड़ी थी।
मतलब दो सौ ग्राम खिचड़ी जो गरीब के नाम पे लिखी हुई थी उसकी चोरी कर ली, और जिन लोगों ने चोरी की, जिन पे ये आरोप है, उन लोगों से दलाली खाने वाला ये उम्मीदवार है। इसलिए मैंने कहा ये खिचड़ी चोर है। तो खिचड़ी की दलाली करना एक आरोप है और खिचड़ी चोरी करना, गरीब के लिए मुफ्त का जो खाना था उसको चुरा लेना, तीन सौ ग्राम के नाम पे सिर्फ सौ ग्राम खिचड़ी देना, दो सौ ग्राम खिचड़ी चुरा लेना, यह अपने आप में बहुत ही बड़ा अपराध है, अक्षम्य अपराध है। और इस अपराध के खिलाफ मैं अपनी आवाज बुलंद कर रहा था। और अगर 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 कांग्रेस पार्टी या शिवसेना शिवसेना जो भ्रष्टाचार के मुद्दे पर हाई मोरल ग्राउंड्स लेती है और हमेशा भ्रष्टाचार के मुद्दे पे अपने आप को लोगों के सामने रखती है, तो उनको सोचना पड़ेगा कि ऐसे करप्ट, ऐसे स्कैमस्टर और ई डी के प्रोब के तहत जीने वाले खिचड़ी चोर को उम्मीदवार नहीं बनाया जाना चाहिए था, वरना वो कहें कि भ्रष्टाचार हमारे लिए मुद्दा नहीं है, मैं स्वीकार कर लूंगा, फिर आपने सही निर्णय लिया क्योंकि भ्रष्टाचार आपका मुद्दा नहीं है।
संजय जी
तो आपने जो मैंने जो खिचड़ी चोर बोला उसके पीछे एक लॉजिक था।
संजय जी संजय जी ये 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 इनकी एम वी ए की अलायंस चलेगी क्या? ये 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 एम वी ए की अलायंस चलेगी क्या इनकी? उद्धव उद्धव सेना, शरद पवार, कांग्रेस पार्टी, ये कितनी दूर चलेगी?
आपको लगता है आपको लगता है आपको लगता है
आपको क्या लगता है? क्योंकि आपने जो सिचुएशन डिस्क्राइब की है ना, ये बहुत, हाँ बोलिए,
आपको लगता है कि अलायंस चल रहा है? अलायंस तो चल ही नहीं रहा है भाई। बंगाल में ऑलरेडी सब कुछ बिखर गया है।
जवाब दूं मैं मैं जवाब दूं मैं मैं जवाब दूं?
अब दिल्ली में हालत यह है, दिल्ली में हालत यह है
मुझे तो मुझे तो आपको पता है मैं व्यक्तिगत तौर से मेरे क्या मेरे क्या राय है उद्धव ठाकरे के बारे में, मगर मैं आपसे पूछ रहा हूं कि जो सिचुएशन आप डिस्क्राइब करें कि ऊपर ऊपर से सब कुछ ठीक लग रहा है, ये दिल्ली बॉम्बे में आके करोड़ों स्पेंड करके बड़ी बड़ी रैली करते हैं, फारूक अब्दुल्ला आते हैं, आ, आपके नेता आते हैं, कहते हैं हम देश को हम अलग तरह की राजनीति दिखाएंगे, दिशा दिखाएंगे, मगर अंदर ही अंदर इतनी तनाव है। जो आप कह रहे हैं कांग्रेस पार्टी के अंदर इतने खेमे हैं, ये तो लोगों को पता नहीं है। तो people want to know inside story. Sanjay ji, अंदर की खबर क्या है, सिचुएशन क्या है, ये इंडिया अलायंस एम वी ए के अंदर एक्चुअल सिचुएशन क्या है?
अभी इन
प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात नहीं कर रहा, असलियत क्या है?
ठीक है, बहुत ज्यादा अर्नब, बहुत ज्यादा अब इनसाइड स्टोरी रह, रह नहीं गया है, सब कुछ बाहर आ गया है भाई। शिवसेना यूनिलेटरली अपनी लिस्ट अनाउंस करती है तो मैं तो विरोध करता हूं क्योंकि मेरी सीट उन्होंने छीन ली और पार्टी के लोगों ने जो सीट शेयरिंग में हिस्सा लेते वो बचा नहीं पाए। बाद में जो लोग सीट शेयरिंग में पार्टिसिपेट कर रहे थे उन लोगों ने भी विरोध किया। तो बहुत कुछ अब इनसाइड स्टोरी नहीं है, सब कुछ सामने आ चुका है। दूसरी बात, जो जितनी मीटिंगें हुई हैं, मेरे ख्याल से कल रात की भी एक मीटिंग थी, उस मीटिंग में भी सांगली और भिवंडी के लिए कांग्रेस का आग्रह था, लेकिन आज मैंने सुना शाम को कि भिवंडी के लिए राष्ट्रवादी कांग्रेस ने अपना कैंडिडेट अनाउंस कर दिया। यानी किसी प्रकार की आपस में सहमति नहीं है, एक दूसरे के के जो इंटरेस्ट हैं, एक दूसरे के जो पॉलिटिकल वो है पॉलिटिकल जो अपने जरूरतें हैं उसका कोई सम्मान नहीं है। और जब किसी गठबंधन में कई पार्टियों के बीच इस प्रकार का रिश्ता होता है तो वो गठबंधन समझ लीजिए कि ऑलरेडी मर चुका है, बस दिखावे के लिए कागज पे उस गठबंधन को रखा जाता है। तो अर्नब भाई, मैं ये कहना चाह रहा था कि अब दूसरे चैनल के लिए टाइम हो गया है, अगर आप अनुमति दे तो मैं यहां खत्म करता हूं, फिर कभी मिलेंगे।
बस एक एक सवाल और, एक सवाल और, एक सबसे बड़ा सवाल, सबसे बड़ा सवाल, ये सवाल तो आपको इसका जवाब देना ही पड़ेगा जाने से पहले।
जी जी
संजय जी, संजय जी आप तो लड़ रहे हैं, आप तो लड़ रहे हैं और आपको कई सालों से जानता हूं, you are a fighter. बहुत डिसएग्रीमेंट्स आपकी और मेरी हुई हैं, होंगी भी, but you are a fighter, I acknowledge that. My question to you is, Sanjay ji, are you going to join B J P? Are you going to join Eknath Shinde? Are you going to join N D A? Or are you going to fight as independent supported by someone? इस पर क्लैरिटी बहुत जरूरी है। When can we have clarity on that?
अच्छा, ऐसा है कि सबसे पहले नौ तारीख से पहले का जो वक्त है ये हमारे यहाँ खरमास का महीना बोलते हैं, तो ये अच्छा पीरियड नहीं है। तो अभी आने वाले चार पांच दिनों तक तो इस प्रकार का कोई फैसला नहीं होगा। नौ के बाद जब नवरात्रा शुरू होगी, मैं खुद नवरात्रि का उपवास रखता हूं वर्षों से, उस दरमियान हम एक फैसला करेंगे। और अभी तक सच पूछिए तो कोई फैसला नहीं किया है। जब हम फैसला करेंगे तो निश्चित तौर पर आप सबके सामने आकर इसकी बहुत खुशी खुशी घोषणा करेंगे। लेकिन आज is at this point of time no decision has been taken as far as joining any party is concerned.
Okay, you're keeping your options open. Sanjay Nirupam, thank you very much. बहुत बहुत धन्यवाद. Thank you.
Thank you, thank you, thank
Thank you.
Amity has been ranked India's number one private university for the eleventh year by India Today, a testimony to Amity's world-class education whilst imbibing values and sanskars in students.
After Ashok Chavan, Milind Deora, now Sanjay Nirupam has joined the list of loyalists exiting the Congress. All of them have one thing to say.
हमने तय किया था कि शिंदे साहब के नेतृत्व में मैं पार्टी छोड़कर उनका साथ देना चाहता हूं। मेरी जो राजनीति है, नकारात्मक राजनीति में मैं विश्वास नहीं करता हूं। मेरा जो विचारधारा है, मुंबई, महाराष्ट्र, देश की जनता के लिए काम करना।
you. जो केंद्रीय नेतृत्व जिसको आप कहते हैं, उनका अपने राज्यों के लीडरों के साथ कोई कम्युनिकेशन ही नहीं है। जो लोग कुछ पोस्ट पे बैठे हुए लोग हैं उनके अलावा उनके हिसाब से कोई कांग्रेस का नेता है ही नहीं।
The Congress has dropped Sanjay Nirupam from the star campaigners list over alleged anti-party stand.
उनका पूरी तरह से फेलियर है ये।
आज मुंबई में छह में से पांच के पांच सीट शिवसेना लेकर निकल जा रही है और हमको एक भिखारी की तरह एक सीट दी जा रही है, तो यह कांग्रेस का अपमान है।
Days after Nirupam's ultimatum, Maharashtra Congress chief has proposed High Command to expel its loyalists.
उनका स्टार प्रचारक में नाम आया था, वो हमने कैंसिल किया है। और जिस तरह से उनके वक्तव्य आ रहे हैं वो किसी की सुपारी लिए जैसे वक्तव्य कर रहे हैं और इसलिए उनके ऊपर शिस्त भंग की कार्रवाई की जाएंगी। आज उनके ऊपर कार्रवाई आज या कल में हो जाएगी।
क्या पार्टी से निकाला जाएगा? पार्टी नोटिस दिया जाएगा पहले?
कार्रवाई होगी, कोई नोटिस नहीं है, on the spot.
Nirupam was quick to take cash-strapped jibe at the Congress, asking the top brass not to waste its energy behind him. Is the Congress insecure of Sanjay Nirupam now?
Arunachal China का हिस्सा है, वो कभी था ना कभी रहेगा।
मैं आपके घर का नाम बदल दूं तो मेरा घर बन जाएगा क्या?
अरुणाचल इंडिया का पार्ट है और हमेशा रहेगा।
अरुणाचल प्रदेश भारत का स्टेट है, पहले भी था, अभी भी है, आगे भी रहेगा।
हम इंडियन है और इंडियन ही रहेंगे।
चाइना से हम बातचीत करते हैं। आज भी चाइना ने अरुणाचल के तीस जगहों के नाम बदल दिए। सात साल में ये चौथी घटना है। खुद भारतीय जो एक्टिविस्ट है, पर्यावरण एक्टिविस्ट सोनम, उन्होंने भी बोला कि लद्दाख के कई इलाकों पे चीन कब्जा कर रहा है। ये।
तमिलनाडु में भारत के समुद्री तट से कुछ दूर श्रीलंका और तमिलनाडु के बीच में समंदर में एक टापू है। ये कांग्रेस के लोगों ने मां भारती का एक अंग काट दिया, भारत से अलग कर दिया। देश कांग्रेस के रवैये की कीमत आज तक चुका रहा है।
भाई मुझे बताओ, बारह लाख करोड़ के घपले घोटाले करेंगे तो जेल में जाएंगे या नहीं जाएंगे? जोर से बोलो, जाएंगे या नहीं जाएंगे? और राहुल बाबा सुन लो, क्यों फरियाद कर रहे हो? हमने दो हज़ार चौदह में भी किया, उन्नीस में भी किया, कहकर हम चुनाव लड़े थे। जो भ्रष्टाचार करेगा वो जेल की सलाखों के पीछे चला जाएगा।
आज दुनिया कहती है कि मोदी मजबूत नेता है, मोदी कड़े और बड़े फैसले लेने वाला नेता है। लेकिन मेरे भाइयों बहनों, मैं तो हाथ जोड़ के यही कहूंगा कि मोदी तो कड़े और बड़े फैसले लेता है क्योंकि उसे एक सौ चालीस करोड़ भारतीयों के सपने पूरे करने हैं।
Navneet Rana's uh, uh, campaign yatra had just started right now, and uh, she is set to file her nomination, and uh, sh- uh, her uh, rally just passed, her roadshow just passed from this very Rajapet uh, Chowk. Meanwhile, uh, we are out here at one of the shop uh, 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 in uh, Amravati, and uh, they are the local residents. They are into this business since a long time. But ultimately, how Navneet Rana is as, as an M P, what uh, work she has done, what do people of Amravati uh, think about Navneet Rana? It is something that uh, uh, we are trying to uh, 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 trying to know uh, from the local people out here in Amravati. Uh, we'll speak to the local shopkeeper out here and we'll get his reaction. What does he think? अपना नाम बताइए।
आशीष लड्ढा।
आशीष जी, कितने सालों से आप अमरावती में हैं?
मैं तो पचास साल से हूँ यहाँ पर।
पचास साल से हैं। तो नवनीत राणा यहाँ पर अब उन्होंने जो है भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर आज वो नामांकन दाखिल करने जा रही हैं।
जी।
तो ऐसे स्थिति में आप नवनीत राणा के काम को या नवनीत राणा का कार्यकाल जैसा रहा है उसको कैसे देखते हैं?
बहुत ही बढ़िया। नवनीत जी एकदम इजीली अवेलेबल है और पब्लिक से जुड़ी हुई है जी।
तो पॉपुलैरिटी के लिहाज से अगर
पॉपुलैरिटी भी और उनके काम के लिए भी। जी जी।
एक सवाल मैं जानना चाहूँगा कि पहले वो इंडिपेंडेंट थी, इंडिपेंडेंट एमपी से चुन करके आई थी, अब वो बीजेपी के टिकट से लड़ करके आ रही है।
जी।
उनको यहाँ पे लोकल विरोध भी था। आपको ऐसी स्थिति में क्या लगता है, मतलब आपने पिछला भी टर्म देखा है और आगे वाला टर्म के लिए भी आप कहीं ना कहीं कह रहे हैं कि उनका कार्यकाल बेहतर रहा है तो उनको सपोर्ट मिलेगा। कैसे आप देखते हैं पिछला टर्म और अभी?
पिछले टर्म से भी ज़्यादा मतों से आ, आएगी वो, क्योंकि पिछले बार तो भी मोदी जी के इस यानी बीजेपी में नहीं थी, इस बार तो बीजेपी में भी है, तो हंड्रेड परसेंट उन्होंने ही आना है।
We have a very special guest uh, joining us, C P I candidate from Wayanad, Miz Annie Raja is uh, joining us. Miz Raja has got a political experience of forty-five years and over. An interesting turn is now taking place in the Wayanad constituency as she is pitted against Congress candidate Rahul Gandhi. Miz Annie Raja, thank you very much for speaking to Republic T V. Let me straight away begin by asking you, are you in alliance with the Congress party or not?
Here in Kerala, the contest is between you, uh, uh, C P I M-led Left Democratic Front and Congress-led United Democratic Front. The contest is between L D F and U D F. So there is no question of uh, alliance with the Congress uh, uh, as far as uh, my candidature or my party or my Left Front is concerned.
But Miz Raja, there are at least two constituencies, Thiruvananthapuram and the constituency from where you are contesting. You have uh, fielded candidates from your party pitted against the Congress. Many would essentially wonder that how exactly are you saying that the C P I is part of the India bloc? If you're fighting against the Congress, how are you part of the India bloc?
Actually, you should uh, know that uh, in Kerala there are twenty parliamentary constituencies, and all the twenty parliamentary constituencies, the candidates of Left Democratic Front, that is L D F, is contesting against uh, Congress-led U D F. It is not only Wayanad or in Trivandrum. So this is number one. Number two, well before the schedule, announcement of the schedule of the, uh, the, the upcoming election, the Left Front L D F has announced its uh, candidate, candidates for all the twenty constituencies, and uh, we as candidates, we have started our work much, much before the announcement of the election. So after that, very late only the Congress-led U D F has announced its candidates, and unfortunately it is because it, uh, Mister Rahul Gandhi. Last time also he came here, he defeated uh, uh, our candidate, the Left Front candidate here in Wayanad. So it was Rahul Gandhi who came, and uh, he is fighting against the left front here. And the left front, you are saying that the parties in left front, whether it is C P I or C P I M, we are all part of the India Alliance at the national level. And alliance means adjustments.
So,
Congress should have been thought of all these things. Congress actually has given a weapon in the hands of B J P and the Prime Minister to beat us, to attack us, and the all responsibility, complete responsibility lies with the Congress national leadership, and uh, Mister Rahul Gandhi cannot escape from his uh, responsibility.
but Miz Raja, but Miz Raja, same allegations can be leveled against you by the Congress party that you are playing into the hands of the Bharatiya Janata Party by fighting the Congress in the state of Kerala. Same goes for Mamata Banerjee in the state of West Bengal, where they're fighting against the Congress party. So effectively, aren't you playing into the hands of the Bharatiya Janata Party? Always we thought that your enemy number one was the B J P, but it turns out that your enemy number one is not B J P, but the Congress.
No, no, no. Look, uh, you should understand the political uh, uh, equations in Kerala. At the very beginning of India Alliance formation, this uh, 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 the, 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 uh, uh, in Kerala, uh, the political alliance is uh, alliance about uh, in Kerala's political alliance, that is uh, Left Democratic Front and uh, U D F. This uh, uh, equation is there for such a long time, and at the very beginning of the formation of India Alliance, these issues were very thoroughly discussed in that all those meetings, and all the parties have agreed to continue this equation in Kerala and uh, for fight the election as Left Front as well as U D F. So this is an agreed, uh, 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 agreed uh, position, and based on that we are contesting here.
So are you suggesting,
And again,
Miz Raja, are you suggesting that the Congress has backstabbed the left front? Because you are suggesting that there was an agreement reached upon by which the Congress would not, would not have entered the front in Kerala, and in the state of West Bengal, perhaps they wouldn't have gone against the Trinamool Congress. Are you and the Trinamool Congress essentially suggesting that it is the Congress which has failed the seat sharing?
no, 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 again, again, now I will speak for my party and my Left Front. I don't know what is happening in uh, West Bengal, and I won't speak for uh, uh, Mamata Banerjee and her party. What you are, uh, whether you are uh, uh, refusing to understand the political, uh, eco uh, political situation in Kerala or the political electoral adjustments in Kerala, what I am trying to say, all the states, no, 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 just listen to me.
Ma'am, Miz Raja, I'm very well aware.
In all the seats in Kerala, all twenty seats, the fight is between uh, uh, Left Front and uh, the U D F, which is uh, uh, led by Congress. So there is no question of one particular. Here what is happening?
In spite of uh, declaring the candidature of Left Front and uh, in spite of repair, the starting their campaign, electoral campaign, Congress has again, once again, uh, put uh, Ra- Mister Rahul Gandhi as their candidate to, to fight against uh, the uh, left parties here. So it is for the Congress to tell the country and the people which is their bigger or larger enemy, biggest enemy in this election. Is it for Rahul Gandhi? For Rahul Gandhi is concerned, it is just to win an election or a seat, simply a seat, or to defeat or fight and defeat the fascist forces which are uh, uh, trying to uh, throw our uh, constitution even into the dustbin, and which is your larger enemy?
So do you believe, so do you believe, your party, does it believe that uh, the Congress has betrayed India bloc?
I must say that uh, Congress, uh, uh, Congress is not, uh, I am, I am uh, afraid to, or I believe that uh, Congress is not serious about the current political situation in this country and the, and the challenges uh, uh, thrown by the fascist forces. Congress is not serious about that. They want some people to be get simply get elected and uh, they should be there in the parliament. For that, to get in, get elected from a, any one seat, Rahul Gandhi could have contested from Telangana, he could have contested from uh, Tamil Nadu, he could have contested from uh, uh, Karnataka. All these places, we are in alliance with the Congress. So he could have very well contested uh, from there. Here, uh, in spite of agreeing to contest in, with, uh, in, in, uh, in the present uh, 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 formations, Rahul Gandhi came as a, he is a national leader, he is as a leader of the National India Alliance, but he came and fighting against the left front. So it is for the Congress. I, I, if uh, Congress is betraying the India Alliance, all that Congress needs to answer, and he, they will have to give an explanation. They owe, uh, the people uh, need to hear from the, uh, from the Congress on this. It is not for us to explain. It is for the, uh, the Congress, it is for Rahul Gandhi, and they should and he should explain why, what is the politics of Congress, uh, which uh, this election uh, uh, they are fighting, with which they are fighting.
Miss, Miss Raja, with my limited understanding, The very fact that someone mm-hmm. with your political stature has been fielded against Rahul Gandhi only goes on to indicate that uh, the left front was extremely serious in defeating the Congress, at least in Kerala. Was there a moment that where your party or the left front had actually reached out to the Congress saying that you need to back off, but the Congress communicated that they are not going to back off, they are going to fight you? Was there any communication between the Congress, with the Congress party asking them to withdraw?
No, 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 no. In, in, on many, many occasions, the left front leaders, why only left front leaders? Even many of the uh, Muslim leaders, very reputed intellectuals, this is what I understand. I saw one letter also, uh, uh, requested uh, Mister Rahul Gandhi not to contest from Wayanad because the, the, the uh, current political situation demands more people to fight against uh, fa this fascist uh, government at center. Then we need more people in, in the inside parliament who can fight uh, and uh, uh, who can defeat the uh, fascist forces together. That is what even left leaders, many of the leaders, uh, many a time has uh, sent messages openly, uh, sent messages to the, conveyed the fact that Rahul Gandhi should not contest. He has a, a, a democracy, he can contest from anywhere in this country. That is not the question. But as a leader of the uh, India Alliance and as the national leader of the Congress, uh, if he contests from uh, Kerala, that will give a, a wrong message to the people, and that will be used as a weapon by the B J P, R S S and the Sangh Parivar.
Was he,
That is why we, well in advance, well in advance, all our leaders uh, openly uh, conveyed this to the Congress and Rahul Gandhi.
is it, is it, one final question that I want to ask you, Miz Annie Raja, is that there was a development that took place in Wayanad yesterday after the nomination was filed by Rahul Gandhi. There was a roadshow that was carried out. And it turns out here in the national capital that we are given to understand that the Congress was not using their own flag because there was a request that came in from the I U M L. Congress had told the I U M L that do not use your flag because it could be misrepresented as the Pakistani flag. Many are now going to make that allegation that is this some sort of an appeasement politics that is being carried out, at least in Wayanad, by the Congress and by the I U M L.
That is the impression uh, sending out by the Congress by not holding their own flag and as well as their partner uh, uh, parties, the Muslim League and other parties' flags yesterday while he uh, or uh, he was uh, uh, going to file the nomination and in that roadshow. Last, last election, what happened? Muslim League, all these people had their own flags. And Muslim League, of course, their flag is in uh, green color.
And uh, the uh, Sangh Parivar organizations accused uh, or, or they uh, uh, send out a false narration saying that uh, uh, the Congress is uh, uh, supported by the by Pakistan. That is why all the green flags. So instead of fighting out and, uh, and safeguarding the right of that political party, Muslim League, to hold their flag, and uh, at, uh, instead of uh, uh, surrendering to the fascist attacks, they simply asked them also not to use their flag, and the Congress decided not to hold their flag. So this is, if uh, uh, the, what is the message party is trying to, the, uh, the Congress party, which is leading the U D F in Kerala, what sort of a message they are sending out? It is, if uh, people say that they are surrendering before the fascist forces, you, uh, you cannot, uh, uh, you cannot say that, oh, people are saying such false thing. If people doubt like that, you cannot accuse the people who doubt uh, like that. So this is what Congress uh, should think. Congress should understand the, the extent or the, the speed with which the fascist forces are moving towards making this country as a, as a, a Hitlerian state and a Hindutva, Brahminical Hindutva Rashtra.
Do you believe that Congress is capable of running an alliance right now, taking the India bloc together? Are they capable?
No, they, they, they are there. They are a pan-India party, and uh, I, I don't doubt their capability or anything. But their politics sometimes, they, uh, uh, they show the weakness of uh, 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 their uh, uh, weakness is expressed uh, in such a, uh, such manifested in such a uh, uh, such way that, that like uh, uh, avoiding their holding their flag, they are uh, refusing to hold their flag, or uh, not allowing the other partner or parties uh, not to hold their flag. So these are all uh, occasions to assert our uh, our constitutional right and our democratic right. This is our democratic right and it is our party's flag. We will hold it. Any attack comes from any fascist forces, we will fight it out. That should be the attitude, and Congress failed to show that fighting spirit against uh, fascist forces yesterday. It is unfortunate.
Thank you very much, Miz Annie Raja, for joining us on This Is Exclusive. Uh, Annie Raja, candidate of uh, the C P I from Wayanad constituency, hitting out at the Congress uh, party, clearly sending out the message that it is the Congress party which should have acted in a much more responsible manner. Thank you very much.
संदेश खाली की महिलाओं के साथ जो हुआ वो T M C के अत्याचार की पराकाष्ठा थी।
अब बीजेपी ने संकल्प लिया है कि वो संदेश खाली के दोषियों को सजा दिलवा कर ही रहेगा। उन्हें जिंदगी जेल में ही काटनी पड़ेगी। बंगाल के विकास के लिए यहां बीजेपी का मजबूत होना बहुत जरूरी है। बीजेपी ही है जो यहां माताओं बहनों पर होने वाले अत्याचार को रोक सकती है। यहां पश्चिम बंगाल के गांव-गांव में लाखों बहनें सहायता समूहों से जुड़ी है। अब मोदी ने तीन करोड़ बहनों को, मेरी माताएं बहनें सुनिए, मोदी ने गारंटी दी है। इन्होंने राजवंशी, नामशूद्र और मतुआ साथियों की कभी परवाह नहीं की, लेकिन आज जब बीजेपी सरकार सीएए लेकर आई है तो ये अफवाहें फैला रहे हैं। मां भारती पर आस्था रखने वाले हर परिवार को नागरिकता देना ये मोदी की गारंटी है। टीएमसी, कांग्रेस और लेफ्ट की राजनीति ही झूठ पर भ्रम फैलाना और अपप्रचार पर टिकी हुई है। इंडी गठबंधन अपने आप में झूठ और भ्रम का प्रत्यक्ष उदाहरण है। यहां टीएमसी, लेफ्ट और कांग्रेस वाले आपस में लड़ाई करते दिखते हैं, लेकिन दिल्ली में सारे एक साथ रहते हैं। टीएमसी के मंत्रियों के घर से नोटों के ढेर निकले हैं। ये सब मिलकर इन लोगों को बचाना चाहते हैं जिन्होंने नौकरी के नाम पर ये मेरे परिवारजनों को धोखा दिया है। वे लोग उनको बचाना चाहते हैं।
मैं कहता हूं भ्रष्टाचार हटाओ, वो कहते हैं भ्रष्टाचारी बचाओ। मैं इन भ्रष्टाचारियों को दो टूक कह रहा हूं, आपकी धमकी से कुछ नहीं होगा। ये मोदी है, भ्रष्टाचारियों को सजा दे करके रहेगा। अरे मोदी का कोई परिवार नहीं है, उसको भ्रष्टाचार की जरूरत नहीं है। तो क्या परिवार है तो आपको भ्रष्टाचार करने का लाइसेंस मिल जाता है क्या? वो कुछ भी कहे, मेरे लिए तो आप ही मेरा परिवार है, मेरा भारत मेरा परिवार है।
Kane sir, your dinner.
On a tile?
Arey, it's antibacterial.
Mm-hmm.
Scratch resistant also.
But plates?
Kane bhai, it's a tile ad.
Uh,
I M plus technology से बने world class tiles. Tile हो तो Simpolo.
D M के और Congress two sides of the same coin है। डी एम के और कांग्रेस का मतलब है बिग करप्शन। डी एम के और कांग्रेस का मतलब है one family rule.
Kane sir, your dinner.
On a tile?
Arey, it's antibacterial.
Mm-hmm.
Easy to clean.
But plates?
Kane bhai, it's a tile ad.
Uh,
I M plus technology से बने world class tiles. Tile हो तो Simpolo.
You started your career as a diplomat with one of our Gujarati P M, that is Mister Morarji Desai. Your political career started again with another Gujarati P M, sir. So,
तो मैंने कहा ना, मेरे भाग्य में लिखा है।
Why did you accept it, sir?
Why did you accept it? जब मोदी जी कुछ कहते हैं, you think there is any other answer? Modi ji नहीं होते तो ऑफर नहीं आता, पर अगर मोदी जी नहीं होते तो मुझे पता नहीं कि एक्सेप्टेंस होता या नहीं।
You started your career as a diplomat with one of our Gujarati P M, that is Mister Morarji Desai. And your political career started again with another Gujarati P M, sir. So,
तो मैंने कहा ना, मेरे भाग्य में लिखा है।
<laughs> Sir, we are, we are very anxious to know, how did P M approach you? What was the communication? If you can just share with us. And most importantly, why did you accept it, sir?
भाई, um, last question I can answer. You asked why did you accept it? जब मोदी जी कुछ कहते हैं, you think there is any other answer? But नहीं, आई मैं इतना ही कहता हूँ, देखिए मेरे परिवार में कोई भी आज तक पॉलिटिक्स में नहीं है। अभी भी पाँच साल बाद बाकी लोग पूछते हैं कि भाई तुम कैसे चले गए वहाँ, और थोड़ा माने उनके यहाँ थोड़ा कुछ आश्चर्य है, थोड़ा इसके बारे में कुछ घर में भी कभी कभी चर्चा होती है। आ, मैं जो है पहली बार आ, मेरा उनके साथ, मोदी जी के साथ डीलिंग जो है, मैं आ, चीन में राजदूत था उस समय, वो मुख्यमंत्री थे, तो उनका वहाँ आना हुआ, तो ये पहला मीटिंग उस समय था। उसके बाद जब तक वो प्रधानमंत्री बने, मैं कभी उनके बाद उसके कहीं मीटिंग नहीं हुई थी। आ, फिर आ, मैं तब तक मैं अमेरिका में राज राजदूत बन चुका था, तो जब वो प्रधानमंत्री बने तो मैं दिल्ली आया वापस, उनके साथ हमारी मुलाकात हुई जून में। आ, और फिर वो अमेरिका में उनका विजिट, वो दौरा आप जानते हैं बहुत फेमस था, वो मेडिसन स्क्वायर में उनका भाषण था वहाँ। आ, और आ, अगले साल आ, उन्होंने मैं विदेश विदेश सचिव चुना गया। तो मैंने तीन साल वो जिम्मेदारी निभाई। तो उसके बाद मुझे लगा कि इतने साल सर्विस में हो गए तो रिटायरमेंट हो गया। तो उसके बाद मैं टाटा टाटा ग्रुप में आ, मैंने काम शुरू किया था। तो जब दो हज़ार उन्नीस के चुनाव के बाद उन्होंने आ, मुझे बुलाया, आ, ये चुनाव के बाद की घटना है, आ, शपथ ग्रहण के माने होते ही होते, तो मुझे लगा कि उस समय आ, मैं तो शपथ ग्रहण में मेरी कोशिश थी कि कम से कम एक कुर्सी मिल जाए ताकि मैं भी देख सकूं कि कौन चुने जा रहे हैं वहाँ। और तो मुझे बुलाया तो मैं
आज देश के सारे भ्रष्टाचारी जो हमेशा एक दूसरे से लड़ते थे, एक दूसरे पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाते थे, एक दूसरे को जेल में बंद करने की मांग कर रहे थे, वो सब मिलकर मोदी आया।
भ्रष्टाचारी कान खोल करके सुन ले, ये मोदी नहीं आया, एक सौ चालीस करोड़ देशवासियों का भ्रष्टाचारियों के प्रति गुस्सा निकल करके आया है। तमिलनाडु में भारत के समुद्री तट से कुछ दूर श्रीलंका और तमिलनाडु के बीच में समंदर में एक टापू है। ये कांग्रेस के लोगों ने मां भारती का एक अंग काट दिया, भारत से अलग कर दिया। देश कांग्रेस के रवैये की कीमत आज तक चुका रहा है।
ये लोग एक और एक ग्यारह कर कर सपना बना देख रहे हैं। मैंने बोला उनको मालूम नहीं है शून्य प्लस शून्य बराबर शून्य ही होता है। कितने भी दल इकट्ठा कर लो, आएगा तो मोदी ही आएगा।
डी एम के और Congress two sides of the same coin है।
नरेंद्र मोदी भाइयों और बहनों सिर्फ मुखौटा है, छप्पन इंच की छाती नहीं है।
जो भ्रष्टाचार करेगा वो जेल की सलाखों के पीछे चला जाए।
हिंदू धर्म में शक्ति शब्द होता है, हम शक्ति से लड़ रहे हैं।
इन शक्ति स्वरूपा माताओं बहनों की रक्षा के लिए जान की बाजी लगा दूंगा। डी एम के और Congress two sides of the same coin है।
नरेंद्र मोदी भाइयों और बहनों सिर्फ मुखौटा है, छप्पन इंच की छाती नहीं है।
जो भ्रष्टाचार करेगा वो जेल की सलाखों के पीछे चला जाए।
हिंदू धर्म में शक्ति शब्द होता है।
From the Delhi studios of Republic T V, it's time for Arnab Goswami on The Debate.
Arnab Goswami on the debate at nine, presented by Amity University, powered by R P Sanjeev Goenka, Policy Bazaar, co-powered by Bell Kolu.
Good evening and welcome, ladies and gentlemen. It's not about Sanjay Nirupam quitting the Congress. It's not about that. It's not even about Congress spokesperson, face of the Congress on television, Gaurav Vallabh, also quitting the Congress. It's not about that quitting either. It's about what we learn each time. There is another wave of desertions and quittings from the Congress, from the Vadra Congress. And what these frustrated once Congress insiders reveal when they finally gather their guts and walk out of the rot in the Congress party. What they reveal about the horror stories, the muck and the chaos within. And that is why I'm beginning tonight with a tell-all interview of Sanjay Nirupam. You must hear him. Sanjay Nirupam reveals the chamchagiri, the shady fixing, the possible money deals, the five fighting camps, and the dirty, dirty details of the fight between the Priyanka Vadra camp and the Rahul camp. You see, viewers, people reveal the truth in two situations to me. They talk to me in two situations where I feel they are speaking the complete truth, either in a moment of extreme anger or in a moment of complete frustration. And it is then that we must listen to them carefully, because that is the raw truth. When they are furious or frustrated. The rest is cosmetics. Tonight I have managed to catch Sanjay Nirupam in a moment of complete frustration. He's a frustrated man. He's completely frustrated with the Congress party. And so listen to him very closely tonight. Listen to him and decide whether you can believe the whining the constant irritating, desperate whining of Rahul Gandhi anymore. Or whether you believe that all his irritating, whining, complaining, his stupid excuses are a cover for the stench and rot in the insides of the Congress party. Therefore, Sanjay Nirupam's my first debater tonight, ripping the layers of the internal power struggle in the Congress party. That's first story. And I'm following that with a debate on the huge fight within the Congress. Viewers, it's shocking. Robert Vadra says he is going to fight from Amethi. Horror show after horror show. When you realized this family couldn't have fallen further, they have pulled out their final card, and that is Robert Vadra for the Vadra Congress. Debate three tonight. The I U M L, Indian Union Muslim League, and the proxy P F I party S D P I in a deep relationship with the Congress party. And debate three tonight. Viewers, oh, only three debates tonight. Okay. Uh, and here are the headlines this Thursday evening on the debate tonight.
Against each other, they are working to basically one upmanship चल रहा है, जिसको बोलते हैं ना अंग्रेजी में वन अपमैनशिप, और उसमें पार्टी का बड़ा नुकसान हो रहा है। पता नहीं लीडरशिप इसको रिकॉग्नाइज कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है।
The inside story of the dirty details of what happens in the Congress party. Sanjay Nirupam reveals it all.
अपना पहला कदम अगर राजनीति में रखता हूं और सांसद बनने की सोचता हूं तो मैं अमेठी को ही रिप्रेजेंट करूं।
Robert Vadra announces unilaterally that he is going to be the Congress candidate from Amethi. Says he will be taking on Smriti Irani this time. Meanwhile, the rot within the Congress, the stench comes out more. The Congress battles mass exodus as three top leaders quit the party in a span of forty-eight hours. Hema Malini and Locket Chatterjee face sexist slurs from the hands of indie leaders after Kangana Ranaut.
B J P सरकार सी ए ए लेकर आई है तो ये अफवाहें फैला रहे हैं।
The Prime Minister hits back at Mamata as she tries to fearmonger on C A, says the opposition is making desperate attempts. And as the battle for Wayanad intensifies, the left ups the ante, launches the Congress has failed in the attack.
And ladies and gentlemen, the first phase of the Lok Sabha elections are just fifteen days away from the fifteen days away, and the Congress party is disintegrating, eroding, with more and more leaders abandoning it. Ladies and gentlemen, the Vadra Gandhis are confused. The horror story of the day is Robert Vadra saying, I will save the party. That's later at ten. For now, this is what happened. And then the big exclusive with Sanjay Nirupam.
With days for Lok Sabha polls, exodus from Cong continues unabated. As the Congress numbers dwindle, B J P's ranks swell. Former M P Sanjay Nirupam latest to leave the party. Leaders list same reasons for quitting, but no amends by the High Command.
Congress party का जो नेतृत्व है वो पूरी तरह से दिशाहीन हो गया है। जो उनके पास अच्छे, योग्य, मेरिटोरियस और प्रतिभाशाली, मेहनती, संघर्षी, उसकी बहुत पूछ या मान सम्मान या इज्जत अब नहीं रह गई है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी का अब बहुत ज्यादा उज्जवल भविष्य दिखता नहीं है।
With multiple power centers being a key issue of concern.
I am telling you there are five groups. There are five groups and they are working against each other. They are working against each other's uh, मतलब basically, and they are working to basically one-upmanship चल रहा है, जिसको बोलते हैं ना अंग्रेजी में one-upmanship, one-upmanship चल रहा है आपस में सबका, और उसमें पार्टी का बड़ा नुकसान हो रहा है। पता नहीं लीडरशिप इसको रिकॉग्नाइज कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, अभी तक तो नहीं किया जो मुझे दिख रहा है।
Congress's anti-Sanatan stance coming back to haunt it.
सुबह से शाम गालियां देने से राष्ट्र आपको माफ नहीं करेगा। The धर्म, the सनातन, सुबह से शाम सनातन धर्म को गालियां देते हैं लोग और आप मौन स्वीकृति देते हो, not accepted.
Will the Congress's inability to resolve internal issues lead to the inevitable ahead of the polls? Let's debate.
Sanjay Nirupam, long-time congressman, quitting the Congress party, he says. Congress party says it has expelled Sanjay Nirupam, but the most unusual thing is that it was most unexpected. Many people you can think of leaving the Congress party, but when you talk about Sanjay Nirupam, who has been the head and the face of the Congress party in Mumbai for many, many years, almost decades, quitting the Congress party, it is a monumental piece of news. ये बहुत बड़ी खबर है. Sanjay Nirupam, now former Congress leader, is with us live. Sanjay Nirupam ji, namaskar.
Can you hear me?
नमस्कार। Yes, I can hear you.
Sanjay Nirupam ji, pe- people still cannot believe. लोगों को अभी भी विश्वास नहीं हो रहा है कि आपने कांग्रेस पार्टी पार्टी छोड़ी है। लास्ट मिनट तक it was seen to be a threat, it was seen to be a misunderstanding. What has brought it to this situation?
देखिए, कांग्रेस पार्टी का जो नेतृत्व है दिल्ली से लेके मुंबई तक, वो पूरी तरह से दिशाहीन हो गया है, जमीन से डिस्कनेक्ट हो गया है। जो उनके पास अच्छे, योग्य, मेरिटोरियस और प्रतिभाशाली, मेहनती, संघर्षशील नेतृत्व है राज्यों में अलग अलग जगहों पे, उसकी बहुत पूछ या मान सम्मान या इज्जत अब नहीं रह गई है। उनकी बातों की कोई सुनवाई नहीं रह गई। उनके बारे में कोई आगे क्या फ्यूचर प्लान हो सकता है, उनके लिए कोई पॉलिटिकल स्पेस हो सकता है, नहीं हो सकता है, इस बारे में कोई चिंता करने वाला नहीं है। इसलिए धीरे धीरे मैं ही नहीं, बहुत सारे लोग कांग्रेस पार्टी से कन्नी कटाने लगे हैं। कांग्रेस पार्टी कुछ लोगों को, जैसे मेरे जैसे लोगों को निकाल भी रही है, कुछ कुछ लोग कांग्रेस पार्टी से खुद निकल भी रहे हैं। लेकिन आने वाले दिनों में ऐसा रह जाएगा कि दो चार पांच लोग ही कांग्रेस पार्टी में रह जाएंगे और बाकी सब धीरे धीरे निकल जाएंगे, क्योंकि कांग्रेस पार्टी का अब बहुत ज्यादा उज्जवल भविष्य दिखता नहीं है और कांग्रेस पार्टी में रहने वाले लोगों का भी इसी वजह से अब कोई भविष्य दिख रहा है या होने वाला है ऐसा लगता नहीं है। तो एक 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 पार्टी जो ठीक है, देश की आज़ादी में बहुत बड़ी भूमिका जिसने निभाई थी वो पार्टी, और जिसने आज़ादी के बाद जब देश आज़ाद हुआ तो एक आधुनिक भारत के निर्माण में जिसने अपनी बड़ी भूमिका निभाई, लेकिन आज धीरे धीरे जो नेतृत्व कांग्रेस के उस पर है, कांग्रेस के शिखर पर बैठा हुआ है, वह नेतृत्व इतना आउटडेटेड हो गया है, उतना इतना जमीन से डिस्कनेक्टेड हो गया है और इतना ज़्यादा अहंकार में है, और अहंकार भी तब जबकि पूरा गांव उजड़ गया है और उस गांव के उजड़े हुए गांव के प्रधान अहंकार और गुमान में जी रहे हैं। ऐसे अहंकार की वजह से कांग्रेस पार्टी से लोग टूट कर जा रहे हैं। तो आपने जो कहा कि बड़ा अनएक्सपेक्टेड था, ये actually as a matter of fact this is very much expected on every front in the Congress party.
और सबसे अहंकारी कौन है इनमें से? सबसे अहंकारी कौन है? सबसे अहंकारी नेता कौन है या नेतागण कौन है?
<laughs> सब हैं, सब हैं, वैसे ही हैं सबके सब, जो जिनका कोई अपना बेस नहीं है, कोई जनाधार नहीं है, जो एक आर्म चेयर पॉलिटिशियन वाली भूमिका में है, जो लोग बेसिकली एक बंद कमरे में सिर्फ एक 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 आइडियोलॉजिकल और वैचारिक बात करते रहते हैं, जिनका चुनाव लड़ने और जीतने का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत बुरा है। लोग पलट के मेरे बारे में भी बोलेंगे कि भाई ये भी दो चुनाव हारे, तो मैं भी पलट के पूछता हूँ कि आप कौन से जीत गए।
तो एक एक सभी हारे हुए लोग हैं और चुनाव हारने का मतलब ये नहीं होता कि आपकी मानसिकता हार जाए, आप हारी हुई मानसिकता से नहीं जीत सकते। लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण बात यह है कि पूरे नेतृत्व की मानसिकता हारी हुई है और पूरा नेतृत्व इस समय बहुत डरा हुआ, घबराया हुआ और उत्साह विहीन है। और जो एक ऊर्जा होनी चाहिए, जोश होनी चाहिए, वो नहीं। क्यों क्यों नहीं है सब? क्योंकि आज देश पूरा बदल गया है, देश की सोच बदल गई है। जो नया जनरेशन जो तैयार हुआ है वह बहुत तेजी से आगे निकलना चाहता है, वो पुराने आग्रहों से मुक्ति चाहता है। जो पुराने विचार हैं, जो पुरानी सोच है, उससे वो एकदम बाहर निकल गया है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज भी हमारी पार्टी का नेतृत्व उन लोगों के पास है जो उन पुराने विचारों, जो कुंद हो चुके हैं विचार, जो पूरी तरह से ठूंठ बन गए हैं विचार, ऐसे विचारों के साथ जुड़ करके कांग्रेस को उभारना चाहते हैं या फिर से पुनर्जीवित करना चाहते हैं। ऐसे में कांग्रेस पार्टी पुनर्जीवित होने के बजाय लगातार धीरे धीरे सिकुड़ती चली जा रही है।
आपने कहा
यह दिख रहा है क्योंकि दो इलेक्शन हम हार चुके हैं
आ, आप आपने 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 कांग्रेस पार्टी के अंदर पांच लॉबीज की बात कही।
जी।
आपने कहा lobby number one Sonia Gandhi, lobby number two Rahul Gandhi, lobby number three Priyanka Vadra, lobby number four Mallikarjun Kharge Congress के प्रेसिडेंट, और lobby number five K C Venugopal. ये kc venugopal किस तरह की लॉबी है? ये कौन है? इतने इंपॉर्टेंट कब से बने कांग्रेस पार्टी में?
तो आपने जब उनका ही नाम लेके पूछा तो किस्सा बताऊं, टाइम है आपके पास?
आप बताइए ना। जी जी, समय बहुत है।
ये बहुत बड़ा एक आरोप, बहुत बड़ा आरोप भी हो सकता है। क्या हुआ कि लंबे समय तक मुझे घर पर बैठाए रहने के बाद कांग्रेस पार्टी को याद आया कि भाई sanjay nirupam नाम का भी एक हमारे पास नेता है जो मुंबई में, उसको कुछ काम देना चाहिए। तब उन्होंने संगठनात्मक चुनावों के लिए मुझे राजस्थान का प्रभारी बनाया, जिसको हम लोग कांग्रेस के लैंग्वेज में पी आर ओ बोलते हैं। तो मैं पी आर ओ बन गया और मैं बड़े जोश और उत्साह के साथ राजस्थान में काम करने लगा। वहाँ ऑलरेडी आप जानते हैं गहलोत जी का कैंप और एक सचिन पायलट का कैंप, उनके बीच बड़ी खींचतान थी। लेकिन बहुत मैंने एक स्मूथली वो इलेक्शन कराया और सबको सबका हक दिया, सबको उनका जो पॉलिटिकल स्पेस चाहिए पार्टी में सबको करके दिया और एकदम से स्मूथली काम चल रहा था। तब तक अचानक इन्हीं सज्जन का फोन आता है मेरे पास एक दिन, और वो दिन भी मुझे याद है क्योंकि उस दिन मुझे कोर्ट में अपीयर होना था एक केस के सिलसिले में। वो मैं गिरगांव कोर्ट में गया था उस दिन। तो जब मैं गाड़ी में था तभी उनका फ़ोन आता है कि Mister Nirupam, your work as P R O is done. मैंने कहा नहीं बस ऑलमोस्ट हो गया है, लेकिन एक हफ्ते दस दिन का काम और है क्योंकि जितने पी सी सी डेलीगेट्स हैं उनकी एक ज्वाइंट मीटिंग करनी पड़ेगी और उसके बाद एक हम फैसला करने जा रहे हैं कि एक रेजोल्यूशन पास करके, ये एक प्रक्रिया है कांग्रेस के अंदर। तो बोले नहीं नहीं आज के आज आप रिजाइन कर दीजिए। तो मैंने कहा ऐसा क्यों कर रहे हैं आप? बोले नहीं आज के आज आप रिजाइन कर दीजिए, we are giving you Haryana.
तो मतलब हरियाणा गिविंग you मतलब मुझे हरियाणा मेरे को प्लेट में नहीं दे रहे, मुझे हरियाणा का प्रभारी बनाने जा रहे हैं, तो आज के आज रिजाइन कर दो। मैं तब तक कोर्ट पहुंच गया था, मैं कोर्ट में गया, जज साहब के पास अपीयर हुआ, मैं अपना साइलेंट मोड में मोबाइल रख के बैठ गया था जज साहब के सामने, और आधे घंटे बाद फिर हुआ। तब तक देखा कि इनके कई मिस्ड कॉल पड़े हुए हैं। मैंने फ़ोन किया कि तुमने अभी तक किया नहीं रिजाइन? मैंने कहा बॉस मेरे कोर्ट में अपीयरेंस था, तो now I am going to write a letter to Mister Mistry and I will do it and get it done. तो फिर मैंने फटाफट लेटर लिखा कि बॉस ऐसा ऐसा है, हमको मेरा मुझे रिलीव कर दो, और उन्होंने आधे घंटे के अंदर रिलीव किया, मैंने भेज दिया। तो मुझे हरियाणा का प्रभारी बनाने का एक प्रस्ताव था। अब वो प्रस्ताव कभी पूरा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ उसकी एक लंबी कहानी है, और मैं उसको उसकी वजह से नाराज हूं ऐसा भी नहीं, लेकिन मैं एक किस्सा बता रहा हूं आपको, और उसमें आगे जाकर के आपको इस कहानी में एक बहुत अच्छा अच्छा पंच मिलेगा और जो बहुत अच्छी एक जानकारी आपके साथ शेयर करूंगा। तो ये सब चल रहा था, आज रात को ये अनाउंस करना, वो आज रात आते आते वो रात कई रात निकल गई, कभी अनाउंसमेंट हुआ नहीं। और इस बीच राहुल जी की जो पदयात्रा थी वो इधर अकोला साइड पहुंच रही थी, तो हमको भी वहां जाना था, हम लोग भी वहां गए और महाराष्ट्र से वो निकल रहे थे। तब उसी दरमियान मेरे पास एक हरियाणा के एक बड़े नेता, उनके सुपुत्र का फोन आया कि हमको भी उसमें शामिल होना है, संजय जी मेरा इंतजाम कर दो। मैंने कहा तुम तो बड़े पावरफुल आदमी हो, तुम डायरेक्ट बात कर सकते हो। नहीं नहीं आप कर दीजिए। मैंने कहा ठीक है। और लगातार मेरे कांटेक्ट में था। मैंने कहा अचानक क्यों मेरे कांटेक्ट में आ गया, क्यों मुझे इतना फॉलो अप कर रहा है। फिर हम जब पदयात्रा पे पहुंचे वहां पर तो मेरे साथ चिपका रहा, फिर हम जब सभा में गए तो सभा मेरा चिपका रहा, और वो लगातार मुझे पूछ बोलता रहा आप कर क्या रहे, क्या कर रहे, क्या कर रहे। मैंने कहा ऐसा कुछ, आप हरियाणा का इंचार्ज क्यों नहीं बनते। अब मैं उससे कुछ बात नहीं कर रहा था। आखिरकार उसने मुझे छेड़ते छेड़ते पूछा, तो मैंने कहा कि ऐसी कोई बात चल रही है, बोला अगर कुछ गड़बड़ है तो बताइए, वो वेणुगोपाल हमने हम लोगों ने पूरा मैनेज कर रखा है, हम जो चाहते हैं वो हो जाता है। मैंने कहा क्या होता है, इसका क्या मतलब? आप don't worry, मतलब हम अपने ढंग से करते हैं। मैंने कहा अच्छा साहब आप करते होंगे, लेकिन मुझे नहीं मालूम। उसके तीन चार दिन के बाद ये तय होता है कि भाई sanjay nirupam को नहीं बनाया जाएगा, किसी और को बनाएगा जो इस फैमिली के लिए, हरियाणा का जो powerful political family है कांग्रेस का, उसके लिए थोड़ा सा आ, वो है अनुरूप है। तो फिर मैंने उसको जाते जाते बोला था कि देखो, बोला राज्य का कौन प्रभारी होगा ये सेंट्रल लीडरशिप तय करती है, राज्य के नेता नहीं तय करते हैं, ये कांग्रेस की परंपरा है। नहीं नहीं हमने पूरा उनको मैनेज कर रखा, हम जो चाहते हैं वो होता है। और एक हफ्ते बाद किसी और का अनाउंसमेंट आता है और जो उनके लिए बड़ा अनुकूल थे। तो अब जिस तो मैंने जो आज बोला है ना कि पांच लॉबिंग चल लॉबी चल रही है, वो पांच लॉबी एक पॉलिटिकल ताकत एग्जर्ट करने के लिए तो काम करते हैं, उसमें लूटपाट भी हो रही है। ये लूटपाट मतलब पूरा पैसा देख तमाशा, पैसा फेंक तमाशा देख चल रहा है। अब मैं किसी का नाम नहीं ले सकता इसलिए क्योंकि क्योंकि इसका कोई सबूत नहीं है। तो ये जो भी जो भी हम कहेंगे वो अपने आप में एक बड़ा निराधार सी बात होगी। लेकिन ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि बहुत सारे पद, बहुत सारी जिम्मे,
नहीं, आप कह रहे हैं मैनेज करने की बात जो आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं वेणुगोपाल जी को मैनेज करने की बात हुई, आप ये पैसों की लेन देन की बात कर रहे हैं क्या?
मैं वही बोल रहा हूं कि अब वो अब वो जिस सज्जन ने मुझे बोला, उसने कहा कि उसने पहले मेरे से इंफॉर्मेशन निकाल ली और उसके बाद ये बोला कि हम उनको हम जो चाहते हैं वो करते हैं क्योंकि हमने उनको मैनेज कर रखा है, और उसके बाद जो प्रभारी बनते हैं वो, और मैं उसके बाद से लगातार आज तक प्रभारी नहीं बन पाया। मतलब उनको मेरी जरूरत नहीं, तो उनको लगा था कि ये आदमी थोड़ा सा एक्टिव रहेगा तो फिर हमारी हमारी राजनीति के लिए एक चैलेंज हो सकता है। मेरा मेरे मेरे मेरी मेरा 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 जो कहना है वो ये है कि सडनली जो सेंट्रल लीडरशिप है ना, वो बहुत एकदम से अपने आप को सरेंडर्ड स्थिति में रख दिया है। ऐसा लगता है कि अपने आप को परोस दिया है, जो चाहिए लेके जाओ। पहले ऐसा नहीं था। यह जो यह जो कांग्रेस पार्टी के शीर्ष नेतृत्व का जो दुबलापन है, जो वीकनेस है, वह कांग्रेस पार्टी को और भी कमजोर कर रहा है, ऐसा मुझे साफ साफ दिख रहा है।
और ये लोग जो जिन्होंने जिन्होंने सराउंड करके रखा है आपके सेंट्रल लीडरशिप को, क्यों करते हैं?
आगे
मतलब उनको उनकी रिलेशनशिप क्या है? क्या चमचागिरी की रिलेशनशिप है? Is it a चमचागिरी वाली रिलेशनशिप है जिसको अंग्रेजी में कहा जाए रिलेशनशिप ऑफ साइकोफेंसी? क्या वो वाली बात है, कुछ और है? क्योंकि ये सवाल बहुत लोग कर रहे हैं मगर sanjay nirupam जी कि ये कौन है, ये रूटलेस वंडर्स, अनइलेक्टेबल्स, जिन्होंने कभी कोई इलेक्शन लड़ा नहीं है, जिस और कई लोगों के बारे में कहा जाता है कि वो म्यूनिसिपल इलेक्शन या अपने हाउसिंग सोसाइटी इलेक्शन भी नहीं लड़ पाएंगे, मगर वो कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व को अपने एक तरह से उन्होंने कब्जे में रखा हुआ है। तो ये क्या सिर्फ is it a relationship of only चमचागिरी और समथिंग एल्स?
मतलब नहीं, चमचागिरी तो है ही, चमचागिरी तो प्राइमरीली कांग्रेस पार्टी में एक एक बहुत बड़ा गुण है, और चूंकि हम कभी चमचागिरी नहीं कर पाए इसलिए वहां का जो एक टॉप जो वो है, जो बॉडी है, उसमें कभी हम स्थापित नहीं हो पाए, क्योंकि हमसे ये सब नहीं होता, हम थोड़े स्वाभिमानी टाइप के लोग हैं। लेकिन वहां पर ऐसे ऐसे लोग हैं जिनके लिए सही वर्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं, रूटलेस लोग हैं, और जिनकी लाइफ में एम्बिशन क्या है कि किसी तरह से राज्यसभा पहुंच जाया जाए, उसी की तपस्या में लगे हुए हैं और उसी की तपस्या पूरी हो जाए उसी काम में लगे हुए हैं। तो ऐसे लोग, अच्छा बहुत सारे लोग इस समय कुछ लॉबी में ऐसे हैं जिनके पास कोई पॉलिटिकल अनुभव नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, जिनका कोई पॉलिटिकल पहचान भी नहीं है, जिनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं, लेकिन अचानक चमचागिरी करके वो हाईकमान बन गए हैं। और ऐसे लोग आपको आदेश देते हैं, ऐसे लोग आपको निर्देश देते हैं, और ऐसे लोग जिनका कोई इलेक्टिव इलेक्टिव मेरिट नहीं है जिनके पास, जिनका जिनको जमीन की कोई समझ नहीं है।
किसकी किसके बारे में बोल रहे हैं आप? आप कैसे कैसे लोग, किन लोग, किन लोग, kc venugopal को छोड़ के कौन है, कैसे लोग हैं ये ये किन की कैसे लोग हैं जो आप, कौन लोग हैं जो आप कह रहे हैं आप स्वाभिमानी व्यक्ति है, आपको अपना स्वाभिमान है क्योंकि आप इलेक्शन लड़ चुके हैं, मगर कौन है ये लोग?
अब <laughs> नहीं ऐसे नहीं, अब इतने मेरी
आप तो बोल सकते हैं ना खुलकर अभी।
नहीं, ये सब इतने छोटे लोग हैं जो अचानक एक बड़ा लबादा ओढ़ करके बड़े बन गए हैं कि इनका नाम लेना मुझे लगता है कि मैं अपने आप को छोटा कर लूंगा, तो मुझसे नाम मत पूछिए। लेकिन कांग्रेस का एक एक कार्यकर्ता, मैं जो इशारा दे रहा हूं उसको समझ रहा है कि ये कौन से लोग हैं, और ये सब निकम्मे लोग हैं, सिर्फ बोल बच्चन है, बड़ी बड़ी बातें करने वाले लोग हैं, और ये इंटेलेक्चुअल बातें करके थोड़ी सी अंग्रेजी बोल बोल करके अपनी अपना अपना अपने एक राजनीतिक करियर को शेप कर रहे हैं। बाकी इनके पास इनका बैकग्राउंड, इनको इनको दिल्ली रेलवे स्टेशन पे उतार दो तो इनको कोई पहचानेगा नहीं, इनको मुंबई के बीटी स्टेशन पर पहुंचा उतार दो तो कोई पहचान, उनको गांव में कोई नहीं पहचानेगा, उनको दिल्ली में कोई नहीं पहचानेगा। ऐसे लोग आजकल हाईकमान बन गए हैं, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है। कुछ तो कुछ लोग ऐसे हैं जो आउटडेटेड हो चुके हैं, जो पूरी तरह से वैचारिक तौर पर जिनका कोई कनेक्ट नहीं रह गया है जमीन से, और कुछ
आपने अपने स्वाभिमान के बारे में बात की है संजय जी। संजय जी, एक आपने स्वाभिमान के बारे में बात की है। एक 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 किस्सा एक किस्सा हिमंता बिस्वा शर्मा का था जिसमें कहा गया था कि एक कुत्ते को जिस प्लेट में बिस्किट दिए जा रहे थे वही प्लेट उनको भी ऑफर किया गया था। ऐसी कुछ बात आपने कही अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, you specifically आपने कहा, और आपको मैं कोट कर रहा हूं कि इस तरह की बातें करते हैं, इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करते हैं जो मैं आपके सामने प्रस्तुत नहीं कर सकता। आपने कहा कि आपके बाद आपके साथ the kind of language which has been used is the language you cannot speak in the open about. What was said to you? आपको क्या कहा गया था? आप रिपीट मत कीजिए वर्ड्स को, मगर क्या हुआ था? आपको जो इंसल्टिंग वाली फीलिंग हुई वो क्यों हुई, ये क्या थी, इसके बारे में जितना कह सके आप बताइए।
अब मुझे नहीं लगता कि उन शब्दों का मैं मुझे नहीं लग नहीं मुझे नहीं लगता कि जिन शब्दों का इस्तेमाल मैं सुबह नहीं करना चाह रहा था उन शब्दों का इस्तेमाल अभी शाम को करूंगा, तो वो जाने दो। लेकिन ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि अलग अलग लॉबी में ऐसे ऐसे लोग हैं जो ऐसी भाषा का इस्तेमाल करते हैं और ऐसा व्यवहार करते हैं, ऐसा आचरण पेश करते हैं जो बहुत डिस्गस्टिंग होता है। और मुझे लगता है कि इससे ऐसे लोगों के भरोसे पार्टी को नहीं छोड़ देना चाहिए, वरना जो ये ग्रैंड ओल्ड पार्टी है, सिर्फ ये ग्रैंड ओल्ड पार्टी ही रह जाएगी, इसका आने वाले दिनों में कोई भविष्य नहीं रह जाएगा। मैंने बताया था कि कांग्रेस पार्टी कैसी पार्टी है, ये बिहार के चीनी मिल की तरह है। बिहार के चीनी मिल बहुत उनका उनका अतीत बड़ा गौरवपूर्ण था, बड़ी बड़ी इमारतें थी, लेकिन आज वो पूरी तरह से खंडहर हो चुके हैं। उस, उस खंडहर के अंदर पुरानी जंग लगी हुई मशीनें पड़ी हुई हैं और उसमें कोई प्रोडक्शन भी नहीं हो रहा है। तो बिल्कुल उसी तरह की स्थिति है। और अगर ऐसे लोगों के भरोसे कांग्रेस पार्टी को छोड़ दिया जाए तो ये जो ये जो सिख यूनिट है कांग्रेस पार्टी की, वो और भी सिख होती चली जाएगी और उसकी वजह से उसकी वजह से जो बचा कुचा जो एक आधार है वो भी खत्म हो जाएगा।
आज
क्योंकि दो इलेक्शन आप हार चुके हैं, तीसरा इलेक्शन भी हारने वाले हैं, पता नहीं दो हज़ार उनतीस भी उनतीस तक भी आप कुछ तैयारी कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे।
sanjay nirupam जी, आज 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 के दो बड़े हेडलाइन है, आज के दो बड़े हेडलाइन है कांग्रेस पार्टी को लेकर।
आज के दो बड़े हेडलाइन है कांग्रेस पार्टी को लेकर। पहला है कि sanjay nirupam का इस्तीफा या फिर sanjay nirupam का एक्सपेल किया जाना, जैसे ही आप इस खबर को देखें। और दूसरी खबर है कि थोड़ी देर पहले जो मतलब खबर आई है कि रॉबर्ट वाड्रा ने कहा है कि इस पार्टी को मेरी जरूरत है, जहां मैं जाता हूं। रॉबर्ट वाड्रा ने इंटरव्यू दिया है, हर चैनल को इंटरव्यू देना है कि जहां मैं जाता हूं देश की जनता कह रही है हमें रॉबर्ट वाड्रा चाहिए, और लोग कह रहे हैं रॉबर्ट वाड्रा जी आपने इतनी देर क्यों कर दी। ये उनके शब्द है, मेरे नहीं। Why have you waited so long? आप जहां से लड़े, अमेठी से, मुरादाबाद से, आप रिकॉर्ड वोट से जीतेंगे। तो ये दोनों चीजों को एक तरह से सिंबॉलिकली देखा गया है कि the exit of Sanjay Nirupam and the entry of Robert Vadra. आप कैसे देखते हैं इनको? क्या आपको लगता है रॉबर्ट वाड्रा दिशा दे पाएंगे कांग्रेस पार्टी को?
मैं मैं मैंने ऑलरेडी पहले से इतने सारे लोग हैं, रॉबर्ट वाड्रा जी जैसे लोग जो पार्टी को दिशाहीन करके बैठे हुए हैं, तो अगर ये आ जाएंगे तो और भी गलत दिशा में ही पार्टी जाएगी। फिर भी अब मैं कांग्रेस पार्टी में नहीं हूं और कांग्रेस पार्टी किसको मौका देती है और किसको चुनाव लड़ाती है और किसकी वजह से पार्टी का फिर से रिवाइवल होगा, ये अब कांग्रेस पार्टी को तय करना है। मैं कुछ नहीं कहूंगा। मैंने पिछले बीस वर्षों में बहुत कुछ देखा है, भोगा है और मेरा ऐसा मानना है कि अब पार्टी पूरी तरह से एकदम से बीमार हो चुकी है और इससे एकदम बहुत, जिसको बोलते हैं ना, क्रिटिकल डिजीज हो चुका है और इसका अब कोई इलाज नहीं, मुझे मुझे तो कोई इलाज नहीं दिख रहा है जिस पार्टी में।
आप ये ये पांच कैंप के बारे में कहा आपने, sonia Gandhi camp, Rahul Gandhi camp, Priyanka Vadra camp, ये अलग अलग कैंप क्यों है? ये अलग अलग खेमे हैं क्या? क्या सबकी अपनी अपनी ग्रुप है, अपने अपने लीडर्स है, अपनी अपनी कोटरी है? How does this work?
मैं यही तो कह रहा हूं कि बाहर से दिखने में लगता है कि सब लोग एक हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि सबकी अपनी अपनी कोटरी है, सबका अपना अपना एक कॉकस है, सबकी अपनी अपनी लॉबी है और इनमें और इनके अंदर एक ऐसा भी नहीं कि सब अपने अपने काम में लगे, सब एक दूसरे को काटने में लगे हैं, एक दूसरे से लड़ने में लगे हुए हैं।
हम्म असलियत क्या है?
और उस चक्कर में कई बार जो एक चुपचाप काम करने वाले लोग हैं, जिनका काम से मतलब है, बाकी किसी ग्रुपबाजी से मतलब नहीं है, ऐसे लोग कई बार शिकार हो जाते हैं। और ऐसे लोग उस इस वजह से बहुत लोगों में इस विषय को लेकर के एक बड़ा असंतोष है, नाराजगी है, उनके अंदर एक तरह का फ्रस्ट्रेशन है, कुंठा है। और इस कुंठा को पहचानने की जो समझ होनी चाहिए वह नेतृत्व में नहीं है। और यही वजह है कि कांग्रेस पार्टी लगातार जमीन पर सिकुड़ती चली जा रही है।
आप कह रहे पावर स्ट्रगल है इनके बीच।
हाँ है ना, बिल्कुल है, वो सामने से दिखता नहीं है, लेकिन एक पावर स्ट्रगल चल रहा है और आगे भी चलेगा।
अच्छा,
आप देखते नहीं है कि अगर कोई कहीं पे किसी पार्टी से ज्वाइन करता है या कुछ है, कोई कोई पॉलिटिकल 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 अगर कोई मान लीजिए कोई कॉन्फ्लिक्ट हो और उसका रिजोल्यूशन होता है तो फटाफट ट्वीट होता है कि फला फला ने एफर्ट किया तो ये रिजॉल्व हो गया, फिर पता चला फला फला ने किया तो दूसरे ने किया तो ये रिजॉल्व हो गया।
किस चीज की पावर स्ट्रगल? हाँ
तो ये एक तरह से एक दूसरे की पोजीशनिंग करवाने के लिए, अपनी अपनी पोजीशनिंग करवाने का एक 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 एफर्ट चलता रहता है।
जी,
वो क्या है, वो अपने आप में इंगित करता है कि एक प्रकार का पावर स्ट्रगल चल रहा है। हाँ, दिखाने के लिए एक दूसरे के साथ चलते हैं और चलना भी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अंदर अंदर बहुत कुछ, बहुत सारा रॉट है अंदर।
हाँ, ये बात है। उत्तर प्रदेश में जब rahul gandhi अपने बस यात्रा को लेकर आए तब अखिलेश did not join. उसके बाद अलायंस भी नहीं हुई थी। फिर खबर लीक की गई कि priyanka vadra ने अखिलेश से बात की है, priyanka vadra ने मामला को सुलझा दिया है, rahul gandhi इंग्लैंड चले गए, priyanka vadra ने सब कुछ सुलझा दिया। इसी इसी तरह की खबर तो आ रही है। तो आप कह रहे हैं there are two groups, there is a Priyanka Vadra group and there is a Rahul Gandhi group, and then there is a old timers group of Sonia Gandhi. But who is more powerful?
और भी ग्रुप हैं, मैं तो I am telling you there are five groups, there are five groups and they are working against each other.
Who is calling the shot?
They are working against each other's uh, मतलब basically, and they are working to basically one upmanship चल रहा है, जिसको बोलते हैं ना अंग्रेजी में one upmanship, one upmanship चल रहा है आपस में सबका, और उसमें पार्टी का बड़ा नुकसान हो रहा है।
But like that,
पता नहीं लीडरशिप इसको रिकॉग्नाइज कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, अभी तक तो नहीं किया जो मुझे दिख रहा है।
कल मुझे अजीब लगा प्रेस कॉन्फ्रेंस जब हो रही थी, when you were when there was the talk कि where Nana Patole ने कहा we will take disciplinary action against Sanjay Nirupam, तो एक तरह से थोड़ा सा सन्नाटा था रिपोर्टर्स में कि disciplinary action against Sanjay Nirupam. Then one reporter asked a question कि will you give him a warning letter? बोलते हैं नहीं, one shot, one shot action, कुछ ऐसा कहा था। नाना पटोले ने आपके बारे में कहा वन शॉट एक्शन किया जाएगा। तो clearly there are people within the Congress party who wanted you out.
ये भी जो है,
ये नहीं कि कोई वार्निंग थी, कोई सस्पेंशन था।
ये भी जो ये भी ये भी जो इंटर जो एक एक जो एक जो एक जो एक जो लॉबीज की इंटर लॉबीज राइवलरी है ना, उसी का नतीजा है भाई। दरअसल मैंने कहा क्या, मैंने सिर्फ ये कहा कि शिवसेना के साथ कांग्रेस पार्टी जिस प्रकार से समझौता कर रही है, सीटों की शेयरिंग कर रही है, यह कांग्रेस पार्टी के हित के खिलाफ है। इससे मुंबई में कांग्रेस पार्टी हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी और कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में इसको लेकर एक रोष है, नाराजगी है। यह कांग्रेस के हित में दिया हुआ एक बयान था। दूसरा बयान यह था कि भाई बगैर पूरे एम वी ए के सभी पार्टनर्स को ऑन बोर्ड लिए और बगैर सबके साथ सबके साथ सहमति बनाए शिवसेना ने एम वी ए के कैंडिडेट के तौर पर एक खिचड़ी चोर को हमारे सामने पेश कर दिया, जो कि यहाँ के पूर्व सांसद के सुपुत्र हैं और उनके ऊपर ई डी का केस चल रहा है।
आपने खिचड़ी चोर क्यों कहा? नहीं नहीं, आपने ये वर्ड खिचड़ी चोर, खिचड़ी चोर, खिचड़ी चोर, ये आपने क्यों कहा? आप जर्नलिस्ट रह चुके हैं, आपको पता है ये व्यंग नहीं है, ये आपने, आप पर आरोप है कि आपने डेलिबरेटली ये वर्ड पचास बार, सौ बार, दिन में हजार बार यूज करके दूसरों को भड़काने की कोशिश की, एम वी ए के साथ जो रिलेशनशिप थी वो खराब करने की कोशिश की। आपने खिचड़ी चोर, खिचड़ी चोर क्यों कह रहे थे? कांग्रेस पार्टी के लोग कह रहे हैं कि sanjay nirupam को क्या जरूरत थी सब जगह जाके खिचड़ी चोर, खिचड़ी चोर कहे।
बड़ा अच्छा सवाल है आपका और इस सवाल बड़ा अच्छा सवाल है, बड़ा अच्छा सवाल है, मैं इसका जवाब देता हूं आपको। क्या होता है, पहले खिचड़ी था, खिचड़ी स्कैम है क्या? जब कोविड था पूरे देश में तो मुंबई की महानगर पालिका ने तय किया कि यहाँ के जो माइग्रेंट लेबर्स हैं और जो झोपड़पट्टियों में और चालों में रहने वाले जो गरीब लोग हैं, उनके सामने भोजन का संकट पैदा हो गया है, तो ऐसे सभी लोगों को फ्री में भोजन दिया जाए। ये एक बहुत अच्छा उपक्रम था, इसका मैं इसका मैं मतलब इसकी तारीफ करना चाहूँगा। और तो महानगर पालिका ने कहा कि अब ये तत्काल कैसे दिया जाए, तो उनने बगैर टेंडरिंग प्रोसेस को फॉलो किए अपने पसंद के जो सप्लायर्स थे उन सप्लायर्स के जरिए उनने खिचड़ी सप्लाई करने का, इन गरीब लोगों के लिए खिचड़ी सप्लाई करने का प्रोजेक्ट बनाया। और फिर ये जो अलग अलग शिवसेना के नेता थे उन्होंने अपने अपने सप्लायरों को इस पूरे स्कीम में डाल दिया और ये डील के साथ कि भाई हमको कमीशन देना। तो कमीशन खाना कोई नई बात है देश की राजनीति में, ऐसा नहीं है, वर्षों से लोग कमीशन खाते रहे हैं। लेकिन आपका सवाल है कि मैंने खिचड़ी चोर क्यों बोला। उन्होंने ऐसे सब जो छानबीन हुई तो पाया गया कि ऐसे कई सप्लायर थे जिनसे इन लोगों के रिश्ते थे। उन सप्लायर्स को बोला गया था कि तीन सौ ग्राम खिचड़ी देंगे, लेकिन उस डिब्बे में सौ ग्राम ही खिचड़ी थी। मतलब दो सौ ग्राम खिचड़ी जो गरीब के नाम पे लिखी हुई थी उसकी चोरी कर ली। और जिन लोगों ने चोरी की, जिन पे ये आरोप है, उन लोगों से दलाली खाने वाला ये उम्मीदवार है। इसलिए मैंने कहा ये खिचड़ी चोर है। तो खिचड़ी की दलाली करना एक आरोप है और खिचड़ी चोरी करना, गरीब के लिए मुफ्त का जो खाना था उसको चुरा लेना, तीन सौ ग्राम के नाम पे सिर्फ सौ ग्राम खिचड़ी देना, दो सौ ग्राम खिचड़ी चुरा लेना, यह अपने आप में बहुत ही बड़ा अपराध है, अक्षम्य अपराध है। और इस अपराध के खिलाफ मैं अपनी आवाज बुलंद कर रहा था। और अगर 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 कांग्रेस पार्टी या शिवसेना शिवसेना जो भ्रष्टाचार के मुद्दे पर हाई मोरल ग्राउंड्स लेती है, और हमेशा भ्रष्टाचार के मुद्दे पे अपने आप को लोगों के सामने रखती है, तो उनको सोचना पड़ेगा कि ऐसे करप्ट, ऐसे स्कैमस्टर और ई डी के प्रोब के तहत जीने वाले खिचड़ी चोर को उम्मीदवार नहीं बनाया जाना चाहिए था, वरना वो कहें कि भ्रष्टाचार हमारे लिए मुद्दा नहीं है, मैं स्वीकार कर लूंगा, फिर आपने सही निर्णय लिया क्योंकि भ्रष्टाचार आपका मुद्दा नहीं है।
संजय जी
तो आपने जो मैंने जो खिचड़ी चोर बोला उसके पीछे एक लॉजिक था।
संजय जी संजय जी ये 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 इनकी एम वी ए की अलायंस चलेगी क्या? ये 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 एम वी ए की अलायंस चलेगी क्या इनकी? उद्धव उद्धव सेना, शरद पवार, कांग्रेस पार्टी, ये कितनी दूर चलेगी?
आपको लगता है आपको लगता है आपको लगता है
आपको क्या लगता है? क्योंकि आपने जो सिचुएशन डिस्क्राइब की है ना, ये बहुत, हाँ बोलिए,
आपको लगता है कि अलायंस चल रहा है? अलायंस तो चल ही नहीं रहा है भाई। बंगाल में ऑलरेडी सब कुछ बिखर गया है।
जवाब दूं मैं मैं जवाब दूं मैं मैं जवाब दूं?
अब दिल्ली में हालत यह है, दिल्ली में हालत यह है
मुझे तो मुझे तो आपको पता है मैं व्यक्तिगत तौर से मेरे क्या मेरे क्या राय है उद्धव ठाकरे के बारे में, मगर मैं आपसे पूछ रहा हूं कि जो सिचुएशन आप डिस्क्राइब करें कि ऊपर ऊपर से सब कुछ ठीक लग रहा है, ये दिल्ली बॉम्बे में आके करोड़ों स्पेंड करके बड़ी बड़ी रैली करते हैं, फारूक अब्दुल्ला आते हैं, आ, आपके नेता आते हैं, कहते हैं हम देश को हम अलग तरह की राजनीति दिखाएंगे, दिशा दिखाएंगे, मगर अंदर ही अंदर इतनी तनाव है। जो आप कह रहे हैं कांग्रेस पार्टी के अंदर इतने खेमे हैं, ये तो लोगों को पता नहीं है। तो people want to know inside story. Sanjay ji, अंदर की खबर क्या है, सिचुएशन क्या है, ये इंडिया अलायंस एम वी ए के अंदर एक्चुअल सिचुएशन क्या है?
अभी इन
प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात नहीं कर रहा, असलियत क्या है?
ठीक है, बहुत ज्यादा अर्नब बहुत ज्यादा अब इनसाइड स्टोरी रह, रह नहीं गया है, सब कुछ बाहर आ गया है भाई। शिवसेना यूनिलेटरली अपनी लिस्ट अनाउंस करती है तो मैं तो विरोध करता हूं क्योंकि मेरी सीट उन्होंने छीन ली और पार्टी के लोगों ने जो सीट शेयरिंग में हिस्सा लेते वो बचा नहीं पाए। बाद में जो लोग सीट शेयरिंग में पार्टिसिपेट कर रहे थे उन लोगों ने भी विरोध किया। तो बहुत कुछ अब इनसाइड स्टोरी नहीं है, सब कुछ सामने आ चुका है। दूसरी बात, जो जितनी मीटिंगें हुई हैं, मेरे ख्याल से कल रात की भी एक मीटिंग थी, उस मीटिंग में भी सांगली और भिवंडी के लिए कांग्रेस का आग्रह था, लेकिन आज मैंने सुना शाम को कि भिवंडी के लिए राष्ट्रवादी कांग्रेस ने अपना कैंडिडेट अनाउंस कर दिया। यानी किसी प्रकार की आपस में सहमति नहीं है, एक दूसरे के के जो इंटरेस्ट हैं, एक दूसरे के जो पॉलिटिकल वो है, पॉलिटिकल जो अपने जरूरतें हैं, उसका कोई सम्मान नहीं है। और जब किसी गठबंधन में कई पार्टियों के बीच इस प्रकार का रिश्ता होता है तो वो गठबंधन समझ लीजिए कि ऑलरेडी मर चुका है, बस दिखावे के लिए कागज पे उस गठबंधन को रखा जाता है। तो अर्नब भाई, मैं ये कहना चाह रहा था कि अब दूसरे चैनल के लिए टाइम हो गया है, अगर आप अनुमति दे तो मैं यहां खत्म करता हूं, फिर कभी मिलेंगे।
बस एक एक सवाल और, एक सवाल और, एक सबसे बड़ा सवाल, सबसे बड़ा सवाल, ये सवाल तो आपको इसका जवाब देना ही पड़ेगा जाने से पहले।
जी जी
संजय जी, संजय जी आप तो लड़ रहे हैं, आप तो लड़ रहे हैं और आपको कई सालों से जानता हूं, you are a fighter. बहुत डिसएग्रीमेंट्स आपकी और मेरी हुई हैं, होंगी भी, but you are a fighter, I acknowledge that. My question to you is, Sanjay ji, are you going to join B J P? Are you going to join Eknath Shinde? Are you going to join N D A? और are you going to fight as independent supported by someone? इस पर क्लैरिटी बहुत जरूरी है।
When can we have clarity on that?
अच्छा, ऐसा है कि सबसे पहले नौ तारीख से पहले का जो वक्त है, ये हमारे यहाँ खरमास का महीना बोलते हैं, तो ये अच्छा पीरियड नहीं है। तो अभी आने वाले चार पांच दिनों तक तो इस प्रकार का कोई फैसला नहीं होगा। नौ के बाद जब नवरात्रा शुरू होगी, मैं खुद नवरात्रि का उपवास रखता हूं वर्षों से, उस दरमियान हम एक फैसला करेंगे। और अभी तक सच पूछिए तो कोई फैसला नहीं किया है। जब हम फैसला करेंगे तो निश्चित तौर पर आप सबके सामने आकर इसकी बहुत खुशी खुशी घोषणा करेंगे। लेकिन आज is at this point of time no decision has been taken as far as joining any party is concerned.
Okay, you're keeping our options open. Sanjay Nirupam, thank you very much. बहुत बहुत धन्यवाद. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you. Ramesh Sabharwal on the debate tonight. Every time आप कहते हैं when anyone is leaving your party, you say E D ने बाहर कर दिया. E D, E D, E D के कारण वो चले गए. इन पे कुछ E D था क्या? Is there any E D on Sanjay Nirupam?
No.
They, they, it was not. You heard him? He said this huge fight going on between Sonia camp, Rahul camp, Priyanka camp. आप किस camp में?
No, no, we have the, we have ten Janpath camp.
Which camp are you in? Which means you're Sonia camp.
ten Janpath camp.
You're Sonia camp.
Rajiv Ji Gandhi, Rajiv Gandhi camp, Indira Gandhi camp, Congress Party, Congress Party camp.
Okay. So you are you are in that. आप उस camp में. आप उस camp में, ten Janpath camp में. हाँ?
Because we, we, we start, no, no, ten Janpath camp.
Sonia Gandhi camp में.
Is it?
Ten Janpath camp.
Yeah.
What is Mallikarjun Kharge?
We have a, he, no, no, he's a Congress president.
Puppet. उन्होंने कहा चमचागिरी हो रही है आपकी party में.
No, Congress Party, no, no, no.
The chamcha chamchagiri is the route to grow.
No, we have a discipline in the party, and Sanjay Nirupam, unfortunately, came from a different party to our party, and he now feels that when he got the ticket, we were good. When we not been, when we not been able to accommodate this time, because uh, he also a newcomer.
Everybody has left your party, sir. Gaurav Vallabh has also left your party today. Acha.
What sacrifice he has done? We gave him two tickets. He contested two assembly elections.
What sacrifice has Robert Vadra done?
There is, he's getting
आज आज की आज की ताजा खबर, संजू वर्मा, आज की ताजा खबर, ब्रेकिंग न्यूज, रॉबर्ट वाड्रा है। देश का नेता कैसा हो, रॉबर्ट वाड्रा जैसा हो।
Rahul Gandhi jaisa.
Congress का नेता कैसा हो, रॉबर्ट वाड्रा जैसा हो।
Rahul Gandhi jaisa.
दो वोट नहीं मिलेंगे आपको। Sanju Verma, you are watching this, is he joining the B J P? क्या इनको भी आप ले लेंगे? कितने लोगों को अकोमोडेट करेंगी B J P? How many people can you possibly accommodate?
You know, first and foremost, uh, Arnab, I don't know why uh, each time I hear you speaking Hindi, you know, you're only getting better by the day. I think even Sanjay Nirupam was a bit rattled hearing you speak so seamlessly.
Thank you. You're welcome.
But uh, <laughs> uh, yes, I mean, I, I don't know.
You're welcome. You're welcome, man.
I don't know why we have these stereotypes that somebody from Assam should not speak good Hindi, what have you. But I say it, uh, you know, uh, as a compliment.
Seriously. Huh.
Um, I, <laughs> I have this to tell you, Arnab. Uh, you know, I have uh, said this yesterday. I think what triggered Sanjay Nirupam was the fact that Anmol Kirtikar, the son of Gajanan Kirtikar, who's the sitting M P from Mumbai Northwest, Uddhav Thackeray ने अनमोल कीर्तिकर का candidature finalize कर दिया from Mumbai Northwest without so much as informing Rahul Gandhi. Forget about even taking Rahul Gandhi's consideration or approval कि भाई हाँ हम alliance के partners हैं, आपकी क्या राय है, आपकी सहमति है या नहीं.
ये बोलिए,
But I think most importantly, you know, when Sanjay Nirupam said that Anmol Kirtikar is a nobody in Mumbai Northwest, whereas don't forget that Sanjay Nirupam has been fighting Lok Sabha elections.
fight है, बोलिए. Yeah.
It is true, he lost to Gajanan Kirtikar, but Sanjay Nirupam has, you know, been with the Northwest constituency. He's been nurturing it. Winning and losing is a part of the electoral process, but he has identified himself कि भाई ये मेरा खेमा है, चाहे गजानन कीर्तिकर ने मुझे यहां से हराया, मैं आगे चल के इसी खेमे में से लड़ूंगा। पर उद्धव ठाकरे ने बोला we don't care who Sanjay Nirupam is.
Talk big picture, big picture.
Rahul Gandhi said we don't care who Sanjay Nirupam is. और instead of taking constructive feedback and working on it, इन्होंने तो sanjay nirupam को टाटा बाय बाय कह दिया for the next six years. My simple point is this, whether it is Jaiveer Shergill, I will be I will be done within thirty seconds.
निकाल दिया, kicked him out.
Whether it is Jaiveer Shergill, whether it is Gaurav Vallabh, whether it is Baba Siddiqui, whether it is Sanjay Nirupam, whether it is Ashok Chavan, the most appalling reaction, or be it for that matter, Rohan Gupta. You know, I have done a zillion debates with Rohan Gupta and, you know, uh, in the not uh, too distant uh, past with Gaurav Vallabh also. एक चीज ये सबने कही है, there is no accessibility to the Congress High Command. More importantly, in the recent past, they have said कि सनातन धर्म को कांग्रेस पार्टी बार बार अब्यूज करती रही है।
Arrogance.
Rohan Gupta clearly wrote a very touching letter saying that a party which abuses Sanatan Dharma, I can never identify with that party.
तू नहीं काम करना चाहता था, बोल नहीं पा रहे,
And Gaurav Vallabh has said that not only does Congress abuse Sanatan Dharma, Congress also abuses India's wealth creators, India's entrepreneurial excellence, India's wealth generators. तो मैं कांग्रेस से पूछना चाहती हूं, आपको अंबानी पसंद नहीं, आपको अडानी पसंद नहीं, आपको वेदांता के अनिल अनिल अग्रवाल पसंद नहीं, आपको तो रिपब्लिक के Arnab Goswami, who is a successful entrepreneur in his own right, वो भी पसंद नहीं, you know, barring people like Mister Sabharwal, uh, who's uh, gracious uh, and appears on uh, Republic. I want to ask, what is the problem with Rahul Gandhi? Why is it that this man cannot bring together like-minded people to ensure that the electoral process is seamless?
बोलिए sir.
What is the statement that Rahul Gandhi makes on the eve of Ram Mandir consecration? अरे आपको पता है राम मंदिर में आपको अमिताभ बच्चन नाचते हुए मिलेंगे, ऐश्वर्या राय नाचती हुई मिलेगी।
Arey bhaiya, we are talking about Sanjay Nirupam right now.
Is this the kind of language you expect from a first Who aspires to be the Prime Minister of the country?
Why you reach to Rahul Gandhi every time? Why you people have an obsession of Rahul Gandhi? Why you people are so afraid of Rahul Gandhi?
Rahul Gandhi कभी प्रधानमंत्री तो बनेंगे नहीं, ये तो तय है।
So much afraid of Rahul Gandhi.
But जो बची खुची इज्जत है Rahul Gandhi की, वो अपनी बची खुची इज्जत को भी नीलाम करने पर लगे हुए हैं।
Let's let's come on Sanjay Nirupam first. Sanjay Nirupam, Sanjay Nirupam couldn't get the ticket this time because of India Alliance.
Rahul Gandhi is Rahul Gandhi's biggest enemy.
We are doing a with with Shiv Sena, first time we are doing the alliance.
Rahul Gandhi is Congress's biggest enemy.
उसमें टिकट नहीं हो पाता, कभी कभी नहीं हो पाता.
Rahul Gandhi is going to prove to be the nemesis of the Congress party.
We have to sacrifice our our career to save the democracy of the country.
Ashok Chavan छोड़कर चले गए, Rahul Gandhi कहते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता।
हमें देश बचाना है इस समय, हमें देश बचाना है, हमें sanjay nirupam को नहीं बचाना इस समय।
बाबा सिद्दीकी छोड़ के चले गए, राहुल गांधी कहते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता। गौरव वल्लभ छोड़ के चले गए, राहुल गांधी कहते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता। हार्दिक पटेल छोड़ के चले गए, राहुल गांधी कहते हैं
अरे तो क्या है गौरव वल्लभ, दो टिकट दे दिया उसको, हर बार देंगे, कितनी टिकट लेगा वो?
कृष्णा छोड़ के चले गए, राहुल गांधी ने कहा कोई फर्क नहीं पड़ता।
कितने साल हुए कांग्रेस में आए हुए?
जगदीश शेट्टर बीजेपी छोड़ के कांग्रेस आए थे, वापस बीजेपी आ गए, राहुल गांधी ने कहा कोई फर्क नहीं पड़ता है।
तो एस एम कृष्णा बहुत बूढ़े हो गए थे, पचासी के हो गए थे, क्या नहीं दिया हमने उनको?
ज्योति मिर्धा फ्रॉम Rajasthan छोड़कर चली गई, राहुल गांधी
Jitin Prasad,
तो लोग अपना ओवर एम्बिशन है, तो क्या करेंगे हम?
ने कहा
We can't accommodate so many people.
Milind Deora,
छोड़ के चले गए, कोई फर्क नहीं
तो आपके यहाँ से भी तो लोग आ रहे हैं,
Ashwini Kumar,
पड़ता। My limited point is, why can't Rahul keep his flock together?
Jyotiraditya Scindia, Himanta Biswa Sarma,
आपके आपके alliance partner आपके साथ नहीं
Why can't Rahul keep his
Sanjay Nirupam,
है। Chautala आपको हरियाणा में छोड़ गए, अकाली आपको पंजाब में छोड़ गए, Orissa में नवीन पटनायक आपको आपके साथ अलायंस नहीं कर रहे हैं, आपकी हालत क्या है?
Kaustubh Bagchi,
चली गई, राहुल गांधी ने कहा कोई फर्क नहीं पड़ता। Even somebody like Vijender Singh, who always used to blindly retweet every statement by Rahul Gandhi, Vijender Singh जैसे आदमी ने भी राहुल गांधी का त्याग कर दिया।
P D P छोड़ गए, पीडीपी आपको छोड़ के चली गई। अरे भाई सबसे बड़ी party आप पार्टी जो B party थी आपकी, वो आपको थप्पड़ मार के चली गई,
सार्वजनिक तौर पे विजेंद्र सिंह ने राहुल गांधी को टाटा बाय बाय कह दिया।
Acharya Pramod Krishnan.
Rahul Gandhi is somebody who's now become persona non grata.
Shiv Sena छोड़ के चली गई, Uddhav Thackeray छोड़ के चला गया आपको।
Rahul Gandhi has to be abandoned by the Congress for the Congress to stand a chance of winning elections in two thousand thirty-four. two thousand twenty-four में तो कुछ होगा नहीं आपसे, two thousand twenty-nine में भी कुछ नहीं होगा, two thousand thirty-four की तैयारी कीजिए Mister Sabharwal, two thousand thirty-four की तैयारी शुरू कर दीजिए।
People are with Rahul Gandhi. He is fighting for the people of India on the roads. He is struggling. I am proud of Rahul Gandhi. We are proud. How much he is struggling.
You are proud of losing Lok Sabha twenty fourteen.
अब ये तो time बताएगा, ये तो भारत की Janata decide करेगी, Bharat की जनता डिसाइड करेगी।
You are proud of losing Lok Sabha twenty nineteen under Rahul Gandhi. Under Rahul Gandhi, Congress has a strike rate of ninety-two percent, but it is not a winning strike rate.
सच्ची Sanjay Nirupam को हम लोग ticket नहीं दे पा रहे होंगे और वो anti party activities कर रहे थे, वो सारे लोगों को बुला बुला कर कह रहे थे कांग्रेस पार्टी से रिवोल्ट करो, किसी ने रिवोल्ट नहीं किया उनके कहने पे।
It is his loss-making strike rate. Congress has lost fifty-four out of fifty-nine elections under the long and incompetent nose of Rahul Gandhi.
उन्होंने अंदर pact किया मिस्टर शिंदे के साथ और Rajya Sabha की उनकी डील चल रही थी। उन्होंने कई इंटरव्यू दिए कांग्रेस के खिलाफ, पिछले दस दिन से वो यही काम कर रहे थे।
As I have said yesterday, Congress में चार लोग बचेंगे, माँ, बेटा, बेटी और जवाई।
उनको जब हमने उनको पहले लोकसभा में अकोमोडेट किया, जब हमारा अलायंस नहीं था शिवसेना के साथ, इस समय हमें देश बचाना है, देश बचाना है, देश को waste की तरफ नहीं धकेलना है, waste की तरफ नहीं धकेलने देंगे आपको।
और आज तो ऐलान कर दिया है कि जवाई अमेठी से चुनाव लड़ेंगे। You claim you are a party with about two and a half crore members. Could you not find anyone apart from Robert Vadra to contest from Amethi, which was the Gandhi bastion for the longest time?
हमको यहाँ पर यहाँ पर संविधान रखना है, यहाँ पर दुरुपयोग नहीं होने देना है।
Why did Sonia Gandhi Rae Bareli and why is Priyanka Vadra scared to contest from Rae Bareli? इसका जवाब दीजिए। Why is Rahul Gandhi scared to contest from Amethi?
Priyanka ji लड़ेगी चुनाव, आप चिंता मत करिए, प्रियंका जी लड़ेगी।
अमेठी में रॉबर्ट वड्रा को आपने स्केपगोट क्यों बना दिया भाई साहब?
प्रियंका जी लड़ेगी, प्रियंका जी पहले लड़ेगी, पहले प्रियंका जी लड़ेगी, पहले प्रियंका जी लड़ेगी।
रायबरेली भाग खड़ी हुई अमेठी से rahul gandhi भाग खड़े हुए और अपने brother in law Robert Vadra को
She seventy six years old now.
Amethi से हार आपकी निश्चित है।
शर्म कर लो यार, हम सबने बूढ़ा होना है। Life is too short for all of us. आज मैं साठ का हूँ, कल छिहत्तर का हो जाऊंगा, आप भी छिहत्तर की हो जाएंगी।
Taking risks. Why is Rahul Gandhi willing to go down without even a fight? अरे जंग के लड़े,
He has a legacy of sacrifice. He knows how to fight for the people of India.
भाग खड़े हुए आपके Rahul Gandhi. At least, you know, he should have the stomach
I have a I have a question. I have a I I I have a question.
Rahul Gandhi should show the stomach.
I I have a question. I have a question. Viewers, viewers, uh, there is one man called K C Venugopal.
Yeah, yeah.
Who is now the most important person in the Congress party. He is like what Vincent George was during Sonia Gandhi's time. What Vincent George was, she is like number one Sonia Gandhi, number two Vincent George. Number one, Rahul Gandhi. Number two, K C Venugopal. Number, three, What is that fellow's name?
number three, Jairam Ramesh.
Jairam Ramesh.
Jairam Ramesh.
Number four, number four, Randeep Surjewala. Number five, Supriya Srinate. Number six, somebody called K B Baiju. Now, I want to know, I want me, I want to ask you, I want to ask you, ये K C Venugopal है कौन?
No, no. Yeah, yeah, he was Was
ये ये who who is he? I मैंने check किया कि ये कौन है जो पूरे All India strategy for revival of Congress के बारे में, मतलब हाँ, नहीं, I have I found out.
yeah, yeah, He was K S U president. Youth Congress He was member of Parliament.
viewers, K C Venugopal,
He was M L A. And he was Minister of State for the Civil Aviation. He came from a grassroots like us.
you, uh, Grassroots.
Like us.
Grassroots.
Yeah, yeah.
You know, you know, he was responsible for the Congress party's defeat in Kerala's Alappuzha.
he,
And he withdrew from the twenty nineteen elections.
अब लड़ रहा है
Exactly.
He withdrew. And after withdrawing, he went to the Rajya Sabha in twenty twenty.
अब लड़ रहे हैं ना
This man, viewers, the person you are seeing on the screen, runs the Congress party today.
yeah, नहीं, नहीं,
Everybody out, K C Venugopal in.
He is in charge of organization. That's why.
क्या है? क्या है? What is इनका? What is what is his unique quality?
No, no quality. He He has a he, Hard working.
क्या? What? No, he has no quality. some hold years. Some hold years. Because every time everybody
he's from the, he's from the organization.
Everybody names him. He, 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 because of him, I have Why?
organization का आदमी.
Why are people why are people?
organization से Youth Congress का product है, पुराना लड़का है, पुराना साथी है हम लोगों का।
Why are people naming him?
और स्ट्रगल पचासी, सत्तासी के बाद पॉलिटिक्स में आया है।
Everybody says that he is the man For us getting out of the Congress.
Important point.
ऐसा नहीं होता, पार्टी के अंदर डिसीजन कलेक्टिव होता है।
नहीं, Sanju Verma is very happy.
और और no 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 collective decision होता है, नहीं कलेक्टिव डिसीजन होता है।
She is very happy. इनको आप और पोजीशन दीजिए.
नहीं भाई, एक लिमिटेशन होती है।
Who is important for you?
नहीं, अर्नब जी, मैं कुछ
आपके अमित
Jyotir?
कहना चाहती हूँ।
शाह क्या है?
Mister Sabharwal, can I just,
नहीं, नहीं, Jyotiraditya.
तो फिर ऐसे नहीं होता मैम, हर आदमी एक बोलिए बोलिए, ladies first
please? Arnab, have you noticed one thing? That the same person,
No, don't be patronizing with ladies first. It, no, no, there's no, no need to be patronizing saying ladies first. वो बोलने की आपको जरूरत नहीं, आप बोलिए जी,
बोलिए,
thank you.
please.
Thank you, Arnab.
We have respect.
Arnab, have you noticed one thing? I often wonder that, you know, why is it that effective leadership is so paramount, so important? Wahi Himanta Biswa Sarma, when he was with the Congress, you know, he was not given, uh, uh, you know, any uh, position of responsibility uh, which could extract the best out of him. But look at uh, what he's done for the B J P in the Northeast and in Assam. He's completely transformed Assam. Look at Pema Khandu. When he was with the Congress, kuch nahi hua unka. Today he is the Chief Minister of Arunachal Pradesh. Look at N. Biren Singh. You know, forget about what happened in Manipur.
मैंने एंड्रॉइड नहीं था उस समय, उस समय एंड्रॉइड नहीं था, ये Android technology नहीं थी।
But N. Biren Singh has proved to be an effective administrator.
यही मिस्टर मोदी और मिस्टर केजरीवाल की जान है जिसपे हम कंपीट कर रहे हैं अब आपके लोगों के साथ।
मेरा लिमिटेड पॉइंट ये है, वही अशोक चौहान जब कांग्रेस में थे, नांदेड़ भी जीत नहीं पाए, और मैं आपको लिख के देती हूँ, वही अशोक चौहान आज बीजेपी में है। Nanded is going to be sealed by Ashok Chavan for the B J P in Lok Sabha twenty twenty-four, because B J P gives you the ecosystem, the platform to nurture your talent without standing at the back of your head with a stick, with a sword of Damocles hanging on top of your head.
तो हेमंत को आपने nurture किया था, Hemant को आपने ट्रेनिंग दी थी।
B J P stands for transparency,
He was our
Okay, ladies and gentlemen.
B J P stands for
N S O cadre,
Le, le,
accountability, and B J P
train तो हम करते
okay,
stands for
हैं, छीन के आप लोग ले जा रहे हो।
okay, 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 ladies, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, uh, the, now, now the big story when I ran it today, which I'll talk about after the break, people said you are, this is an April Fool joke three days late.
and a congenial ecosystem so that you can flourish.
I said, no, it's not. And what is that story? Today, a man called Robert Vadra came out. He gave eleven interviews. In each of the interviews, he said, I am the man who wherever I go, people say, save the Congress, save the Congress, save the Congress. I can fight from anywhere, I will sweep. Most importantly, and this is scary, he says, it is already too late. I better, I better enter Parliament now. Ladies and gentlemen, the mystery and the horror of Robert Vadra in active politics when I'm back.
Kane sir, your dinner.
On a tile?
Arey, it's antibacterial.
Mm-hmm. Easy to clean.
But plates?
Kane bhai, it's a tile ad.
I M plus technology से बने world class tiles. Tile हो तो Simpolo.
Amity has been ranked India's number one private university for the eleventh year by India Today, a testimony to Amity's world-class education whilst imbibing values and sanskars in students.
Kane sir, your dinner.
On a tile?
Arey, it's antibacterial.
Mm-hmm.
Scratch resistant also.
But plates?
Kane bhai, it's a tile ad.
I M plus technology से बने world class tiles. Tile हो तो Simpolo.
Kane sir, your dinner.
On a tile?
Arey, it's antibacterial.
Mm-hmm. Easy to clean.
But plates?
Kane bhai, it's a tile ad.
I M plus technology से बने world class tiles. Tile हो तो सिम्पोलो।
हिंदू धर्म में शक्ति शब्द होता है। हम शक्ति से लड़ रहे हैं, एक शक्ति से लड़ रहे हैं।
इंडी अलायंस ने अपना घोषणा पत्र शक्ति को खत्म करने के लिए किया है। मैं इस चुनौती को स्वीकार करता हूं और मैं इन शक्ति स्वरूपा माताओं बहनों की रक्षा के लिए जान की बाजी लगा दूंगा।
After Ashok Chavan, Milind Deora, now Sanjay Nirupam has joined the list of loyalists exiting the Congress. All of them have one thing to say.
हमने तय किया था कि शिंदे साहब के नेतृत्व में मैं पार्टी छोड़कर उनका साथ देना चाहता हूं। मेरी जो राजनीति है, नकारात्मक राजनीति में मैं विश्वास नहीं करता हूं। मेरा जो विचारधारा है, मुंबई।
मुझे लग रहा है कि वो चाहते हैं कि गांधी परिवार का कोई भी सदस्य वापस आए, वहाँ वो भारी बहुमत से जिताएंगे। यहाँ तक कि वो मेरे से भी प्रेरणा करते हैं और आशा करते हैं कि मैं वहाँ अपना पहला कदम अगर राजनीति में रखता हूँ और सांसद बनने की सोचता हूँ तो मैं अमेठी को ही रिप्रेजेंट करूँ।
Kane sir, your dinner.
On a tile?
Arey, it's antibacterial.
Mm-hmm. Easy to clean.
For plates?
Kane bhai, it's a tile ad.
I M plus technology से बने world class tiles. Tile हो तो सिंपोलो।
इंडी अलायंस वाले लोग बार बार जानबूझकर हिंदू धर्म का अपमान करते हैं। इनका हर बयान बहुत सोचा समझा हुआ होता है।
Kane sir, your dinner.
On a tile?
Arey, it's antibacterial.
Mm-hmm.
Scratch resistant also.
For plates?
Kane bhai, it's a tile ad.
I M plus technology से बने world class tiles. Tile हो तो सिंपोलो।
अरुणाचल चाइना का हिस्सा है, वो कभी था ना कभी रहेगा।
मैं आपके घर का नाम बदल दूं तो मेरा घर बन जाएगा क्या?
अरुणाचल इंडिया का पार्ट है और हमेशा रहेगा।